Civil services prelims examination 2023 के क्वेश्चन नंबर 1 से क्वेश्चन नंबर 25 तक हम लोग इस सेशन में डिस्कस करेंगे। डिस्कशन करने के दौरान में हम लोग देखेंगे कौन सी ट्रिक्स एंड टेक्निक्स क्वेश्चन को सॉल्व करने के दौरान में यूज होगी। हम लोग साथ ही साथ में देखेंगे कि कौन सी है जो नॉलेज बेस्ड क्वेश्चंस हैं, कहाँ कहाँ पर ट्रिक्स एंड टेक्निक्स काम करेगी, और एक कंप्लीट एनालिसिस हम लोग कर लेंगे इस सीरीज में। पहला तो आप लोगों को यही सजेशन है कि जब भी आप लोग चाहे इंग्लिश मीडियम के रहिए या फिर हिंदी मीडियम के रहिए, क्वेश्चन जब समझ में ना आए तो आप इसका हिंदी वर्जन जरूर पढ़ लीजिए, या अगर क्वेश्चन के आंसर भी नहीं क्लियर हो पा रहे हैं तो भी एक बार हिंदी वर्जन जरूर पढ़ लीजिए। कई बार आंसर हिंदी वर्जन में छिपा रहता है या फिर निकल जाता है। क्वेश्चन नंबर 1 यहाँ पर तीन स्टेटमेंट्स हैं। कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। पहला स्टेटमेंट है Jhelum river passes through Wular lake. दो फैक्ट यहां पर बोले गए हैं कि झेलम रिवर वुलर लेक से पास होती है, कहीं पर भी कोई एक्सट्रीम वर्ड नहीं है और नॉलेज बेस्ड है और ये करेक्ट आंसर है, बेसिक्स है, आप लोग आराम से इसको पढ़े होंगे। दूसरा क्वेश्चन है यहां पर, दूसरा स्टेटमेंट है कि Krishna river directly feeds Kolleru lake. अब यहां पर भी सेम यही चीज है, कृष्णा रिवर कोलेरू लेक। बात समझ में आ रही है कि आंध्रा के आसपास का ये पूरा का पूरा रीजन बन रहा है और कृष्णा रिवर जाती तो है, लेकिन यहां पर एक एक्सट्रीम वर्ड लिखा हुआ है डायरेक्टली फीड। यहां पर लिखा होता कि Krishna river feeds Kolleru lake, then it is okay, then ये स्टेटमेंट भी करेक्ट आप मान सकते थे, लेकिन डायरेक्टली फीड करना ये अपने आप में एक रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। अब यहां पर ऑप्शन या तो 1 करेक्ट है या फिर ओनली 2 करेक्ट है। तीसरा स्टेटमेंट है meandering of Gandak river formed Kanwar lake. अब देखिए तीसरे स्टेटमेंट में कहीं पर भी कोई एक्सट्रीम वर्ड नहीं है, यहां पर भी फैक्चुअल बेस्ड क्वेश्चन है। थोड़ी इंफॉर्मेशन अगर आपने रिवर के बारे में पढ़ रखी भी है तो ये भी बिहार में है और कंवर लेक ये bird wild life sanctuary, bird sanctuary बनाई गई थी, अ, 2022 में ही, तो ये कंवर लेक भी बिहार में ही है। अब यहां पर देखिए कई लोगों ने ये स्टेटमेंट करेक्ट मान, मान लिया था कि ये करेक्ट ही होगा, लेकिन ये स्टेटमेंट रॉन्ग स्टेटमेंट है। यहां पर बूढ़ी गंगा रिवर है जो कि कंवर लेक को मिएंडर के दौरान में कंवर लेक को बनाती है। लेकिन ये इंफॉर्मेशन अब आपको समझ में आएगी, एग्जाम में कहीं ना कहीं ये क्वेश्चन गलत हो जाता, और अगर गलत भी हो रहा है तो इसमें आपकी कोई फॉल्ट नहीं है। या तो आप इस तरीके का जो फैक्चुअल क्वेश्चन हो या तो आप उसको स्किप करिए या फिर यहां पर आप रिस्क लीजिए। फिलहाल अभी के लिए यहां पर आंसर है ओनली 1 करेक्ट। ये इसलिए हम लोग डिस्कस कर रहे हैं आंसर ताकि अगर क्वेश्चन रिपीट होता है तो आपको जानकारी होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप लोग, अ, रीड कर रहे हैं तो आप गंगा रिवर की ट्रिब्यूटरीज, कुछ रिवर की ट्रिब्यूटरीज हैं उनको आप लोग जरूर ध्यान रखिएगा। जैसे आपकी इंडस की, गंगा की, गंगा में भी गंगा यमुना दोनों की देखिएगा, ब्रह्मपुत्रा की, और साउथ में अगर आ जाइए तो कृष्णा, गोदावरी और जो कावेरी है, इन लोगों के जो रिवर बेसिन्स हैं, कौन-कौन सी ट्रिब्यूटरीज हैं, ये हाईली इंपॉर्टेंट है, तो इसको आप लोग जरूर ध्यान से देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं जरा। क्वेश्चन नंबर टू यहां पर बोला जा रहा है पोर्ट से रिलेटेड। अब मुंद्रा पोर्ट का नाम आप लोगों ने सुना होगा कि यहां पर ड्रग्स की एक बड़ी खेप पाई गई थी। इसके अलावा कमराजार पोर्ट हो गया और तीसरा पोर्ट है विशाखापत्तनम पोर्ट। ध्यान से समझिएगा और बड़ा, अ, यहां से एक आइडिया भी लगेगा कि हमको जब रीड करना होता है, जब रिवीजन करना होता है, किन चीजों पर ध्यान देना है। कमराजर पोर्ट के बारे में अगर बात किया जाए तो ये बेसिकली ट्वेल्थ पोर्ट इंडिया का बना है। इन्नोर पोर्ट का ही नाम यहां पर कमराजर पोर्ट रखा गया था। ये तो न्यूज़ वाली चीज़ है कि ये न्यूज़ में बनी हुई थी, इसलिए आपको ये पता होना चाहिए कि ये एक तरीके का कह लीजिए कि इन्नोर पोर्ट का ही पार्ट है। स्टेटमेंट में आगे बोला जा रहा है कि first major port in India registered as company. अब देखिए फर्स्ट है कि नहीं है ये मुझे नहीं पता, लेकिन ये कंपनी के तौर पर रजिस्टर्ड तो की गई थी, ये बात मुझे पता थी, तो मैं बोल देना हूं कि चलो ठीक है, this one is correct statement. Mundra port के बारे में अगर देखें तो ये largest privately owned port in India. अच्छा, एक चीज यहां पर समझना है कि मेजर पोर्ट्स, हमारे यहां पर जो मेजर पोर्ट्स है, एक बार इसको गो थ्रू ही कर लेते हैं। चलिए, अगर हम लोग मेजर पोर्ट के बारे में बात किया जाए तो हमारे यहाँ पर टोटल बारह मेजर पोर्ट है। पहले ग्यारह थे, बारह मेजर पोर्ट हो गए, अभी रिसेंट में एक और ऐड हुआ है, तेरह हो गए हैं टोटल। आपको बताना है जरा तेरहवां वाला कौन सा है, करंट अफेयर्स में हम लोगों ने डिस्कस भी कर रखा है PT 365 में। अब अगर हम लोग बात किया जाए हमारे सारे पोर्ट्स के बारे में, तो एक हो गई आपकी जो कांडला पोर्ट है, दूसरी मुंबई, एक और यहीं पर है जवाहरलाल नेहरू जिसे न्हावा शेवा भी बोलते हैं। इसके अलावा मर्मागांव पोर्ट हो गया, मैंगलोर पोर्ट हो गया, कोच्चि पोर्ट हो गया। ये वो हैं जो हमारे वेस्टर्न साइड में हमारे सारे पोर्ट्स हैं। सिमिलरली इसी तरीके से ईस्टर्न में आ जाइए, कोलकाता हो गया, पारादीप हो गया, विशाखापत्तनम जिसे वाइजैग भी बोलते हैं, इन्नोर जो ट्वेल्थ बना है, नया बना है, जिसे हम लोग कुमराजर भी बोल रहे हैं, देखिए नाम लिखा भी हुआ है। इसके अलावा चेन्नई हो गया, तूतीकोरन या इसी का नाम है चिदम्बरम, अ, पोर्ट, ये भी एक नया पोर्ट है, ठीक है। तो ये जो पोर्ट्स हमारे पास हैं ये बेसिकली ईस्टर्न साइड के हमारे पोर्ट्स हैं, ये भी एक इंपॉर्टेंट पोर्ट यहाँ पर बन जाता है। कुछ कुछ यहाँ पर बेसिक्स भी लिखा गया है क्योंकि कई बार पोर्ट के क्वेश्चन लगातार रिपीट होते रहते हैं। तो कोच्चि पोर्ट के बारे में अगर देखें तो ये हमारा कोच्चि पोर्ट जो कि केरला में है, यह हमारा केरला कोच्चि में सिचुएटेड है और ये south west coast of India में एक सिग्निफिकेंट पोर्ट के तौर पर है। समझ में भी आ रहा है कि south west coast of India में है, this is south और ये वेस्ट हो गया, साउथ वेस्ट पोर्ट पार्ट में है। कोलकाता पोर्ट के बारे में अगर देखें तो ये कोलकाता में है, वेस्ट बंगाल में है and it is the oldest operating port in India. अब देखिए ये स्टेटमेंट हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो गया कि ये ओल्डेस्ट है।
जो जो पोर्ट लार्जेस्ट कैटेगरी में अगर आ रहे हो, कोई ओल्डेस्ट कैटेगरी में आ रहे हो, फर्स्ट कैटेगरी में आ रहे हो, इस पर थोड़ा सा ध्यान रखने की जरूरत है। कांडला पोर्ट जो कि गुजरात कांडला में, यहां पर देखिए ये, अ, यहां पर पाया जाता है। It is the largest port by volume of cargo handled in India. Again important statement की वॉल्यूम के हिसाब से लार्जेस्ट पोर्ट है। मर्मागांव पोर्ट जो कि गोवा में सिचुएटेड है, इट इज प्रोमिनेंट पोर्ट और ये आयरन ओर के एक्सपोर्ट के लिए इंपॉर्टेंट है, तो ये भी हमारे लिए देखिए इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। न्यू मैंगलोर जो कि मैंगलोर कर्नाटका में है, मेजर पोर्ट ऑफ इंडिया जो वेस्ट कोस्ट पे है, ज्यादा कोई खास स्टेटमेंट नहीं है। मुंबई पोर्ट जिसे हम बॉम्बे पोर्ट के नाम से भी जानते हैं, मुंबई में सिचुएटेड है और ये ओल्डेस्ट और बिजिएस्ट पोर्ट है, ये भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो गया। जवाहरलाल नेहरू पोर्ट जिसे न्हावा शेवा भी बोलते हैं, ये मुंबई नवी मुंबई पर सिचुएटेड है और लार्जेस्ट कंटेनर पोर्ट है। अब देखिए Jawaharlal Nehru largest container port हो गया और कांडला पोर्ट हो गया गुजरात वाला जो वॉल्यूम के हिसाब से लार्जेस्ट हो गया। तो ये दो चीजें अगेन स्टेटमेंट इंपॉर्टेंट है। एक और है जो वाधवन पोर्ट है। अभी देखिए रिसेंट में वाधवन पोर्ट पर एक नया न्यूज भी आया हुआ था और इसको मेजर पोर्ट के तौर पर डेवलप भी किया जा रहा है। इसके अलावा अगर हम लोग ईस्टर्न साइड के बारे में बात किया जाए तो हमारे पास चेन्नई पोर्ट हो गया। चेन्नई पोर्ट ये हमारा चेन्नई तमिलनाडु में सिचुएटेड है, मेजर पोर्ट में जो कि ईस्ट साइड में सिचुएटेड है, ज़्यादा कुछ खास नहीं है। इन्नोर पोर्ट जिसे हम लोग, अ, यहाँ कमराजर पोर्ट के नाम से भी जान रहे हैं, मेनली हैंडल करता है थर्मल कोर और कार्गो, तो ये हमारे लिए अगेन एक इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट हो गया। पारादीप पोर्ट ये ओडिशा में है और बल्क कार्गो को पर्टिकुलरली आयरन ओर को ये एक्सपोर्ट करने में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, इंपॉर्टेंट हो गया। वाइजैग या विशाखापत्तनम पोर्ट ये आंध्र प्रदेश में है, लार्जेस्ट और डीपेस्ट पोर्ट है, this one is deepest port, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। इसके अलावा चिदम्बरनार पोर्ट हो गया जिसे तूतीकोरन पोर्ट के नाम से भी जाना जाता है, ये थूटीकोडी तमिलनाडु में है and it is the one of the fastest growing port in India. Again एक हमारे लिए इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट ये भी बन गया। बाकी पोर्ट ब्लेयर है जो कि अंडमान निकोबार में सिचुएटेड है। ये तो हम लोगों ने देख लिया जो हमारे पास अलग-अलग तरीके के पोर्ट्स आ गए हैं। अगर हम परफॉर्मेंस के बारे में देखें मेजर पोर्ट के, तो मेजर पोर्ट की जो परफॉर्मेंस है उसके लिए अभी रिसेंट में फिक्की में एक पोर्ट इंफ्रास्ट्रक्चर कॉन्क्लेव हुआ था न्यू दिल्ली में, और यहां पर इन लोगों ने अपना आइडिया दिया, बताया कि आखिर में जो मेजर पोर्ट है उसकी क्या परफॉर्मेंस चल रही है। कार्गो मैनेजमेंट के बारे में देखें तो कार्गो मैनेजमेंट ये ग्रोथ हुआ है 10.4% से, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है ध्यान रखने वाली। इसके अलावा डेली आउटपुट के बारे में अगर देखें तो हमें 6% से फिर से इंक्रीज देखने को मिल रहा है लास्ट ईयर से। ऑपरेटिंग रेशियो के बारे में देखें तो ये अभी का बेस्ट ऑपरेटिंग रेशियो 48.54%, नियरली अबाउट 50% बोल सकते हैं कि हमें ऑपरेटिंग रेशियो देखने को मिल रहा है। ये स्पेशली जो हमारी जवाहरलाल नेहरू पोर्ट अथॉरिटी है, दैट इज आवर न्हावा शेवा वाली, यहां पर इन लोगों ने ज्यादा बेटर कंटेनर आउटपुट यानी ऑपरेटिंग रेशियो सबसे अच्छा यहीं का हमें देखने को मिला है।
वेसल हैंडलिंग भी अब धीरे धीरे इंप्रूव हुई है और ज़्यादा बेहतर तरीके से देखने को मिल रही है। अगर हम चैलेंजेस के बारे में देखें तो सबसे पहली है इन एडिक्वेट डेप्थ को लेकर के। जितने भी मेजर पोर्ट्स हैं वो एक तो वेस्ट साइड वाले अगर देखें तो ये हमारे नेचुरल पोर्ट्स होते हैं, लेकिन वही ईस्ट साइड में देखें तो इनको इनएडिक्वेट डेप्थ नहीं मिल पाती है, इसलिए हमें यहाँ पर आ, मतलब मैन मेड तरीके से बनाना पड़ता है, आर्टिफिशियल तरीके से बनाना होता है और इसी वजह से हमें ड्रेजिंग चैलेंजेस फेस करने पड़ते हैं। तो जो ड्रेजिंग एफर्ट्स बनाए जा रहे हैं वो इनइफेक्टिव प्रूव हो रहे हैं। कारण उसका सिंपल है कि यहाँ पर जो भी एक्सेस चैनल या फिर कह लीजिए कि जो हमारी नेचुरल तरीके से पोर्ट के डेवलप न हो पाने के कारण से भी ये प्रॉब्लम आती है। एक्सटेंडेड शिप टर्न अराउंड बनाया जा रहा है, जहां जैसे शिप को टर्न करने के लिए एक आ, चाहिए होता है स्पेस, अगर वो स्पेस नहीं मिलेगा then obviously it will take much more time. तो एक तो टर्न अराउंड पहली चीज होती है जिसको हम लोग बोलते हैं शिप को टर्न करने के लिए। दूसरी चीज टर्न अराउंड का मेन जो मतलब है वो होता है शिप आई, सामान अनलोड हुआ, वापस से सामान इसके ऊपर में लोड हुआ एंड शिप चली गई, इसको बोलते हैं टर्न अराउंड टाइम। तो इंडिया का जो पोर्ट टर्न अराउंड टाइम है वो अब हम लोग सिंगापुर को मतलब बेंचमार्क बना करके कर रहे हैं और लेस देन अ डे, मतलब एक दिन से भी कम में हम टर्न अराउंड कर देंगे, ऐसा हम कोशिश कर रहे हैं। और इनफैक्ट ये हम लोगों ने चैलेंज भी लेकर के रखा हुआ है। इनएफिशिएंट कार्गो हैंडलिंग एक बड़ी प्रॉब्लम है। ऑब्सोलीट इक्विपमेंट ये भी एक बड़ी प्रॉब्लम के तौर पे है। इसके अलावा स्टोरेज शॉर्टेज है, हमारे यहाँ पर प्रॉपर उतनी स्टोरेज फैसिलिटीज नहीं है। कनेक्टिविटी चैलेंजेस भी कई बार हैं। लेंदी इंस्पेक्शन एंड स्क्रूटनी है, इसके लिए हालांकि हम लोगों ने एचएसएन वगैरह भी निकाला हुआ है। इसके अलावा Environment के नॉन कंप्लायंसेज हैं, जो इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन होती है उन सारी चीज़ों को लेकर के है। अब सागरमाला इनिशिएटिव निकाला गया है जिससे पोर्ट डेवलपमेंट होगी। तो सागरमाला पोर्ट डेवलपमेंट के लिए हम लोगों ने एक नेशनल पर्सपेक्टिव प्लान बना करके रखा हुआ है, जिससे कि जो इंडिया का 7500 किलोमीटर का जो कोस्ट लाइन है, जहां पर पोटेंशियल 14,500 किलोमीटर ऑफ नेविगेबल वाटरवेज है। जरा डेटा ध्यान रखिएगा, यहाँ पर कोस्ट लाइन है और ये नेविगेबल वाटरवेज है, इनको हम लोग और बेहतर तरीके से कैसे डेवलप कर सकते हैं इसके बारे में यहाँ सागरमाला इनिशिएटिव में बताया गया है। अब इससे रिलेटेड कुछ प्रोजेक्ट्स हैं, जैसे एक है आपका प्रोजेक्ट उन्नति। प्रोजेक्ट उन्नति में ऑपरेशनल इफिशियंसी की इंप्रूवमेंट की बात कही गई है। इसके अलावा मेजर पोर्ट का कैपेसिटी एक्सपेंशन करना है, नए पोर्ट को डेवलप करना है, इसी सब सागरमाला के ही अंडर में ये सारी चीज़ें आ रही हैं। इसके अलावा पोर्ट की कनेक्टिविटी करनी है, तो जितने भी कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट चल रहे हैं पोर्ट को कनेक्ट करना है, जिसमें हम जो नेशनल वाटरवेज हमारे हैं उसको हम प्रायोरिटाइज कर रहे हैं।
साथ ही साथ में जो भी डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर्स बनाए गए हैं ट्रेन वाले, उनको भी कनेक्ट कर रहे हैं इस पोर्ट के साथ में। Last mile rail and road connectivity रख रहे हैं। मेजर रेल कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट स्थापित किया जा रहा है। पाइपलाइन बनाए जाएंगे, पोर्ट लेड इंडस्ट्रियलाइजेशन होगा, मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क बनाए जाएंगे और बाकी एक्सप्रेसवे प्रोजेक्ट के साथ में भी इसको कनेक्ट किया जाएगा। तो इतने सारी चीज़ें की जा रही हैं हमारे इस मेजर प्रोजेक्ट के साथ में। अब जरा समझते हैं हमारे पास में जो क्वेश्चन दिया गया है, जैसे ये जो हमारा कमराजर पोर्ट है, कमराजर पोर्ट जिसे हम लोग एन्नोर पोर्ट के नाम से भी जानते हैं, ये twelfth major part of port of India है। ये कोरमंडल कोस्ट पर है, चेन्नई तमिलनाडु में है। इसे कंपनी के तौर पर रजिस्टर किया गया था। हालांकि इसको रजिस्टर किया गया नाइन, अ, उन, जो 1908 का इंडियन पोर्ट एक्ट है उसके अंतर्गत, लेकिन मार्च 1999 में इसको पोर्ट डिक्लेयर किया गया था। खैर ये वाली पार्ट नहीं है, इस वाले पे देखिए आपका क्वेश्चन बना हुआ है, यानी कि जो स्टेटमेंट थी वो करेक्ट स्टेटमेंट थी। बाकी आप इसको ध्यान रखना है, इन्नोर पोर्ट का ही नाम कमराजर पोर्ट है। इसके अलावा हमारे पास मुंद्रा पोर्ट है। मुंद्रा पोर्ट देखिए नाम से ही है, लार्जेस्ट प्राइवेट पार्ट है and largest container port in India है। तो प्राइवेट पोर्ट है, this is, this was the question जिसको आपको ध्यान रखना है। ये मुंद्रा पोर्ट है गुजरात में और ये है north shore of gulf of Kutch के पास में। Deep draft all weather port है, खैर नेचुरल पोर्ट है तो ऑटोमेटिकली ये हमारा ऑल वेदर पोर्ट बनेगा ही बनेगा। इसे हम एस ई जेड के तौर पे भी डेवलप करके रखे हुए हैं। यहाँ पर 33% इंडिया का ट्रैफिक कंटेनर आता है। ये पोर्ट अडानी ग्रुप के द्वारा रन किया जाता है। ये लार्जेस्ट मतलब कॉमर्शियल पोर्ट ऑपरेटर भी है और ये इंडिया का one by fourth of the cargo movement करता है। बाकी इसकी हैंडलिंग कैपेसिटी ये सब की जरूरत नहीं है। ये ध्यान रखना है, ये कंट्री का लार्जेस्ट कोल इंपोर्ट टर्मिनल भी है। ये हमारे लिए अगेन एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इन सब चीज़ों को नोट डाउन करना चाहें तो नोट डाउन भी कर सकते हैं। तो अब अगर इन सारी इंफॉर्मेशन के बाद में अगर हम यहाँ पर देखें तो पहला स्टेटमेंट कंपनी के तौर पे है, ये करेक्ट स्टेटमेंट हो गया। Mundra port largest privately owned port in India, ये भी एक करेक्ट स्टेटमेंट में बदल गया। अब तीसरा है Vizag port, largest container port in India. अब देखिए वाइजैग में हम लोगों ने लार्जेस्ट कंटेनर पोर्ट नहीं देखा था। देखिए वापस से एक बार अगर हम लोग आए तो यहाँ पर हम लोगों ने सारे पोर्ट्स के बारे में जो डिस्कस किया हुआ है, तो हमारे पास लार्जेस्ट कंटेनर पोर्ट जो है वो न्हावा शेवा है, यानी कि जे एल एन वाला है, जवाहरलाल नेहरू पोर्ट है। तो ये जो वाइजैग वाला पोर्ट है ये वाला स्टेटमेंट हो गया रॉन्ग, और इस तरीके से केवल दो ही पेयर हमारा करेक्ट बन पा रहा है यहां पर। ठीक है, एक यहां पर आप लोगों के लिए ट्रिक पॉइंट, मतलब आगे पेपर में अगर आप लोगों को गेस मारना है तो टू पेयर गेस मार करके आइएगा। कुछ क्वेश्चन गलत होंगे, कुछ क्वेश्चन सही होंगे, लेकिन अल्टीमेटली आप लोग पॉजिटिव में रहेंगे, ये श्योर शॉट है, ये गारंटी है, आप पॉजिटिव में रहेंगे। लेकिन टू पेयर मार करके आइएगा, ये ध्यान रखिएगा। अगला जरा क्वेश्चन देखिए, consider the following trees. Jackfruit हो गया जिसे कटहल बोला जाता है, महुआ हो गया और टीक हो गया। बताना है how many of the above are deciduous trees.
अब जो डेसीडुअस ट्रीज होते हैं वो बेसिकली ट्रॉपिकल एरिया में होते हैं, ये बात तो क्लियर है। अब जरा टीक है, टीक तो आप लोग सभी लोग जानते हैं कि हाँ टीक जो होता है डेसीडुअस होता है, इसी के कारण से आग वाग लगती है। This is, this should be the answer, ये तो होना चाहिए। महुआ, अब ये देखिए महुआ जो है आप लोगों ने देखा होगा महुआ से शराब बनाई जाती है। यूपी और बिहार में लगातार न्यूज आती है कि कच्ची शराब पीने के कारण से लोग मर गए, ये बेसिकली महुआ से ही बनता है। और ये होती है डेसीडुअस, यहाँ पर डेसीडुअस फॉरेस्ट वगैरह पाए जाते हैं, तो ये तो हो गया डेसीडुअस, यानी कि दूसरा और तीसरा तो होना चाहिए करेक्ट। तीसरा है जैकफ्रूट। जैकफ्रूट मतलब कटहल। सबसे ज्यादा जो कटहल होता है वो गोवा के एरिया में होता है। अब गोवा के एरिया में हो रहा है, इसका मतलब यह है कि यहाँ पर बारिश, गोवा मैरीटाइम क्लाइमेट है, यहाँ पर बारिश बहुत ज़्यादा होती है। अब बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है तो सीधी सी बात है this should be moist deciduous होना चाहिए, बजाय कि यहाँ पर डेसीडुअस। तो ये पहला वाला स्टेटमेंट तो रॉन्ग है। अब आप ये कहेंगे कि कैसे जो होता है जैकफ्रूट, आपको ये पता था कि, अ, बारिश वाले एरिया में होता है। अब देखिए ये आया था शार्क टैंक में, एक स्टार्टअप आया था, और शार्क टैंक स्टार्टअप में बेसिकली ये बंदा जो है वो गोवा से ही थे, जो सीईओ थे बेसिकली कंपनी के, और इन्होंने फिर वो पूरी पूरी इंफॉर्मेशन दी थी कि क्या क्या है। तो ज़रूरी नहीं है कि आंसर आपके किताबों में ही मिले, आंसर आपके इधर उधर चलते फिरते अलग-अलग जगहों पर आपको देखने को मिल जाता है। तो फिलहाल आंसर यहाँ पर दो करेक्ट है, ओनली टू करेक्ट, यानी टू एंड थ्री स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट है। अब जरा अगले क्वेश्चन की ओर में आते हैं। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, यहां पर है India has more arable area than China. ये बात सही है कि अरेबल एरिया जो है इंडिया का ज्यादा है। दूसरा है proportion of irrigated area is more in India as compare to China. NCERT में तो लिखा है कि ये करेक्ट स्टेटमेंट है। तीसरा है कि average productivity per hectare in Indian agriculture is higher than that of China. Guess कर सकते हैं बहुत आराम से कि ये स्टेटमेंट रॉन्ग होना चाहिए। चाइना जो कि इतनी हाईली एडवांस है टेक्नोलॉजी में, अगर वो टेक्नोलॉजी में एडवांस है तो प्रोडक्टिविटी ज्यादा चाइना की होनी चाहिए बजाय इंडिया के। तो स्टेटमेंट में तो अदला बदली किया गया, इंडिया की जगह पर चाइना, चाइना की जगह पर इंडिया किया गया है, तो सही है। UPSC ने कहा है कि ये वाला जो स्टेटमेंट है ये रॉन्ग स्टेटमेंट है, और बाकी यहां पर केवल और केवल वन करेक्ट स्टेटमेंट यहां पर UPSC बोलती है। और मैं कहूंगा कि इसको कुछ नहीं, आपको आंसर यहां पर याद कर लेना है। आंसर इसको याद कर लीजिए और इसमें आप कुछ नहीं कर सकते हैं, ये आंसर गलत हो ही जा रहा था। अगला सवाल देखिए, which one of the following is the best example of repeated fall in sea level giving rise to present day extensive marshland. अब यहां पर देखिए, आप पढ़ेंगे, आप कहेंगे यार ये क्या, क्या चीज है। हिंदी वर्जन आ जाइए, हिंदी वर्जन में पूरा आंसर छिपा हुआ है, सारा आंसर हिंदी में छिपा हुआ है। यहां पर देखिए, हिंदी में है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक समुद्र स्तर में पुनरावर्ती गिरावट का सर्वोत्तम उदाहरण है जिसे वर्तमान समय में वर्तमान समय की सुविस्तृत कच्छ भूमि उत्पन्न हुई है। कच्छ भूमि, रन ऑफ कच्छ, ये हो गया आंसर आपका, बात खत्म। यानी हो गया आंसर यहां पर रन ऑफ कच्छ, यहां पर मेन आंसर होना चाहिए। अब देखिए आंसर तो निकल गया, लेकिन हमें तो ये भी देखना है ना कि आने वाले एग्जाम में भी हमारे लिए यूजफुल रहे। तो अगर बाकी के जो तीन स्टेटमेंट्स हैं उनके बारे में अगर बात किया जाए यहां पर, तो हमारे पास है भीतरकनिका मैनग्रोव। अब ये भीतरकनिका का नाम आप लोगों ने सुना होगा, ऑलिव रिडले टर्टल के नाम पे गहीरमाथा में, ये है आपकी उड़ीसा में। दूसरा है आपका मरक्कम सॉल्ट पैन, ये मरक्कम सॉल्ट पैन ये है आपका तमिलनाडु में। और देखिए ये इसलिए पूछा गया था क्योंकि ये न्यूज़ में बना हुआ था कि यहाँ पर कई सारे पक्षी वगैरह मर गए थे। अभी न्यूज़ आर्टिकल आपको दिखाता हूं मैं। इसके अलावा है नौपाडा, ये हमारा स्वैम्प है। ये जो स्वैम्प है ये हमारा आंध्र प्रदेश में है और इस आंध्र प्रदेश वाली चीज़ को लेकर के पीआईबी न्यूज़ आई थी कि जो हम लोगों ने एक मिशन लाइफ स्टाइल स्टार्ट किया हुआ है, इसके अंतर्गत हम इस नौपाडा स्वैम्प को ऐड किए हुए थे। अब जरा इसके न्यूज़ आर्टिकल मैं आप लोगों को दिखा देता हूं, जिससे कि फ्यूचर के लिए भी आप लोगों के लिए एक ध्यान रहे कि हम क्या-क्या कर सकते हैं। ये देखिए, salt pan owners and workers, workers of Marakkam Tamil Nadu sensitize on the theme of mission life with emphasize on importance of water and energy conservation, hygienic salt production and processing. अब देखिए स्टेटमेंट तो ठीक है, बस आपको ये पता होना चाहिए था कि मरक्कम कहाँ पर है। I think, uh, अगर एग्जाम में पूछा जाएगा तो यही पूछा जाएगा। नौपादा स्वैम्प के बारे में देखें तो यहाँ पर जो स्पॉट बेलीड पेलिकन है इनकी डेथ हो गई है। तो ये आंध्र प्रदेश देखिए, this is Andhra Pradesh, Naupada swamp हो गया। बस इतना ही ध्यान रखिए और जरूरत नहीं है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इल-, uh, ilmenite and rutile abundantly available in certain coastal tracts of India are rich sources of which one of the following. अब देखिए ये तो चलो ठीक है, ये पता रहे ना पता रहे हमें नहीं पता, गेस करना है वैसे भी। तो केवल और केवल UPSC ने नाम नहीं दिया है, जो हमारे पास में जो भी मिनरल है उसके नाम नहीं दिया है, आगे ये भी बताया है कि कहां पर मिलते हैं। Abundantly available in certain coastal tract of India, coastal area में इंडिया के मिलना है, चलो ठीक है। एल्यूमिनियम कहां पर मिलता है? एल्यूमिनियम वहां पर मिलता है जहां पर बारिश बहुत ज्यादा होती है, साथ ही साथ में टेम्परेचर बहुत ज्यादा होता है। नॉर्मली हमको एल्यूमिनियम सबसे ज्यादा कहां पर मिलता है? जैसे आपका, अ, उड़ीसा हो गया, यहां पर मिलता है, झारखंड छोटा नागपुर का पठार हो गया, तो इन मध्य प्रदेश हो गया, इन एरियाज में हमें एल्यूमिनियम देखने को मिल जाता है। तो कोस्टल ट्रैक्ट तो नहीं बना, उड़ीसा ही केवल एकमात्र बन रहा है। कॉपर आ जाइए, कॉपर कहाँ है? मध्य प्रदेश में है, राजस्थान में है, कहीं से भी कोस्टल ट्रैक्ट नहीं बन रहा है। आयरन, आयरन के लिए भी चलिए ठीक है, गोवा में पाया जाता है, महाराष्ट्र में पाया जाता है, लेकिन झारखंड में भी पाया जाता है, तो ये भी कोस्टल ट्रैक्ट नहीं हुआ। तो बचा क्या? बचा यहां पर आपका टाइटेनियम। तो ये जो स्टेटमेंट आगे बोल रहा है कोस्टल ट्रैक्ट ऑफ इंडिया में ज्यादा पाया जाता है, ऐसा नहीं लिखा है कि only available in certain tract, बोला जाता है ज्यादा पाया जा रहा है। तो टाइटेनियम आपका बन गया जो आंसर बन जाएगा।
क्लियर? तो जब क्वेश्चन है तो क्वेश्चन को पूरा पढ़िए, उस पूरे क्वेश्चन में कुछ ना कुछ वहां पर चीजें निकल करके आ रही होंगी। अगला सवाल है कि about 3/4 of world's cobalt, a metal required for the manufacture of batteries for electric vehicle, electric motor vehicle is produced by. अब देखिए यहां पर कोबाल्ट लिखा है जिससे इलेक्ट्रिक बैटरी बनाई जा रही है। अगर लिथियम होता, अगर लिथियम लिखा होता तो आंसर हो जाता आपका अर्जेंटीना, अर्जेंटीना या फिर आपका जो पेरू हो गया या चिली हो गया, यहां पर आपका लिथियम बहुत ज्यादा पाया जाता है। तो चलो ठीक है, आंसर ए तो नहीं होगा। कजाकिस्तान देखेंगे तो कजाकिस्तान बन जाता है आपका middle Asia, Kazakhstan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, यहां पर मेनली पाई जाती है जो आपकी यूरेनियम वगैरह है। तो आंसर ना तो ए होगा ना तो आपका डी होगा। अब फंस गए बीच में दो आपके अफ्रीका की कंट्री, एक हो गया डीआरसी यानी डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो और दूसरा फंस गया बोट्सवाना। अब यहां पर देखिए आपको एक गेस लेना है, तो गेस लेने के लिए आपको अगेन 50-50 हो गया, you can take a guess. Answer फिलहाल यहां पर है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो, ठीक है, तो this is DRC of Congo. अब देखिए एक, हालांकि इसको ना ट्रिक कह सकते हैं ना कुछ कह सकते हैं, बस एक कोइंसिडेंस बोल सकते हैं जो UPSC हर साल करती है। हर साल ये करती है UPSC कि कोई दो क्वेश्चन ऐसे जरूर रहेंगे जो एक दूसरे के साथ में लिंक रहेंगे। आप कभी भी उठा के देखिए, आपको दो क्वेश्चन हमेशा लिंक मिलेंगे ही मिलेंगे, हर साल मिलेंगे। और यहां पर भी UPSC ने यही किया। अगर डीआरसी आपको पता है तो अगले ही सवाल में यहां पर देखिए कॉन्गो बेसिन के बारे में बोला गया है, हालांकि कोई रिलेशन नहीं है, लेकिन बस कॉन्गो डीआरसी के लिए एक हिंट देने के लिए कि आंसर में भी डीआरसी होना चाहिए, यहां से आप गेस कर सकते थे। खैर आंसर वहां का हो गया। क्वेश्चन नंबर 8 में देखेंगे, यहां पर बोला जा रहा है which one of the following is a part of Congo basin DRC, तो डीआरसी नहीं, मतलब कौन सा कॉन्गो बेसिन का पार्ट है। अब देखिए यहां पर आपको मैप पता होना चाहिए पहली चीज, तो मैप से ही काम नहीं चलेगा क्योंकि मैप अगर देखेंगे तो कैमरून और युगांडा दोनों मिल जाएंगे, नाइजीरिया साउथ सूडान आप यहां से हटा देंगे, लेकिन अब फंसेगा आपका कि नॉलेज आपको है कि नहीं इसके बारे में। अगर आपको नॉलेज है then you can only guess कि हाँ Cameroon is the correct answer, otherwise Cameroon और युगांडा में आप फंसेंगे। हाल फिलहाल के लिए आंसर याद कर लीजिए, आंसर है कैमरून, आंसर हो जाएगा इसका ए। अब क्वेश्चन नंबर 9 देखिए, देख करके बड़ा डर लगेगा लेकिन है बहुत आसान, समझना है। अमरकंटक हिल्स, अमरकंटक हिल का मतलब जहां से आपकी नर्मदा नदी निकलती है, जो नर्मदा नदी निकलती है वो छत्तीसगढ़ से निकल रही है, छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश। आगे बोला जा रहा है कि जो अमरकंटक हिल्स है are at the confluence of Vindhya, चलो ठीक है, आगे सह्याद्री रेंज लिखा है। अब मैं जब पेपर पढ़ रहा था तो मैं इसको सह्याद्री नहीं पढ़ रहा था, मैं इसको पढ़ रहा था कि ये सतपुड़ा है। अब मैं कह रहा हूं कि यार बात तो सही है, सतपुड़ा भी होना चाहिए, विंध्या भी होना चाहिए, इसीलिए ध्यान से समझिएगा, सह्याद्री रेंज लिखा है, सह्याद्री मतलब वेस्टर्न घाट।
विंध्या इधर है, वेस्टर्न घाट इधर है, अमरकंटक इधर है, कहां से आंसर बना? तो ये बन गया एक रॉन्ग स्टेटमेंट। अगला है जो Biligiri Rangan hills constitute the eastern most part of Satpura range. अब देखिए सतपुड़ा रेंज है आपकी कहां पे? मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ बॉर्डर के पास में हो गया। ये जो हमारा बिली रंगन हिल्स है, ये बिली रंगन हिल्स ये पाई जाती है कर्नाटका में। तो कर्नाटका में भी ये साउथ वेस्ट पार्ट में पाई जाती है, जिसको आप ये लोग याद कर लीजिएगा क्योंकि इसके बारे में ना मुझे पता था एग्जाम से पहले ना कुछ है, तो इसको आप लोगों को याद कर लेना है। लेकिन नाम से ही पता चल रहा है बिली रंगन ये कुछ साउथ टाइप का नाम है, द्रविडियन टाइप का नाम लग रहा है। सतपुड़ा के ईस्टर्न मोस्ट पार्ट का मतलब क्या हुआ? ईस्टर्न मोस्ट पार्ट का मतलब हो गया इस साइड में, यानी उड़ीसा के साइड में चला गया। उड़ीसा के साइड में तो नहीं होना चाहिए बिली रंगन हिल, तो ये भी आप गेस कर सकते थे कि ये भी स्टेटमेंट एक रॉन्ग स्टेटमेंट है। अगला है शेषचालम हिल। ये शेषचालम हिल तो आप लोग पढ़े ही होंगे क्योंकि ये मैप लिस्ट में आता है जो हमारी Environment में है। ये बोला जा रहा है कि जो शेषचालम हिल है ये है कहां पर? ये है आपकी आंध्र प्रदेश में, ये तो पता होना ही चाहिए था। Constitute the southern most part of Western Ghat. अब ये कह रहा है वेस्टर्न घाट के नीचे यहां पर है, आंध्र प्रदेश आपका इधर है, कहीं से भी ये करेक्ट नहीं बन रहा है, तो ये भी एक रॉन्ग स्टेटमेंट है। तो पहला और ये तीसरा, ये तो आप आराम से बता सकते थे कि रॉन्ग है। यहां पर आंसर है आपका नन ऑफ the above, कोई भी यहां पर गलत, मतलब कि कोई भी यहां पर सही नहीं है। अगला देखते हैं, with reference to India's project on connectivity consider the following statement. अब फिर से यहां पर देखिए, ये सब क्वेश्चन ऐसे हैं जो नॉलेज वाले नहीं है, ये सब आपके कॉमन सेंस वाले क्वेश्चन है। और UPSC के पेपर में नॉलेज के साथ साथ कॉमन सेंस चाहिए, नॉलेज के साथ साथ कॉमन सेंस चाहिए। कॉमन सेंस के बिना भी काम नहीं चलेगा, नॉलेज के बिना भी काम नहीं चलेगा, दोनों चाहिए। पढ़िए, east west corridor under golden quadrilateral project connect Dibrugarh and Surat. ये हमारा है, कहां गया, ये हमारा है ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर। ये हमारा ईस्ट वेस्ट कॉरिडोर यहां से स्टार्ट हो रही है, यहां को जा रही है। अब देखिए सूरत गुजरात में है, जा रही है एकदम कोने तक, ये हो गया पोरबंदर, तो सूरत नहीं है, ये है आपका पोरबंदर। एक तरफ ऐसे ही गलत हो गया। दूसरा यहां पर ये आ रही है आपकी सिलचर तक, असम में ये सिलचर तक आ रही है, जबकि यहां पर बोला जा रहा है डिब्रूगढ़। तो पहला तो स्टेटमेंट वैसे ही रॉन्ग हो गया। सूरत वैसे भी नहीं, ये तो खैर पोरबंदर आप लोगों ने मोस्ट प्रोबेबली पढ़ भी रखा होगा, तो चलो ठीक है, पहला स्टेटमेंट तो रॉन्ग आप लोग करेक्ट मतलब कर सकते थे। अगला देखिए, trilateral highway connect Moreh in Manipur and Chiang Mai in Thailand via Myanmar. ये है आपका आईएमटी हाईवे जो बनाई जा रही है, इंडिया म्यांमार थाईलैंड की हाईवे बनाई जा रही है। अगर आप पढ़े रहेंगे तो ठीक है, नहीं तो ये स्टेटमेंट आप नहीं पकड़ पाएंगे। यहां पर जो ये चियांग मई लिखा हुआ है थाईलैंड से ही पास हो रही है, लेकिन चियांग मई से पास नहीं हो रही है, ये पास हो रही है मई सॉट से।
मई शॉर्ट से। अब ये मतलब कहीं से भी आपसे एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा है कि आपको पता होगा, कहीं से भी एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा है, लेकिन फिलहाल जानकारी रखिए ये स्टेटमेंट एक रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। तीसरा वाला लेकिन आप गेस कर सकते हैं, ये है आपका BCIM, यानी कि BCIM that is Bangladesh China India Myanmar economic corridor बनाया जा रहा है। BCIM को समझिए, एक तरफ हो गया आपका इंडिया, ये हमारा इंडिया साइड हो गया, ठीक है, ये हमारा ये बांग्लादेश हो गया, इस साइड में है आपका म्यांमार, इस साइड में है आपका चाइना। अब आप ये बताइए इंडिया का कौन सा पार्ट है जिसको आप कनेक्ट करके बांग्लादेश, म्यांमार, चाइना और इंडिया को कनेक्ट करेंगे? क्या वो बनारस हो सकता है? मतलब यूपी में इतना अंदर घुसेंगे, ऑब्वियसली बाहर बाहर निकलेंगे। तो यहां पर है कोलकाता पोर्ट, कोलकाता से बांग्लादेश, बांग्लादेश से म्यांमार, म्यांमार से चाइना, ये होना चाहिए था, बजाय कि आपका बनारस। तो ये स्टेटमेंट यहीं पर रॉन्ग स्टेटमेंट हो जा रही है। इस बनारस से आप पकड़ सकते थे कि ये स्टेटमेंट रॉन्ग होनी चाहिए। यहां पर भी आपका सारा ही इनकरेक्ट है, ऑल the मतलब जो, अ, मतलब कोई भी इसमें करेक्ट नहीं है। क्वेश्चन नंबर 11 पे आइए। 11 ने consider the following statement. Statement number 1 ये बोलता है कि India despite having uranium deposit, हाँ भाई इंडिया में यूरेनियम डिपॉजिट तो है ही, जादूगोड़ा माइन झारखंड में बिल्कुल, depend on coal for most of electricity production, बिल्कुल सही बात है। आज भी हम लोग थर्मल बेस्ड पावर प्लांट ही यूज कर रहे हैं, मतलब 58 टू 60% अभी भी हमारा थर्मल से ही निकल करके आता है, हालांकि अब धीरे धीरे हम लोग इंप्रूव कर रहे हैं। अगला बोल रहा है कि uranium enriched to the extent of at least 60% is required for the production of electricity. साठ परसेंट इलेक्ट्रिस-, साठ परसेंट इनरिचमेंट अगर करेंगे तो न जाने कितना बड़ा एटम बॉम्ब बनेगा, क्योंकि यहां ईरान जिसके ऊपर में सैंक्शन लगा हुआ है, ये 20% इनरिचमेंट किया था तो इसके ऊपर में सैंक्शन लग गया था। 5 से 10% तक ही इनरिचमेंट मैक्सिमम आप अलाउड, अलाउड भी लेस देन 5% है, तो 5 से 10% ही इनरिचमेंट की जाती है। और अगर आप 60% कर देंगे तो ये इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन नहीं होगा, ये डिस्ट्रक्शन होगी। तो जो स्टेटमेंट नंबर 2 है ये रॉन्ग स्टेटमेंट है, पहली स्टेटमेंट करेक्ट स्टेटमेंट है, तो इस वजह से हमारा आंसर यहां पर हो जाएगा answer C. Question number 12, question number 12 कहता है कि marsupials are not naturally found in India. Marsupial क्या होते हैं? मार्सुपियल का एग्जांपल है कंगारू, दिस इज कंगारू। कैसे पता चला? हिंदी वाला वर्जन पढ़ के पता चला मुझे। यहां पर देखिए शिशुधानी स्तनी, इसका मतलब यह है कि जो पाउच लेकर के घूमते हैं, पाउच मतलब वही जो कंगारू लोग हैं, तो कंगारू जो पाउच लेके घूमते हैं वही हो गया। तो यहां पर marsupials they are not naturally found in India, बिल्कुल सही बात है, ये आपका ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। न्यूज क्यों बनी थी? क्योंकि झारखंड में कंगारू पाया गया था, देखा गया था, साइट किया गया था, तो ये ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं, बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। तो पहला तो स्टेटमेंट करेक्ट है।
अगला बोलता है कि marsupials can thrive only, extreme word आ गया, in mountain grassland with no predator. मतलब ये एक्सट्रीम का भी एक्सट्रीम बना करके रखा है कि कंगारू केवल और केवल वहीं पर रह सकते हैं जो माउंटेन ग्रासलैंड है, सूखा है, विद नो प्रीडेटर। अब ऐसा कैसे हो सकता है कि वहां पर प्रीडेटर ही ना मिल रहा हो? तो ये एक स्टेटमेंट एक रॉन्ग स्टेटमेंट है। तो यहां पर बन गया आंसर यहां पर सी कि पहला स्टेटमेंट करेक्ट है, लेकिन जो हमारा अगला स्टेटमेंट है वो एक रॉन्ग स्टेटमेंट है। आगे देखते हैं, आगे हमारे पास में नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 13, invasive species specialist group that develop global invasive species database belong to which one of the following organisation. मुझे नहीं पता, एबीसीडी छोड़ दो, यहीं पर पढ़ो पहले। इन्वेसिव स्पीसीज स्पेशलिस्ट ग्रुप पता नहीं क्या चीज है, न जाने Environment में कहीं पढ़ा होगा नहीं पढ़ा, मुझे नहीं ध्यान है। लेकिन आगे बोल रहा है कि एक डेटाबेस क्रिएट कर रहा है। अब ये बताइए कौन सा डेटाबेस आप लोग पढ़ते हैं? एक आप लोग पढ़ते हैं रेड लिस्ट वाला डेटाबेस, निकालता कौन है? ये निकालता आईयूसीएन, यानी डेटाबेस बनाने का जो काम है मेनली वो करती है आईयूसीएन। तो पहला स्टेटमेंट क्या आईयूसीएन ही बोल रहा है? तो आंसर हो जाएगा आपका आईयूसीएन। देखिए इसी तरीके से आपको गेस करना है, गेस वर्क इसी तरीके से करना है, क्योंकि यूएनईपी का देखिए कोई यूएनईपी की प्रोग्राम होती है, यूएनईपी की लिस्ट होती है, कोई डेटाबेस नहीं होता है। इसी तरीके से United Nations World Commission for Environment and Development, ये तो कुछ भी नहीं निकालती है। World Wildlife Fund for Nature, ये एक एनजीओ के तरीके से काम करती है, तो ये भी नहीं है। So this is the organisation जो कि अल्टीमेटली हमारी डेटाबेस का निकालती है। अगला देखिए question number 14, consider the following fauna, lion tailed macaque, Malabar civet, sambar deer. आपको बोला जा रहा है इसमें से how many of the above are generally nocturnal और मोस्ट एक्टिव ड्यूरिंग सनसेट। अब देखिए नॉक्टर्नल को इन्होंने डिफाइन कर दिया कि कौन है जो रात में सोते हैं और दिन में काम करते हैं। मोस्ट एक्टिव ड्यूरिंग सनसेट मतलब कि रात्रि चर है, यानी रात में जगते हैं दिन में सोते हैं। अब जरा ये बताइए लायन टेल्ड मकाक यानी हो गया बंदर, क्या आपको लगता है बंदर दिन में मतलब दिन में सोते होंगे रात में जगते होंगे? नहीं, हम भी तो पूर्वज हैं, तो बस हो गया, बंदर ही तो पूर्वज है। यानी ये लोग क्या होते हैं, डाई यूरनल होते हैं, यानी ये लोग दिन में एक्टिव होते हैं रात में सोते हैं। डियर, कभी आपने देखा है कि जो डियर होता है वो दिन में सो रहा हो और रात में जग रहा हो? दिन में ये भी जो होता है भागता फिरता है, तो ये भी क्या हो गया, डाई यूरनल होता है, यानी ये दिन में ही एक्टिव होते हैं। ये सब देखिए कॉमन सेंस है, इसको कोई पढ़ाई वढ़ाई नहीं किया जाता है इसमें। अगला है मालाबार सिवेट, मुझे नहीं पता ये क्या चीज़ है, मालाबार सिवेट है, एकमात्र बच रहा है, तो हो सकता है ये नॉक्टर्नल होता होगा, तो मैंने यहाँ पर इसको गेस किया और गेस मेरा सही निकला और ये हो गया आंसर केवल और केवल 1। ठीक है, सो ना तो 3 ना तो 1, ओनली एंड ओनली 3, यही नॉक्टर्नल होता है, बाकी दोनों, अ, डायूर्नल होते हैं। अगला देखिए question number 15, which one of the following organisms perform waggle dance for other of their kin to indicate the direction and the distance to a source of their food.
अब देखिए बेसिकली वैगल डांस जो है, वैगल डांस के नाम से ही फेमस है और ये मेनली करती हैं हनी बीज, शहद वाली जो होती हैं, मधुमक्खियां होती हैं। मधुमक्खियां बेसिकली वैगल डांस करती हैं दो कारणों से, एक अपने रानी को इंप्रेस करने के लिए और दूसरा होता है कि मतलब, अ, अपना डायरेक्शन बनाने के लिए। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 देखिए बहुत ही जनरल है। Some mushroom, some mushroom, some mushroom, some mushroom, सब जगह पर सम सम लिखा हुआ है। सम सम का मतलब होता है सब करेक्ट। पढ़ना ही नहीं है आगे क्या चीज है, पढ़ना ही नहीं है क्या चीज है, बस ठीक है सम सम है, ऑल फोर करेक्ट होना चाहिए। Question number 17, consider the following statement regarding Indian squirrel. अब जरा देखिए गिलहरी की बात हो रही है, गिलहरी सब लोगों ने देख ही रखा होगा, और अगर गिलहरी नहीं देखे होंगे तो बचपन में आप लोगों ने देखा होगा Chip and Dale. Chip and Dale आप लोगों ने कार्टून आता था वो देखा होगा। तो चिप एंड डेल में आप लोगों ने देखा होगा क्या करते थे सब, मूंगफली अखरोट ये सब इकट्ठा करते थे। तो they build nest by making burrows in the ground. कभी भी ग्राउंड पे आपने चिप एंड डेल को देखा क्या? वो सब कहाँ रहते थे? पेड़ पर रहते थे सब, पेड़ से ही कूद फांद करते थे। तो ग्राउंड पे तो रहना ही नहीं है, इनको रहना है पेड़ पर। पहली बात तो ये गलत हो गया। दूसरा है they store their food material like nuts and seed in the ground. जमीन के अंदर क्या वो खोद करके वहां पर नट वगैरह इकट्ठा कर रहे थे? क्यों कर रहे थे? क्योंकि ठंडी आने वाला था। तो ठंड से बचने के लिए इन लोगों ने ग्राउंड नट मतलब कि ग्राउंड के अंदर में इन सारी चीजों को इकट्ठा करके रखा था। And this is correct statement, ये हो जाएगा करेक्ट स्टेटमेंट। ये लोग ओमनीवायरस हैं, हाँ बिल्कुल, कीड़े मकोड़े सब खाते हैं, बिल्कुल सही, करेक्ट स्टेटमेंट हो गया। तो यहां पर क्या है, 2 एंड 3, वो 2, ये दोनों करेक्ट हो जाएंगे। अब देखिए कार्टून से आंसर निकल करके आ रहा है, तो कार्टून देखना भी जरूरी है। अगला कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, फिर देखिए some organism, some organism, some organism, कुछ सोचना ही नहीं है, सारे करेक्ट हैं, बात खत्म। अगला क्वेश्चन है which one of the following make a tool with a stick to scrape insect from a hole in a tree और अ लॉग ऑफ वुड। अब जरा फिर से सवाल पढ़िएगा, कह रहा है इन चारों में से कौन ऐसा जानवर है, कौन ऐसा स्पीसी है जो एक टूल बनाएगा, टूल मतलब एक मशीन टाइप का बनाएगा, एक जो कि मतलब लकड़ी से एक मशीन टाइप का बनाएगा जो कि लकड़ी या फिर ट्री से खोद खोद करके इंसेक्ट खाएगा। अब जरा ये बताइए टूल बनाने का काम कौन कर सकता है जो थोड़ा बड़ा दिमाग रखता हो? फिशिंग कैट बिल्ली टाइप की होती है, कोई मतलब नहीं है। ऑटर कोई मतलब नहीं है। स्लॉथ बियर भालू वैसे ही इतना ज़्यादा आलसी होते हैं, सब क्या ही करेंगे। बचा औरंग उटान। औरंग उटान क्या है? औरंग उटान मतलब एक तरीके का बंदर। ये औरंग उटान क्या बंदर ही एकमात्र ऐसा है जो टूल वूल बना सकता है? यस बिल्कुल, आंसर हो जाएगा आपका बी।
Twenty question, consider the following. अब यहां पर चार चीजें लिखी हुई हैं, आपको बोला जा रहा है कि in the making of how many of the above hydrocarbon, hydrofluorocarbon H F Cs जो होती है कौन यूज करती है। अगर आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि यार मतलब सारे ही तो हैं, लेकिन अब जरा ध्यान से समझिएगा। एरोसॉल, जितनी भी उड़ने वाली चीजें होती हैं, उड़ने वाली जैसे जो हम लोग डिओड्रेंट वगैरह यूज करते हैं उस तरीके का आप जरा सोचिएगा। एरोसॉल उड़ने वाला है, यस बिल्कुल, यहां पर एचएफसी होनी चाहिए। अगला फोम एजेंट, अगेन फोम के लिए क्या होता है, आप दबाते हैं एक मतलब डिओड्रेंट टाइप का निकलता है, बस उसमें क्या होता है कि आपका बबल्स होते हैं, तो यस बिल्कुल ये भी हो गया। फायर रिटार्डेंट ये भी होता है, जो फायर एक्सटिंग्विशर वगैरह होते हैं क्या होते हैं, फिर वही मारते हैं, एचएफसी निकलती है बिल्कुल। लुब्रिकेंट, अब जरा ये बताइए लुब्रिकेंट मतलब हो गया ग्रीस, ठीक है। अब ये बताइए ग्रीस क्या है, ग्रीस में कहीं पर भी एचएफसी यूज हो सकता है क्या? नहीं, तो ये आंसर नहीं है। आंसर हो गया केवल और केवल थ्री, टॉप के थ्री। अब लुब्रिकेंट में सोचिए क्या ही करना है, जैसे मान लेते हैं आई ड्रॉप होती है लुब्रिकेंट के फॉर्मेट में होती है। अब लुब्रिकेंट कहीं पर आंख में डालेंगे, मतलब कि इसमें एचएफसी डालेंगे नहीं, तो ये बन जाएगा आपका थ्री, ठीक है। थोड़ा सा समझना है बस, देखिए और कुछ नहीं है इसमें। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन समझिएगा। इंटरेस्ट इनकम, Economy का क्वेश्चन है, नॉर्मली Economy का क्वेश्चन टफ माना जाता है, लेकिन होता कुछ नहीं है, डर लगता है बस। Interest income from the deposit in InvIT, एक तरीके का ट्रस्ट है, distributed to their investor is exempted from tax but the dividend is taxable. मुझे नहीं पता, मुझे यहां पर दिखा कि टैक्स एग्जेम्प्टेड कौन है। टैक्स से जो एग्जेम्प्ट होती है, ध्यान रखिएगा हमारे यहां पर गवर्नमेंट कुछ इस तरीके की होती है जो एग्जेम्पशन केवल और केवल इन्वेस्टमेंट पर देती है। आपने इन्वेस्टमेंट किया, ठीक है, कहीं पर इन्वेस्टमेंट किया आपने, ट्रस्ट में मान लेते हैं दान दे दिया, या मान लेते हैं पीएम केयर में आपने दान दे दिया, तो जब दान देते हैं, डोनेशन करते हैं, इन्वेस्ट करते हैं, तो वहां पर आपको जरूर एग्जेम्प्ट कर सकते हैं। लेकिन इंटरेस्ट चाहे आप कहीं से पा रहे होंगे उस पर टैक्स गवर्नमेंट जरूर लगाएगी, हंड्रेड परसेंट श्योर है इंटरेस्ट पे टैक्स लगना। और यहां पर यही बोल रहा है कि जो भी इंटरेस्ट इनकम आ रही है वो एग्जेम्प्टेड फ्रॉम टैक्स है। ये स्टेटमेंट गलत हो गया, पहला स्टेटमेंट गलत, अगला पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। और नॉर्मली ऐसा देखा गया है कि जब भी एक्ट वगैरह का नाम आए तो आप मान के चलिएगा कि वो करेक्ट स्टेटमेंट है। लेकिन खैर यहां पर क्या हो गया, आंसर हो गया आपका डी कि पहला स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, दूसरा स्टेटमेंट करेक्ट है। अगला देखिए question number 22, in the post pandemic recent past, यानी कोविड वाला टाइम चल रहा है, many central bank world wide had carried out interest rate hike. अब अपने इंटरेस्ट रेट को इन्होंने बढ़ा दिया है, सीधी सी बात है, बढ़ाएंगे भी बढ़ाएंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं अब मार्केट को वापस से चलाना है तो इंटरेस्ट रेट हाइक करनी पड़ेगी। अगला है कि central bank generally assume that they have the ability to counteract the rising consumer price via monetary policy means. ये भी सही बात है, वही ओएमओस के बारे में, ओपन मार्केट ऑपरेशंस के बारे में यहां पर बात की जा रही है।
तो दोनों स्टेटमेंट सही हैं और करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी यहां पर बनता है। सो यहां पर बन जाएगा आपका जो आंसर है वो ए बन जाएगा आंसर। आगे चलते हैं, आगे हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आता है क्वेश्चन नंबर 23। यहां पर है कि carbon market are likely to be one of the most widespread tool in the fight against climate change. सही बात है, जो कार्बन मार्केट चल रही है, कार्बन मार्केट का मतलब जो हम लोग ऑफसेट मार्केट बना करके रखे हुए हैं, जैसे कार्बन क्रेडिट हो गया या जो कार्बन बॉन्ड होते हैं, तो ये बिल्कुल क्लाइमेट चेंज को लेकर के बढ़िया चीज़ है। अगला स्टेटमेंट है कि carbon market transfer resources from private sector to the state. अब जो कार्बन मार्केट है, यहां पर जो रिसोर्स होते हैं ये प्राइवेट सेक्टर से स्टेट को जाते हैं, ये भी एक करेक्ट स्टेटमेंट है। कैसे समझिएगा, या तो प्राइवेट सेक्टर अपना कोई अगर मान लेते हैं कि प्रोजेक्ट लगाया तो उसने दे दिया कैंपा, कैंपा दे दिया यानी कि कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन दे दिया स्टेट को। या दूसरा तरीका होता है कि प्राइवेट ओन्ड जो चीज़ें होती हैं वो या तो कोई ग्रीन फॉरेस्ट के लिए अपना फंड देगा और फिर अल्टीमेटली ये फंड दे दिया जाएगा स्टेट को। तो यस बिल्कुल यहां पर भी ये करेक्ट स्टेटमेंट है कि दोनों ही करेक्ट स्टेटमेंट है बेसिकली, एंड, uh, करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी यहां पर बन जाता है। तो आंसर यहां पर हो गया कि यस। अच्छा, upsc ने जो दिया है वो बी ऑप्शन दिया हुआ है कि करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है, न जाने क्यों दिया है, और बस ठीक है, न जाने क्यों ही दिया है, बस याद कर लीजिएगा कि क्या दिया है। बाकी स्टेटमेंट दोनों ही करेक्ट है, ये तो खैर ठीक है। अगला है which one of the following activities of RBI is considered to be sterilization. OMOs, बिल्कुल ये तो पास्ट ईयर के क्वेश्चन से ही आप लोग यहां से निकाल सकते हैं कि ओपन मार्केट ऑपरेशंस होते हैं। क्वेश्चन नंबर 25 है कि consider the following market, government bond market, call money market, treasury bill market और स्टॉक मार्केट। अब इसमें से बोला जा रहा है कि आपको बताना है कौन सा कैपिटल मार्केट है। दो तरीके के मार्केट होते हैं, एक होता है जिसे हम लोग बोलते हैं मनी मार्केट और दूसरी होती है जिसे हम लोग बोलते हैं कैपिटल मार्केट। अब जरा समझते हैं, कैपिटल मार्केट लॉन्ग टर्म के लिए होता है। अब देखिएगा, जो हमारा गवर्नमेंट बॉन्ड मार्केट होता है 5 ईयर टाइप्स का होता है और बिल्कुल ये कैपिटल मार्केट बनेगा। Yes, this is correct statement. अगला है कॉल मनी मार्केट। ये जो कॉल मनी मार्केट होता है ये 7 डे टाइप का होता है। सिमिलरली ट्रेजरी बिल भी 7 डे का और बाकी बड़े-बड़े भी होते हैं, लेकिन 7 डे के भी होते हैं, इसलिए इन दोनों को बोलते हैं कि ये दोनों दोनों मनी मार्केट है। स्टॉक मार्केट, यस बिल्कुल, तो ये क्वेश्चन नंबर, ये जो हमारा फर्स्ट स्टेटमेंट और फोर्थ स्टेटमेंट है यही केवल और केवल कैपिटल मार्केट है। तो ये दोनों बन गया आपका स्टेटमेंट का आंसर। तो इस सेशन में इतना ही। क्वेश्चन नंबर 26 से लेकर के 50 ये हम लोग नेक्स्ट सेशन में डिस्कस करेंगे। आपको करना क्या है, पीवाईक्यूज जो भी है उसको लगातार रिवीजन करना है, जो भी PT 365 का मटेरियल है इसको भी रिवीजन करना है, और जो आपका बेसिक्स है इन बेसिक्स को भी आपको स्ट्रॉन्ग करके रखना है। इन तीन चीजों पर ही आपको फोकस करना है। क्वेश्चन नंबर 26 को जरा ध्यान से पढ़िए, कहा क्या रहा है। Which one of the following best describe the concept of small farmer and large field?
स्मॉल फार्मर है और लार्ज फील्ड है। पहला जरा अब देखिए, इस तरीके के जो भी आपके पास में कीवर्ड्स आएंगे आपको उसी समय पर डिकोड करने होंगे, क्योंकि ये कीवर्ड्स ज़रूरी नहीं है कि आप पहले से पढ़ रखे हों, चाहे वो करंट अफेयर्स की बात हो या फिर बेसिक्स की बात हो। यहाँ पर आपको अपना कॉमन सेंस यूज करना है। तो कॉमन सेंस किस तरीके से लगाया जाए, डिकोड करिए। यहाँ पर लिखा गया है small farmer and large field, यानी कई सारे फार्मर हो सकता है कि आपस में मिल करके आ रहे होंगे, एक कोऑपरेटिव के तरीके से आ रहे होंगे और फिर अल्टीमेटली जो भी यहाँ पर इनका ऑब्जेक्टिव है वो कर रहे होंगे। पहला स्टेटमेंट पढ़िए, resettlement of a large number of people. अब देखिए ज्यादा लोगों को इन्वॉल्व किया जा रहा है, जबकि यहां पर है small farmer uprooted from their country due to war by giving them a large cultivable area which they cultivate collectively and share the produce. अब ये जो चीज़ है कहीं ना कहीं ये आपको जब असाइलम वगैरह दी जाती है तो उसके लिए होता है। तो ये बहुत ही एक्सट्रीम टाइप की चीज़ जा रही है कि स्मॉल फार्मर लार्ज फील्ड का ये ज़्यादा रेलेवेंस समझ में नहीं आ रहा है। नेक्स्ट जो ऑप्शन है मैनी मार्जिनल फार्मर, चलो ठीक है, यहां पर मार्जिनल फार्मर के बारे में बात हो रही है। किसी एक एरिया में ऑर्गेनाइज देमसेल्फ, अपने आप को ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, जस्ट लाइक कोऑपरेटिव जैसे ऑर्गेनाइज करते हैं वैसे ही ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, into group and synchronise and harmonise selected agricultural operations. पढ़ के लग रहा है कोई एक्सट्रीम वर्ड नहीं है, बहुत ही जनरल सी स्टेटमेंट है, तो एक करेक्ट होने के चांसेस बिल्कुल हो सकते हैं। सी स्टेटमेंट है कि many marginal farmers in an area together make a contract. अब देखिए ये आपस में कोई एग्रीमेंट करने के बारे में बात कर रहे हैं, चलो ठीक है एग्रीमेंट कर भी सकते हैं। किसी एक कॉर्पोरेट बॉडी के साथ में एग्रीमेंट कर रहे हैं और अपनी जो जमीन है उसको सरेंडर कर दे रहे हैं। अब जरा ये बताइए, क्या आपने कभी भी अपने जमीन को सरेंडर किया है या कभी अपने जमीन को आप सरेंडर करने की सोचेंगे भी? तो ये सरेंडर करना या अपनी जमीन को दे देना ये एक एक्सट्रीम वर्ड है और बिल्कुल नहीं ये होना चाहिए। इनफैक्ट अगर आप कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग भी करते हैं तो वहां पर भी आप अपनी जमीन को सरेंडर नहीं करते हैं। तो यहीं पर यह स्टेटमेंट हो गया रॉन्ग। डी स्टेटमेंट है कि a company extend loan, technical knowledge and material inputs to a number of small farmers in an area so that they produce the agricultural commodity required by the company for its manufacturing process and commercial production. ये जो हो रहा है ये अगेन एक कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का ही एग्जाम्पल बन रहा है। तो अगर आप यहां पर देखिए स्मॉल फार्मर लार्ज फील्ड, तो ज्यादा मोस्ट एक्यूरेट जो आंसर बना वो बना आपका बी नंबर। इस तरीके के जो क्वेश्चन होंगे वो आपको वही एग्जाम में ही शांत मन से डिकोड करने पड़ेंगे, then only you will get the answer.
अगला जरा सवाल है 27 number, consider the following statement, government of India provide MSP for niger. अब ये नाइगर क्या चीज है मुझे नहीं पता था कि नाइगर सीड क्या चीज होती है। तो जब नहीं पता होता है तो क्या करते हैं, हिंदी वर्जन देखते हैं। हिंदी में यहां पर नाइगर का मतलब दिया गया है काला तिल। तिल के लड्डू सभी ने खाए होंगे, काला तिल, सफेद तिल, ठीक है। तो ये हमारे पास में ये बात समझ में आ गई कि जो नाइजर होता है इसका मतलब होता है कि ये काला तिल के बारे में बात कर रहा है। तिल के लड्डू अब कब खाया जाता है? तिल के लड्डू अगर आपको याद हो मकर संक्रांति के दौरान में खाया जाता है। मकर संक्रांति कब पड़ती है? नॉर्मली 15 जनवरी को हम लोग बोलते हैं कि मकर संक्रांति पड़ रही है, इसी दौरान में तिल के लड्डू वगैरह खाए जाते हैं। यही वो टाइम है जब, अ, I think, अ, जो पंजाब में मनाया जाता है, अ, एक फेस्टिवल होती है, उसका नाम मुझे ध्यान नहीं आ रहा है, खैर। तो काले तिल के लिए एमएसपी, अ, निकाला जाता है, यस बिल्कुल निकाला जाता है, कई सारे होते हैं यहाँ पर निकाला जाता है। ये एक खरीफ क्रॉप के तौर पर इसे कल्टीवेट किया जाता है। अब देखिए अगर 15 जनवरी को, 15 जनवरी यानी ठंडी का महीना, और ठंडी के महीने में आप तिल के लड्डू तभी खा पाएंगे जब दिसंबर तक आपकी तिल निकल चुकी होगी। और दिसंबर तक तिल आपकी कब निकल चुकी होगी? जब ये खरीफ क्रॉप होगी, क्योंकि ये अगर जुलाई में बोया जाएगा तब जाकर के अक्टूबर नवंबर तक इसको कल्टीवेट कर लिया जाएगा और तब जाकर के आप जनवरी में तिल के लड्डू खा पाएंगे। तो ये बात बिल्कुल सही है कि ये एक खरीफ क्रॉप है। आंसर कहां से निकाला? तिल के लड्डू आपने खाए हैं वहां से निकाला। Some tribal people in India use niger seed oil for cooking. अब देखिए पहली बात तो सम ट्राइबल लिखा है तो वैसे ही स्टेटमेंट करेक्ट होगा। दूसरी चीज, तिल का तेल भी होता है, पूजा वगैरह के लिए यूज किया जाता है, और पूजा ज्यादातर लोग जो ट्राइबल लोग होते हैं वो जंगलों की पूजा करते ही हैं, तो ये भी करेक्ट हो जाएगा। यानी कि यहां पर जो सारे ही स्टेटमेंट है वो सारे ही स्टेटमेंट करेक्ट होने चाहिए। कहीं पर भी मुझे कोई इंफॉर्मेशन की जरूरत नहीं पड़ी। ये जो पहला वाला है ये मैंने कहा कि हाँ ये अगर सही होगा तब, दूसरा तीसरा स्टेटमेंट तो मैंने मान लिया कि हाँ ये सही ही होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 28 पे आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 28 यहां पर कहता है consider the investments in the following asset. आपको बताना इसमें से जो जो इन्वेस्टमेंट किए गए हैं इसमें से कौन से हैं जो इनटेंजिबल इन्वेस्टमेंट्स होते हैं। अब जैसे एक होता है इनटेंजिबल जिसको आप टच नहीं कर सकते हैं, और दूसरी होती है जिसको हम लोग बोलते हैं टेंजिबल जिसको हम लोग टच कर सकते हैं। अब देखिए ब्रांड रिकॉग्निशन, अगर मान लेते हैं कहा जाए कि, अ, सपोज एप्पल है तो एप्पल एक ब्रांड है, क्या एप्पल ब्रांड को कभी आप टच कर सकते हैं? क्या एप्पल के मोबाइल को आप टच कर सकते हैं लेकिन एप्पल ब्रांड को नहीं टच कर सकते हैं। दिस इज एन आइडिया, ये एक आइडिया है तो आइडिया को टच नहीं किया जा सकता है। इन्वेंट्री, इन्वेंट्री का मतलब है जो भी आपने सामान वगैरह एक जगह पर स्टोर करके रखा है तो सामान को तो आप टच कर ही सकते हैं, तो ये बन गया आपका टेंजिबल।
इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, जो भी आपने रिसर्च की है या जो भी आपने नया आइडिया निकाल करके लेकर के आया है, ये भी आपका बन गया इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी, तो ये भी इंटेंजिबल हो गई, you can not touch this. Mailing list of clients, ये हो गया एक तरीके का डेटाबेस। अब डेटाबेस को आप कैसे टच करेंगे? आप क्लाइंट को टच कर सकते हैं, लेकिन क्लाइंट की जो मेलिंग लिस्ट है उसको नहीं टच कर सकते हैं। तो यहां पर 1, 3 एंड 4 ये तीन करेक्ट स्टेटमेंट हुआ जो कि हमारी इंटेंजिबल लिस्ट में आती है। इन्वेंट्री हमारे इंटेंजिबल लिस्ट में नहीं बल्कि टेंजिबल लिस्ट में आएगी। क्वेश्चन नंबर 29, अब यहां पर देखिए कई सारे पैरामीटर वगैरह के बारे में बताया गया है, चलो ठीक है। For the horizontal tax devolution, horizontal tax devolution किया जा रहा है, यानी कि स्टेट अमंग जो कर रहे हैं आपस में, स्टेट स्टेट जो आपस में कर रहे हैं उनको लेकर के है। वर्टिकल वाला तो सेंटर से लेकर के स्टेट के बीच में आता है, ये वाली होती है आपकी वर्टिकल डिवीजन, और ये हो जाती है जो आपस में होती है उसको हम लोग बोल देते हैं horizontal devolution. Fifteenth finance commission ने इनमें से how many of the above as criteria other than population area and income distance, यानी फिफ्थ फाइनेंस कमीशन ने इस हॉरिजॉन्टल टैक्स डिवोल्यूशन के लिए कौन-कौन से पैरामीटर्स यूज किए हैं। पॉपुलेशन एरिया ये तो एक यहां पर बताया ही जा रहा है, साथ ही साथ में इनकम डिस्टेंस ये भी बताया जा रहा है कि ये दोनों तो हैं ही, इसके अलावा आप बताइए कि और कौन से पैरामीटर लिए गए हैं। कभी भी आप नहीं याद करेंगे कि फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन या फोर्टींथ फाइनेंस कमीशन या किस कमीशन ने अल्टीमेटली कौन-कौन से पैरामीटर लिए हैं, याद ही नहीं कर पाएंगे और इम्पॉसिबल भी है। तो गेस करते हैं। अब जरा ये बताइए, इसमें से जरा ध्यान से समझिएगा, डेमोग्राफिक परफॉर्मेंस क्या ये जरूरी है? बिल्कुल, क्योंकि देखिए रीजनल डिस्पैरिटी को दूर करना है, तो रीजनल डिस्पैरिटी को दूर करने के लिए जहां पर जिस तरीके की कमी है उतना ज्यादा उसको पैसे देने होंगे। तो ये तो बिल्कुल सही बात है कि रीजनल डिस्पैरिटी को दूर करना यानी कि डेमोग्राफी की जो परफॉर्मेंस है उस आधार पर टैक्स डिवोल्यूशन तो होना चाहिए। दूसरा है फॉरेस्ट एंड इकोलॉजी, यस बिल्कुल ये भी होना चाहिए, क्योंकि देखिए स्पेशल कैटेगरी के जो स्टेटस होते हैं, जो हिमालयन स्टेट्स वगैरह हैं, वो उनमें से one, one of the criteria forest and ecology भी होता है, तो टैक्स डिवोल्यूशन यहां से भी हो जाएगा। गवर्नमेंट रिफॉर्म और स्टेबल गवर्नमेंट, इन दोनों का क्या लगता है आपको, कोई भी खास मतलब है? इन दोनों का कोई खास मतलब है? स्टेबल गवर्नमेंट है नहीं है, सरकार आ रही है सरकार जा रही है, इससे टैक्स को क्या मतलब है, या गवर्नमेंट की रिफॉर्म से टैक्स को क्या मतलब है? तो इन दोनों से टैक्स को कोई मतलब नहीं है, लेकिन टैक्स एंड फिजिकल एफर्ट ये बिल्कुल होना चाहिए, क्योंकि टैक्स कलेक्शन और टैक्स किस तरीके से स्टेट के फिजिकल एफर्ट में योगदान दे रहा है, यह हमारे लिए एक पॉइंट होना चाहिए, अ, हॉरिजॉन्टल टैक्स डिवोल्यूशन के लिए। तो पहला, दूसरा और पांचवा, ये तीन पॉइंट होने चाहिए जिस पर हमारा फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन काम करेगा, यानी कि टैक्स डिवोल्यूशन को कंसीडर करेगा। देखिए ये सारी चीजें आपको दिमाग चलानी पड़ेंगी एग्जामिनेशन हॉल में, और ये खुद से थोड़ा सा गेस वर्क करना ही पड़ेगा। और गेस वर्क ऐसा नहीं है, आप यहां पर गेस वर्क कर सकते हैं कि गवर्नमेंट ने रिफॉर्म लिया, जैसे मान लो सपोज गवर्नमेंट ने रिफॉर्म लिया है, अ, सपोज कि, अ, मैं जो है अब, अ, एजुकेशन में मैंने रिफॉर्म किया, चलो ठीक है, एजुकेशन में मैंने रिफॉर्म किया कि ठीक है ट्वेल्थ क्लास के बाद से सभी लोगों को आईआईटी की, अ, परीक्षा के लिए जो है सभी लोगों को ट्रेन किया जाएगा। तो इससे टैक्स डिवोल्यूशन का क्या मतलब है? इससे कोई मतलब नहीं है। तो इस तरीके से भी आप सोच सकते हैं। अगला है question number 30, consider the following infrastructure sector. एक है affordable housing, mass rapid, health care, innovation, चलो ठीक है, चार पॉइंट यहां पे बोल दिए गए। On how many of the above does UNOPS sustainable investment in infrastructure and innovation initiative focus on its investment. इतनी बड़ी चीजों से मुझे एक बात तो समझ में आ गया कि जो भी चीज ऊपर में सस्टेनेबल है उसी चीज को मुझे छांट करके लेकर के आना है। अफोर्डेबल हाउसिंग यस सस्टेनेबल होना चाहिए। मास रैपिड ट्रांसपोर्ट ये नहीं करेंगे हम, इससे हमारा कार्बन एमिशन बहुत ज्यादा होगा। मास रैपिड अगर हम लोग ट्रांसमिशन मतलब कि ट्रांसपोर्ट करते हैं तो, तो कार्बन एमिशन बहुत ज्यादा होगा, तो ये हमें नहीं करना है, तो दो तो नहीं करना है। लेकिन हेल्थ केयर और रिन्यूएबल एनर्जी इसमें भी हमें लेकर के आना है। तो यहां पर आंसर हो जाएगा ओनली 3, यानी सी ऑप्शन हमारा करेक्ट ऑप्शन यहां पर बना। अगला सवाल है कि in the essence of, uh, in essence what does due process of law mean. देखिए जो Polity में सवाल आए हैं ये बहुत टफ आए हैं, टफ नहीं बहुत ही टफ आए हैं, लेकिन कुछ क्वेश्चन, दो तीन क्वेश्चन है जो आप लोगों को दिया गया है आसान। जैसे ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ, ये है नेचुरल जस्टिस के प्रिंसिपल पर काम करता है। इसके अलावा जो प्रोसीजर एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ होती है ये हमारी लॉ के हिसाब से काम करती है, जो कि हमारी ब्रिटेन यानी यूके पर बेस्ड है। और जो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ है ये यूएसए से ली गई है और ये नेचुरल जस्टिस प्रिंसिपल पर काम करता है। काफी फेमस क्वेश्चन है, पास्ट ईयर में भी आ रखा है। क्वेश्चन नंबर 32, इन इंडिया प्रिजन्स। अब देखिए प्रिजन हो गया, ये होता है स्टेट लिस्ट के अंतर्गत, अगर आप लोगों को पता हो। यूपी पीसीएस का एग्जाम होता है, उसमें जेल सुपरिटेंडेंट की पोस्ट आती है, तभी आ सकती है जब प्रिजन स्टेट लिस्ट के अंदर हो। जैसे पुलिस हो गई, ये हमारी स्टेट लिस्ट के अंदर में आती है, या फिर जो हमारा लॉ एंड ऑर्डर है ये भी हमारी स्टेट लिस्ट के अंदर आती है। प्रिजन हो गया, अगेन स्टेट लिस्ट के अंडर में ही आता है। तो इंडिया में अगर बात किया जाए तो prisons are managed by state government, state list में है तो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा तो करना ही चाहिए, अभी तक तो करेक्ट है। With their own rule and regulation for the day to day administration of prison, बिल्कुल सही बात है, स्टेट गवर्नमेंट के हाथ में स्टेट लिस्ट में है तो स्टेट वाले अपना रूल बनाएंगे ही, अपनी विधानसभा से इसका नियम कानून बनाएंगे।
पहला स्टेटमेंट तो करेक्ट है। दूसरा है कि in India prisons are governed by prison act 1894 which expressly kept the subject of prison in the control of provincial government. Provincial मतलब वही स्टेट गवर्नमेंट ही हो गया। एक चीज ध्यान रखिएगा, जब भी UPSC आपसे सवाल पूछती है और वहां पर अगर एक्ट का मेंशन किया जा रहा है तो एक्ट नॉर्मली हमेशा सही होते हैं। अगर आपको गेस करना है एग्जाम में तो आप अगर कहीं पर एक्ट लिखा हुआ है तो उसे आप करेक्ट मान करके ही चलिएगा। अगर आपको नहीं पता है तो गेस वर्क करना है, then you should consider the statement having provision of act as a correct statement. तो यहां पर दोनों ही स्टेटमेंट क्या हो गए, करेक्ट स्टेटमेंट हो गए। अब सवाल उठता है कि ये, अ, जो करेक्ट स्टेटमेंट है क्या ये सही एक्सप्लेनेशन है या नहीं है, क्या ये सही एक्सप्लेनेशन के तौर पे आएगा कि नहीं आएगा, ये आप लोगों के लिए यहाँ पर पॉइंट हो सकता है। अब देखिए, एक आध जगह पर हम लोगों को अभी इनफैक्ट डिस्कस भी करेंगे, वहां पर कई जगहों पर बोला गया है कि ये, अ, करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है, हालांकि दोनों स्टेटमेंट सही है। ये सब चीजें अगेन UPSC कहीं ना कहीं, अ, अपनी यहां पर डोमिनेशन दिखाती ही है कि हमें किस तरीके की चीजें करनी है या क्या चीजें आ रही हैं। ये UPSC थोड़ी सी अपनी मनमर्जी यहां पर चलाती है, इसमें आप कुछ कर नहीं सकते हैं। तो यहां पर कायदे से अगर आप देखेंगे तो कायदे से आप देखेंगे तो yes it is the explanation, ये एक्सप्लेनेशन भी है। क्यों? क्योंकि इतिहास में जो चीजें चली आ रही हैं कई सारी चीजों को हम लोगों ने as it is, as it is रख भी लिया था कि, अ, जैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के कई सारे प्रोविजंस थे, उसको हम लोगों ने एज इट इज ले लिया था कि हाँ ठीक है, यही वाली सारी चीजें चलती रहेंगी। तो यहां पर अगर 1894 के बारे में बात हो रही है और अगर यहां पर, अ, प्रोविंशियल गवर्नमेंट वगैरह के बारे में बात हो रही है तो प्रोविंशियल गवर्नमेंट को ही हम लोगों ने कहीं ना कहीं एज अ, अ, स्टेट गवर्नमेंट में बदल करके सारी चीजों को एज इट इज रख लिया है। तो यहां पर आप बोल सकते हैं कि यस बिल्कुल यहां पर जो आंसर होना चाहिए वो आपका ए स्टेटमेंट हो जाना चाहिए। बात समझ में आ गई क्या है? चलिए आगे हम लोग जरा देखते हैं next question. Which one of the following statement best reflect the chief purpose of constitution of country. Basically यहां पर कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म के बारे में बात हो रही है और जो कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म होती है ये क्या चीज होती है? This is define and limit the power of government. तो यहां पर ऑप्शन हो गया आपका सी। ये भी पास्ट ईयर का रिपीटेड क्वेश्चन है, तो पीवाईक्यू अगर आप करके गए होंगे तो दो क्वेश्चन तो आप आसानी से कर सकते थे, एक हमारा ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ वाला और दूसरा यहां पर जो चीफ पर्पस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है ये वाला। Next 34 number question, in India which of the following constitutional amendments was widely believed to be enacted to overcome the judicial interpretation of fundamental right. अब देखिए इस क्वेश्चन को UPSC ने बोनस कर दिया है, बोनस मतलब इसको कैंसिल कर दिया है, तो इसका आंसर क्या है छोड़ दीजिए।
Consider the following organisation body in India. एक हो गया जो हमारा एनसीबीसी हो गया, नेक्स्ट है national human right commission NHRC हो गई, फिर है नेशनल लॉ कमीशन हो गई और national consumer dispute redressal commission हो गई। ये जितनी भी बॉडीज हैं एक्सेप्ट एनबी एनसीबीसी, ये सभी स्टैट्यूटरी बॉडीज हैं और इसमें से सिर्फ और सिर्फ एक ही कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, वो है आपकी NCBC, national commission for backward class. नए अमेंडमेंट के तौर पर इसको कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस दे दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 36 को देखते हैं। If the election of president of India is declared void, क्यों वॉइड होगा? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने बोला होगा, इसी वजह से, क्योंकि जो भी डिस्प्यूट होती है वो सुप्रीम कोर्ट में जाती है। अब ये सुप्रीम कोर्ट इंडिया के द्वारा ही किया गया, तो यहां तक तो स्टेटमेंट करेक्ट स्टेटमेंट है। All act done by him और her in the performance of duties of his या her office of president before the date of decision becomes invalid. कह ये रहा है कि अगर मान लो 15 तारीख को, 15 जनवरी को मान लेते हैं कि प्रेसिडेंट साहब इलेक्ट होकर के ऑफिस में गए, 15 फरवरी तक इन्होंने काम किया, 15 फरवरी को इनका जो इलेक्शन हुआ है वो मान लिया जाता है कि गलत हुआ है, तो एक महीने के अंदर अंदर में जिन, जितना भी इन्होंने काम किया है वो सब नल एंड वॉइड हो जाएगा, वो सब इनवैलिड हो जाएगा। अब देखिए प्रेसिडेंट साहब ऐसे तो पहुंचे नहीं है, जब पहुंचे थे तो इन्होंने अपना ओथ सेरेमनी के बाद ही पहुंचा है। अगर ध्यान रखिएगा Polity में, अगर किसी ने ओथ लिया है तो उसके बाद से जितना भी काम किया गया है उसमें से कुछ भी नल एंड वॉइड नहीं होता है। नल एंड वॉइड करने के लिए आपको अलग से पार्लियामेंट में एक एक्ट लेकर के आना पड़ेगा, क्योंकि इस बंदे ने जो भी काम किया है वो नियम से किया है। तो ये स्टेटमेंट हो गई आपकी एक रॉन्ग स्टेटमेंट। अगला है election for the post of president of India can be postponed on the ground that some legislative assembly have been dissolved and election are yet to take place. ये स्टेटमेंट भी एक रॉन्ग स्टेटमेंट है और ये पास्ट ईयर क्वेश्चन से भी आप उठा सकते थे। When a bill is presented to the President of India, the Constitution prescribe time limit within which he or she has to declare his या her assent. अब देखिए यहां पर बेसिकली बात की जा रही है वीटो की, और वीटो में कहीं पर भी टाइम लिमिट के बारे में नहीं बोला गया है, तो यहां पर सारे ही स्टेटमेंट रॉन्ग स्टेटमेंट है, कोई भी इसमें से करेक्ट नहीं है। अगले जब नेक्स्ट ईयर का प्रीलिम्स होगा 2024 में, तो आप लोग सरप्राइज मत होइएगा अगर यहां पर करेक्ट की जगह पर इनकरेक्ट लिख, लिखने मतलब लिख करके आना शुरू हो जाए, तो be prepared with this incorrect statement वाला क्वेश्चन, ठीक है, ये वाले सवाल ही अब बन सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 37, अब ये क्वेश्चन नंबर 37 का क्या आंसर है ये मेरे समझ में नहीं आया, अगर आप लोगों को किसी को समझ में आए तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। कहा जा रहा है कि with reference to finance bill and money bill. अब आर्टिकल नंबर 110 में अगर देखेंगे तो यहां पर डिफाइन किया गया है कि फाइनेंस बिल क्या चीज होती है, और फाइनेंस बिल का ही एक पार्ट होता है जिसे हम लोग बोल देते हैं कि this is money bill, ये मनी बिल का एक पार्ट बन जाता है।
तो यहां पर आगे बोला जा रहा है कि when Lok Sabha transmits finance bill to the Rajya Sabha it can amend और रिजेक्ट द बिल। ये एक रॉन्ग स्टेटमेंट है क्योंकि यहां पर केवल और केवल रिकमेंडेशन ही केवल और केवल दी जा सकती है, ना कि किसी भी तरीके का अमेंडमेंट या रिजेक्शन। क्वेश्चन मतलब जो स्टेटमेंट नंबर 2 है, when the Lok Sabha transmit money bill to the Lok Sabha Rajya Sabha it can not amend और रिजेक्ट द बिल, सही बात है। It can only make recommendation. जो पहले स्टेटमेंट में प्रॉब्लम थी उस चीज को दूसरे स्टेटमेंट में क्लियर कर दिया गया है, तो ये करेक्ट स्टेटमेंट होगा। अगला है कि in the case of disagreement, अगर मान लेते हैं डिसएग्रीमेंट हो रही है लोकसभा और राज्यसभा में, there is no joint sitting for money bill, बिल्कुल सही बात है, लेकिन joint sitting becomes necessary for finance bill. अब ये जो हमारे पास में यहां पर नेसेसरी वाली चीज आ रही है, ये देखिए फाइनेंस बिल के साथ भी यहां पर कुछ नहीं होना चाहिए था, this should also be a wrong, लेकिन UPSC ने इसको करेक्ट माना है, तो यहां पर दो स्टेटमेंट करेक्ट स्टेटमेंट माने जा रहे हैं। अगला question, question number 38, consider the following statement. Once the central government notifies an area as community reserve. अब देखिए एक होता है जिसको हम लोग बोलते हैं नेशनल पार्क, एक होता है जिसको हम लोग बोलते हैं वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, और एक होता है जिसे हम लोग बोलते हैं कम्युनिटी रिजर्व। कम्युनिटी रिजर्व एक प्राइवेट लैंड होती है जो कि इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस के कारण से यहाँ पर जो लोग हैं, कम्युनिटी है, वो आपस में मिल करके आती है और कहती है कि भाई इस कम्युनिटी मतलब ये जो प्राइवेट लैंड है इसको एक कम्युनिटी रिजर्व के तौर पर बना देना चाहिए। और अगर प्राइवेट रहेगा तो कहीं ना कहीं प्राइवेट अपनी मनमानी करेगा, इसलिए सेंट्रल गवर्नमेंट इस चीज को वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट के ही अंतर्गत, yes wildlife protection wildlife sanctuary के अंतर्गत, सॉरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंतर्गत इसको एज अ कम्युनिटी रिजर्व बना देती है। अब जब कम्युनिटी रिजर्व बनाती है तो जो यहां पर गवर्निंग अथॉरिटी होती है वो यहां की लोकल मैनेजमेंट कमेटी होती है, लोकल मैनेजमेंट कमेटी, न कि chief wildlife warden. Chief wildlife warden national park और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के लिए ही केवल होते हैं। तो पहला स्टेटमेंट हो गया रॉन्ग। और ऐसे भी आप समझ सकते हैं कि ये तो एक लोकल एरिया वाली चीज है, तो इस वजह से चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन नहीं होना चाहिए, गेस वर्क है। Hunting is not allowed in such area, बात सही है, जनरल स्टेटमेंट है कि हंटिंग नहीं होनी चाहिए। People of such area are allowed to collect non timber forest produce, ये भी एक जनरल स्टेटमेंट है। माइनर फॉरेस्ट राइट के आधार पर आप बोल सकते हैं कि यहाँ पर जो नॉन टिम्बर फॉरेस्ट प्रोड्यूस है वो लोग कलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर अगला स्टेटमेंट बोलता है people of such area are allowed traditional agricultural practices. अब जो ट्रेडिशनल एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस होती हैं वो कौन सी होती हैं? ये होती हैं आपकी शिफ्टिंग एग्रीकल्चर। अब जरा आप ये बताइए कि शिफ्टिंग एग्रीकल्चर यहाँ के लोग अगर करेंगे तो क्या जंगल ही नहीं जल जाएगा, मतलब कम्युनिटी रिजर्व नहीं जल जाएगा? तो ये यहाँ पर अलाउड नहीं होता है। तो यहाँ पर 2 एंड 3 करेक्ट स्टेटमेंट है, यानी कि ओनली 2 ये करेक्ट स्टेटमेंट माना जाएगा।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39, यहां पर है with reference to scheduled area in India consider the following statement. कहा जा रहा है कि विद इन एन स्टेट, अच्छा शेड्यूल्ड एरिया क्या होते हैं? शेड्यूल्ड एरिया बेसिकली या तो गवर्नर या फिर गवर्नर मतलब, अ, president in the name of governor या फिर गवर्नर, ये देखते हैं। तो गवर्नर असम का एरिया हो गया, ठीक है, मेनली असम के एरिया और जो शेड्यूल 6 के एरिया है उसको देखा जाता है। शेड्यूल 6 नहीं, schedule 5, this is schedule number 5 plus Assam के एरिया, इसको देखा जाता है गवर्नर के द्वारा। बाकी जो शेड्यूल 6 का एरिया है वो पूरा का पूरा प्रेसिडेंट के द्वारा देखा जाता है। अब देखिए स्टेटमेंट्स क्या-क्या बोले जा रहे हैं कि विद इन ए स्टेट, किसी के स्टेट के अंडर में ले लीजिए कोई सा भी स्टेट, आप ले लीजिए वेस्ट बंगाल का एरिया ले लीजिए, तो यहां पर जो है मान लेते हैं, या फिर मान लेते हैं असम का ही एरिया ले लीजिए, तो न notification of area as a scheduled area takes place through an order of president, president के द्वारा होता है। जनरल स्टेटमेंट है, बिल्कुल सही बात है कि हाँ ठीक है, प्रेसिडेंट के द्वारा किया जाता है। The largest administrative unit forming the scheduled area is the district, बात सही भी है, डिस्ट्रिक्ट कमेटी होती है। And lowest is the cluster of villages in the block, ये भी बात सही है, ब्लॉक के फॉर्मेट में होती है। तो ये दोनों स्टेटमेंट तो यहां पर करेक्ट स्टेटमेंट है। तीसरा बोला जा रहा है कि CM of the concerned state are required to submit annual report. पहली बात, आपको सीएम नहीं करते हैं, या तो ये गवर्नर कर रहे होंगे या फिर ये प्रेसिडेंट कर रहे होंगे। तो यहां पर प्राइमरली कर रहे हैं गवर्नर। गवर्नर दे रहे हैं रिपोर्ट किसको? प्रेसिडेंट को, न कि होम मिनिस्ट्री को, on the administration of scheduled areas in the state. तो ये स्टेटमेंट एक रॉन्ग स्टेटमेंट है, आपको केवल और केवल पहला और दूसरा करेक्ट है, यानी कि only two statements are correct statement. Question number 40, Supreme Court of India has held in some judgments that the reservation policy made under Article 16 subclause 4 of the Constitution of India would be limited by Article three thirty, मतलब 335 for maintenance of efficiency of administration. Correct statement है, कोई दिक्कत नहीं है। अगला है article 335 of Constitution of India define the term efficiency of administration. Constitution में कहीं पर भी आर्टिकल 335 छोड़िए, कहीं पर भी एफिशिएंसी ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन को डिफाइन नहीं किया गया है, तो ये एक रॉन्ग स्टेटमेंट है। तो यहां पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी कि पहला करेक्ट है, दूसरा इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 41, अब जरा यहां से इतिहास के सवाल हो रहे हैं और इतिहास के सवाल जो देखा गया है इस बार के एग्जामिनेशन में, उसमें सीधा यही है कि या तो आपको आ रहा होगा या नहीं आ रहा होगा। तो इधर you can skip the question और you can take a guess, या पर आप यहां पर गेस कर सकते हैं। हिस्ट्री के क्वेश्चन में जब आपको गेस करना हो और अगर कहीं ऑल ऑफ the above हो, आप मार्क कर दीजिएगा, मतलब सोचने की जरूरत नहीं है, आप मार्क कर दीजिएगा, अल्टीमेटली आप पॉजिटिव में ही रहेंगे।
सवाल क्या है अब जरा समझते हैं। In which one of the following region was Dhanyakataka. अब पता नहीं क्या लिखा है, हिंदी में पढ़ते हैं। यहां पर है धान्य कटक, जो महासंघिकों के अधीन, बुद्धिज्म में होते हैं ना, महासंघिक होते हैं और मतलब दिगंबर, सॉरी, एक हीनयान होते हैं, एक महायान होते हैं। तो महासंघिक हीनयानी, इसके अंडर में एक प्रमुख बौद्ध केंद्र के रूप में सम, आ, मतलब समृद्ध हुआ। ये कहां पर अवस्थित है? अब मुझे नहीं पता ये धान्य काटक क्या है, मैं पहली बार इसका नाम सुन रहा हूं, मुझे नहीं पता। एक चीज मुझे पता है कि जो महासंघिक है इनका जो मेन एरिया है ये आपका साउथ इंडिया में हुआ था, साउथ इंडिया में मेनली होना चाहिए। तो अब मुझे साउथ इंडिया के क्षेत्र चाहिए। Andhra Pradesh, yes it may be an answer. Gandhara ये तो ऊपर ऊपर का है, ये तो तक्षशिला वाले रीजन का है। कलिंग ये तो आपका बिहार वाला हो गया। मगध ये भी आपका बिहार, मतलब बेसिकली उड़ीसा है ये, ये बिहार हो गया। तो यहां से एक गेस मिल रहा है कि आंसर हो सकता है कि ए हो, और अगर मुझे गेस करना होगा तो मैं आंसर ए गेस करके आगे बढ़ जाऊंगा, या तो सही होगा या गलत होगा अधिक से अधिक, लेकिन this one is the correct option और इस तरीके से भी आप गेस कर सकते हैं। 42, with reference to ancient India consider the following statement. Statement क्या है? The concept of stupa is Buddhist in origin. अच्छा, दूसरा है कि stupa was generally a repository of relic. अब देखिए, अगर दूसरा स्टेटमेंट आपने करेक्ट माना तो पहला ऑटोमेटिकली गलत हो गया, क्योंकि आप लोगों ने आर्ट एंड कल्चर में ही इनफैक्ट पढ़ करके रखा होगा कि हमारे आ, मतलब जब पहले लोग मर जाते थे तो उन लोगों को बरी कर दिया जाता था, उसके आसपास में इस तरीके से पत्थर रख दिए जाते थे, बड़े-बड़े पत्थर रख दिए जाते थे। तो ये एक तरीके का स्तूप की परिकल्पना थी कि स्तूप बना दिया गया, और यही बात यहां पर बोला भी जा रहा है कि रिपोजिटरी ऑफ रेलिक्स है। और अगर स्टेटमेंट नंबर 2 करेक्ट है तो पहला ऑटोमेटिकली गलत हो गया कि ये तो पैलियोलिथिक टाइम पीरियड से ही चल रही है, बहुत पहले से चल रही है। तो पहला स्टेटमेंट हो गया रॉन्ग, दूसरा हो गया करेक्ट। तीसरा है कि stupa was a votive and commemorative structure in Buddhist tradition. तीसरा स्टेटमेंट बड़ा ही जनरल सा है, वो ये कह रहा है कि हाँ ठीक है चलो, एक नॉर्मल स्ट्रक्चर, कमेमोरेटिव स्ट्रक्चर के तौर पर बड़ा पवित्र माना जाता है। तो यहां पर दो स्टेटमेंट करेक्ट हो गए, मतलब two, only two correct statements. 43, ये देखिए हम लोगों ने जो डिस्कशन किया हुआ है अपनी हिस्ट्री की जो सीरीज है वहां पर भी हम लोगों ने इस पर डिस्कशन किया हुआ है कि साउथ इंडिया में कोरकई, पुम्पुहर और मुचीरी ये तीनों किस चीज के लिए जाने जाते थे? ये तीनों जाने जाते थे अपने पोर्ट के लिए। संगम लिटरेचर में ये सब मेंशन किया गया है। चोल चेर पांड्य के अंतर्गत हम लोगों ने इसको काफी डिटेल में डिस्कस भी कर रखे हैं। Question number 44, which one of the following explain the practice of Vattakirutal as mentioned in Sangam poem. अगर आपको नहीं पता है then you should skip this. इसमें कुछ भी गेस नहीं कर सकते हैं, कर ही नहीं सकते हैं गेस।
वितुकुरुकल, अब देखिए थोड़ा सा आगे फ्यूचर के लिए कि कल को अगर संगम पोएम से रिलेटेड सवाल फिर से बनता है तो आप क्या करेंगे। संगम से रिलेटेड अगर आपसे सवाल बनता है और ये वत किरूतल इस तरीके का कोई सवाल बनता है तो यहां पर आपको ध्यान देना है, या तो ऑप्शन लव से रिलेटेड होगा या वॉर से रिलेटेड होगा या फिर कोई मॉरल टीचिंग से रिलेटेड होगा, मॉरल टीचिंग, क्योंकि यही तीन चीजें हैं जो हमारी संगम लिटरेचर में बात की गई है, संगम पोयम में बात की गई है। तो इन तीन चीजों के आधार पर अगर हम लोग गेस करें, पहला है कि किंग्स एम्प्लॉइंग वुमेन बॉडीगार्ड। अब राजा अपने बॉडीगार्ड से तो प्यार करेगा नहीं, तो पहला तो काट दीजिए, ठीक है। दूसरा है learned person assembling in royal court to discuss religious and philosophical matter. ठीक है, एक हो सकता है मोरल टीचिंग के आधार पर आ सकता है कि मोरल टीचिंग्स यहां पर होनी चाहिए, तो ये भी एक ऑप्शन बन सकता है। गेस करने का तरीका हम लोग बात कर रहे हैं। अगला है young girls keeping watch over agricultural field and driving away birds and animal. अब मतलब यंग गर्ल चिड़िया और जानवर से तो प्यार करेंगी नहीं, ये भी नहीं होना चाहिए। लास्ट है king defeated in a battle committing suicide by starving himself to death. दो बातें हैं यहां पर, एक तो पहली बात वॉर के बारे में आ गया, और दूसरा वॉर के बाद अगर हार गया है तो अपने आप को एक मॉरल टीचिंग भी दे रहा है, मॉरल टीचिंग भी दे रहा है। तो या तो आंसर डी करेक्ट होना चाहिए या फिर आंसर बी करेक्ट होना चाहिए। अब ये आपका आंसर 50-50 में आ गया, अब आप गेस कर सकते हैं। यूपीएससी ने जो इसका आंसर दिया है वो दिया है डी ऑप्शन। तो इन फ्यूचर, फ्यूचर के लिए हम लोगों ने बेसिकली बात किया कि अगर संगम लिटरेचर से रिलेटेड चीजें आई तो आप इन तीन चीजों को लेकर के गेस वर्क कर सकते हैं। ऑप्शन बनाने वाला इतना नहीं दिमाग लगा पाएगा कि वो अल्टीमेटली इस तरीके से चीजों को सॉर्ट आउट करे। अगला यहां पर चार डायनेस्टीज के नाम दे रखे हैं जिनका सिर्फ और नाम ही केवल सुने होंगे, इसकी डिटेल आपने नहीं पढ़ी होगी। इसमें से बोला जा रहा है कि कौन सी डायनेस्टी है जो कि अर्ली एट सेंचुरी में डेवलप कर दी गई थी। अब देखिए होयसाल या फिर गहड़वाल या ककातिया या यादव, ये देखिए बिना कॉन्फिडेंस के आप ये क्वेश्चन नहीं कर सकते हैं। तो ये क्वेश्चन एक ऐसा क्वेश्चन है जिसको आपको छोड़ देना चाहिए, लेकिन याद रखिएगा अब से आगे के लिए Hoysala tenth century, Gahadwal eleventh century, Kakatiya बारहवीं सेंचुरी और जो यादव है वो तेरहवीं सेंचुरी। तो इसमें से कोई भी एट्थ सेंचुरी के आसपास का नहीं है, तो आंसर हो जाएगा नन। आगे के लिए याद रखने के लिए अगर मान लेते हैं फ्यूचर में क्वेश्चन आया तो। क्वेश्चन नंबर 46, हम लोगों ने इसको भी जो अपनी हिस्ट्री की सीरीज है, इस हिस्ट्री की सीरीज में हम लोगों ने इसको भी डिस्कस करके रखा हुआ है। तो जो एंशिएंट वाली हिस्ट्री वाली पार्ट है, मैं कहूंगा कि अगर आपने नहीं कर रखी है then you can go through with it, काफी कुछ आपको मिल जाएगा और at least 4 to 5 questions you can easily solve. 4 से 5 क्वेश्चन अगर कर लेंगे तो यूपीएससी में समझ लीजिए कहां से कहां पहुंच गए।
पहला है देवी चंद्रगुप्तम। देवी चंद्रगुप्तम ये बेसिकली गुप्त वंश की है और इसको लिखा गया था विशाख दत्त के द्वारा, विशाख दत्त के द्वारा लिखा गया था। यहां पर बेसिकली जो रामदास थे, चंद्रगुप्त मौर्य के बड़े भाई थे रामदास, इन्होंने शक रूलर आए थे, शक रूलर इनके ऊपर में अटैक किया था और इसकी वाइफ को लेकर के भाग गया था और इस वजह से रामदास का चंद्रगुप्त मौर्य ने हत्या कर दिया और बाद में इसकी वाइफ को जो लेकर के गए थे, यानी चंद्रगुप्त ने, चंद्रगुप्त वन ने अपनी भाभी के साथ में शादी कर लिया और अल्टीमेटली अपने साथ रखा था। तो यहां पर ये बिल्हण ये नहीं आंसर है, आंसर है विशाखदत्त। दूसरा है हमीर महाकाव्य। ये जो हमीर महाकाव्य है, ये हमीर महाकाव्य लिखा गया था न्यायचंद सूरी के ही द्वारा। ये जैन थे, जैन धर्म के प्रवर्तक थे। हमीर महाकाव्य में बेसिकली चौहान वंश के बारे में बताया गया, पृथ्वीराज चौहान वगैरह है ना, उसके बारे में यहां पर बताया गया है। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट स्टेटमेंट है। मिलिंद पन्हो नागार्जुन नहीं नागसेन के द्वारा लिखा गया है। अब देखिए सवाल में यह है नागार्जुन नागसेन तो एक ही व्यक्ति थे, बट ऐसा है नहीं, upsc ने नागार्जुन और नागसेन दोनों को अलग-अलग माना है। और इससे पहले भी एक बार सवाल आया था नागार्जुन और नागसेन को लेकर के, तो वहां पर भी सवाल में अलग-अलग माना गया है। तो ये ध्यान रखना है, ये एक स्टेटमेंट रॉन्ग है। मिलिंद पन्हो बेसिकली मिलिंद था, शक था, उसको इन्होंने ज्ञान दिया था बुद्धिज्म के बारे में। अगला है नीति वक्र वक्रामृत, ये सोमदेव सूरी के द्वारा ही लिखा गया था। यस बिल्कुल ये करेक्ट स्टेटमेंट है। तो इसमें से दो ही स्टेटमेंट करेक्ट स्टेटमेंट है, बाकी ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। याद रखने वाली चीज है, देखिए ये सब रिपीट होने वाले क्वेश्चन है। अगला है सोल यानी आत्मा। अब देखिए बुद्धिज्म में आत्मा की परिकल्पना नहीं की गई है, यहां पर किया गया है चिंतन की, यानी कि यहां पर किया गया है कंसाइंस की। तो वैसे ही बुद्धिज्म नहीं होना चाहिए, लेकिन आगे बढ़ते हैं। Soul are not only the property of animal and plant life, बल्कि रॉक की भी है, रनिंग वाटर की भी है, छोटे मोटे नेचुरल ऑब्जेक्ट है, उन सभी की है। तो ये तो जैनिज्म हो गया ना, जैनिज्म वाले ही बहुत ज्यादा, अ, मतलब एक्सट्रीम पर होकर के जाते हैं। तो आंसर हो गया इसका B. Next one is who among the following ruler of Vijayanagar empire constructed a large dam across Tungabhadra river and canal cum adequate several kilometre long. ये देखिए बनाया गया था कृष्ण मतलब देवराय वन के द्वारा। This is Devaraya one. और विजयनगर अंपायर के बारे में अगेन हम लोगों ने डिस्कशन कर रखा है, you can refer to the history वाला लेक्चर, तो वहां से आप चीजों को कर सकते हैं। This is again very very important और आसानी से सारे क्वेश्चन किए जा सकते हैं if you have gone through with the videos. Question number 49, who among the following ruler of medieval Gujarat surrendered Diu to Portuguese? यहां पर यह बंदा था आपका बहादुर शाह, बहादुर शाह था, इसके बारे में है। तो ये भी अगेन एक ऐसा सवाल है जो फैक्चुअल बेस्ड है, अगर आपको पता है then it is okay, नहीं तो आप स्किप करिए।
क्वेश्चन नंबर 50 सबसे आसान क्वेश्चन मानूंगा मैं इस पूरे के पूरे पेपर का। यहां पर बोला जा रहा है कि governor general of Bengal designated as governor general of India, ये किस एक्ट में किया गया था? ये किया गया था चार्टर एक्ट ऑफ 1833 में। तो इस सेशन में हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 26 से 50 के बीच में डिस्कशन कर लिया है। क्वेश्चन नंबर 51, जैसा कि अभी हम लोग देख ही रहे हैं कि क्वेश्चन को बड़े ही बारीकी से आपको पढ़ना है। जैसे consider the following statement in relation to Janani Suraksha Yojana. अब देखिए ये योजना को लेकर के यहां पर हमारे पास में क्वेश्चन स्टार्ट हो गए हैं। अब देखिए ये जो जननी सुरक्षा योजना है ये स्टार्ट की गई थी यूनियन के द्वारा, एक centre sponsored sorry centre sector scheme है। अगर ये सेंटर सेक्टर स्कीम है तो it is safe motherhood intervention, ये बात तो सही है क्योंकि यहां पर इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी के बारे में बात की गई है, लेकिन ये किया गया है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा, यानी कि सारी चीजें यहां पर सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा की जाती हैं, न कि स्टेट हेल्थ डिपार्टमेंट के द्वारा। तो यहां पर स्टेट इंक्लूड जो किया गया है ये एक रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाता है। सेकंड यहां पर स्टेटमेंट है कि इसका जो ऑब्जेक्टिव है is to reduce maternal and neonatal mortality. अब देखिए इंस्टीट्यूशनल डिलीवरी यहां पर कराई जा रही है, वो इसीलिए कराई जा रही है ताकि डिलीवरी के दौरान में जो भी डेथ होती है, चाहे मैटरनल की या फिर जो न्यूनेटल है जिसको जच्चा बच्चा बोलते हैं, जच्चा बच्चा की सुरक्षा जरूरी है, और स्पेशली जो पुअर प्रेग्नेंट वुमेन है उनको लेकर के। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। Third statement is it aims to promote institutional delivery among poor pregnant women. जो दूसरा स्टेटमेंट है वही तीसरा स्टेटमेंट है, यानी कि दूसरा और तीसरा दोनों ही एक तरीके से करेक्ट स्टेटमेंट हो गए। चौथा स्टेटमेंट है कि इसका जो ऑब्जेक्टिव है includes providing public health facilities to sick infant up to 1 year of age. अब देखिए यहां पर इन्फेंट ऑफ 1 ईयर एज ये हर बच्चे को है, जरूरी नहीं है कि वो अपने आप में बीमार ही हो, अगर बीमार है या हेल्दी भी है दोनों को ही यहां पर, अ, ये फैसिलिटीज हेल्थ जो पब्लिक हेल्थ फैसिलिटीज है ये प्रोवाइड की जा रही हैं। तो ये एक रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया, यानी कि केवल और केवल 2 एंड 3 करेक्ट स्टेटमेंट है। तो यहां पर आंसर हो जाएगा आपका बी। क्वेश्चन नंबर 52 देखिए, क्वेश्चन नंबर 52 एनीमिया मुक्त भारत स्ट्रैटेजी को लेकर के है। क्वेश्चन है consider the following statement in context of intervention being undertaken under anaemia Mukt Bharat strategy. अब देखिए एनीमिया की जो कमी होती है प्राइमरली वो महिलाओं में ही देखने को मिलती है और वो बेसिकली आयरन की कमी के कारण से होती है। तो जो पहला स्टेटमेंट इसमें कहा जा रहा है कि it provides prophylactic calcium supplement for pre school children, adolescent and pregnant women. अब ये बताइए कमी है आयरन की, दिया जा रहा है कैल्शियम, क्या ही करना है? तो ये एक स्टेटमेंट रॉन्ग स्टेटमेंट है क्योंकि हमें आयरन देना होता है बजाय कि कैल्शियम।
दूसरा स्टेटमेंट है कि it runs a campaign for delayed cord clamping at the time of child birth. Normally जब, अ, डिलीवरी हो रही होती है तो डिलीवरी के दौरान में इम्बिब्लिकल जो कॉर्ड होती है अगर वो तुरंत कट कर दिया जाए, पहले ये कहा गया था कि एक मिनट तक इसको रोका जाता है, अभी नया गाइडलाइन आया हुआ है और ये कहा गया है कि तीन मिनट तक इम्बिब्लिकल कॉर्ड को नहीं कट करना होता है। इससे एक्चुअली जो आयरन की डिफिशियंसी होती है वो बच्चे में आ जाती है। तो ये नया गाइडलाइन है डब्ल्यू एच ओ को द्वारा बेसिकली गाइडलाइन है। अब ये देखिए, आपको अगर पता है then it is okay, नहीं पता है तो आप इसमें कुछ कर नहीं सकते हैं। ना तो ये न्यूज़ में था, ना तो ये किसी तरीके से था, ये बस एक जागरूकता अभियान के तौर पर आप बोल सकते हैं कि अगर पता है then it is okay, otherwise you can not answer this question. Question number मतलब स्टेटमेंट थ्री है, it provides for periodic deworming to children and adolescent. Deworming normally जो डायरिया वगैरह होता है उसके लिए होता है, तो यस इस प्रोग्राम एनीमिया मुक्त भारत प्रोग्राम में इस डीवॉर्मिंग को भी इंक्लूड किया गया है। तो ये भी अगेन आपको पता रहेगा तभी केवल कर सकते हैं। तो it addresses non nutritional causes of anaemia in endemic pockets with a special focus on malaria, haemoglobinopathies and fluorosis. अगर डीवॉर्मिंग है तो उसके साथ में मलेरिया हो गया, फाइलेरिया हो गया, या जो हीमो, हीमो, जो हीमोग्लोबिन के कारण से प्रॉब्लम होती है। तो तीनों ही स्टेटमेंट एक्चुअल में करेक्ट स्टेटमेंट है। लेकिन अगेन यही है कि अगर आपको पता है, एक्चुअली पीआईबी की न्यूज में ये चीज है, तो अगर आपको पता है then it is okay, otherwise you can not answer this question. तो यहां पर हो जाएगा आपका ओनली थ्री करेक्ट। हम लोगों ने एक ट्रिक के तौर पर एक थंब नोट लेके रखा हुआ है कि अगर आपको गेस करना है तो आप, अ, ओनली टू करेक्ट करेंगे, ओनली टू यानी दो स्टेटमेंट करेक्ट हैं। ये देखिए अल्टीमेटली आपको फायदा ही पहुंचाएगा। कुछ क्वेश्चंस होंगे जहां पर आपका नुकसान होगा, लेकिन अल्टीमेटली अगर एक ग्रॉस देखें तो फायदा ही होगा। खैर अगर आपको पता है then it is okay, otherwise you अगर आप गेस लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, नहीं तो फिर स्किप करना चाहे तो भी स्किप कर सकते हैं। सारे क्वेश्चन देखिए UPSC के करने भी नहीं होते हैं, अगर आप कर रहे हैं सारे क्वेश्चन तो आपको अल्टीमेटली गेस तो लेना ही लेना होगा। You can not answer, मतलब चालीस से ऊपर के जो सवाल हैं अगर आप करना चाह रहे हैं तो गेस वर्क करना पड़ेगा, और कुछ जगहों पर आपको रिस्क भी लेना पड़ेगा, ब्लाइंड रिस्क भी लेना पड़ जाएगा कई बार। Question number fifty three, consider the following statement. Carbon fibre, अब देखिए कार्बन फाइबर के बारे में बातें हो रही हैं, होता होगा कुछ, are used in the manufacture of components used in automobile and aircraft. अब देखिए कार्बन फाइबर की जो चीजें हैं ऑटोमोबाइल और एयरक्राफ्ट में यूज की जाती हैं, बात सही है। इनफैक्ट जो डैशबोर्ड वगैरह आगे बनाया जाता है वो सब इसी कार्बन फाइबर का ही बना होता है, तो ये करेक्ट स्टेटमेंट है। और वैसे बहुत जनरल स्टेटमेंट भी है, आप देख करके बोल सकते हैं हाँ ठीक है सही ही होगा, क्या ही करना, इंफॉर्मेशन दे रहा है।
अगला है कि carbon fibre once used can not be recycled. अब देखिए ये बोल रहा है कि ये रिसाइकिल नहीं किया जा सकता है। कौन सी ऐसी चीज है जिसको रिसाइकिल, फाइबर कोई भी अगर है तो उसको रिसाइकिल हम कर सकते हैं। फाइबर मतलब क्या होता है? फाइबर मतलब होता है रेशा। अब रेशा आप किसी भी तरीके से आप मतलब रिसाइकिल कर सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट एक रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाएगी। तो यहां पर केवल और केवल ओनली वन करेक्ट हो जाएगा answer, it can be recycle, इसको हम रिसाइकिल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन है detection of car crash collision which result in deployment of airbag almost instantaneously. सवाल क्या है? In how many above action is the function of acceleratometer is required. जो एक्सेलरेटोमीटर होता है वो कहां कहां पर रिक्वायर्ड होता है? देखिए कहीं पर भी अगर अचानक से इंपल्स लगे, इंपल्स का मतलब अचानक से अगर कहीं पर झटका लग रहा है, ठीक है, कहीं पर भी झटका लग रहा है तो वहां एक्सीडेंट होने के चांसेस होते हैं और इस एक्सीडेंट से बचने के लिए एक्सेलरेटोमीटर लगाया जाता है, जिससे कि हमें इस झटके के बारे में पता चले और इस झटके के खिलाफ में कुछ हम मैकेनिज्म कर सकें जो हमारी चीजों को बचा सकेगा। अब जरा सवाल पढ़िए। कार की क्रैश डिटेक्ट होने वाली है, सीट बेल्ट आपने लगा रखा है, कार क्रैश हुई, आपको पता चल गया आपकी एयरबैग खुलनी है। तो एयरबैग कैसे खुलेगी? जब आपको झटका पता चल जाएगा। तो झटका पता चला इंस्टेंटेनियसली, यस बिल्कुल यहां पर हमें एक्सेलरेटोमीटर लगाने की जरूरत पड़ेगी। सेकेंड स्टेटमेंट कि detection of accidental fall, again देखिए एक्सीडेंटल फॉल यानी कोई झटके वाली चीज है, एक लैपटॉप गिरा towards the ground which result in immediate turning of the hard drive, hard drive तुरंत बंद कर देता है, अदरवाइज ये क्रैश होने का चांस होता है। तो यस बिल्कुल यहां पर भी एक्सेलरेटोमीटर की यूज की जाएगी। Detection of tilt of the smartphone which result in rotation of display between portrait and landscape mode. अब देखिए अगर आपने, अ, जो डिस्प्ले है उसको कई बार आपको जैसे टेयर करना होता है तो यहां पर भी एक्सेलरेटोमीटर होती है, बीच में आपको एक डिवाइस मतलब बीच में लेकर के आना होता है, तब जाकर के ये आपका जो पोर्ट्रेट और लैंडस्केप मोड है वो सही तरीके से काम करता है। तो ये बिल्कुल सही बात है, रोटेशन के लिए भी ये काम करेगा। और वैसे तीनों ही स्टेटमेंट देखिए बहुत ही जनरल से स्टेटमेंट है, साइंस एंड टेक का क्वेश्चन है तो all above the normally correct होता ही है, तो यहां पर सारे ही आंसर करेक्ट होंगे। एक थंब रूल आपको यह बताया गया है कि ओनली टू करेक्ट मान करके चलिएगा। दूसरा थंब रूल आपको यह बताया जा रहा है कि अगर हिस्ट्री का क्वेश्चन है या फिर साइंस एंड टेक का क्वेश्चन है, अगर कोई एक्सट्रीम वर्ड नहीं है तो यहां पर all of the above correct answer होगा। तीसरा एक थंब रूल आप मान सकते हैं, अगेन गेस करने वाली चीज है कि अगर किसी क्वेश्चन में डेटा लिखा हुआ है तो नॉर्मली वो स्टेटमेंट रॉन्ग स्टेटमेंट होगा।
चौथा थंब रूल आपको कि अगर कहीं किसी क्वेश्चन में किसी एक्ट की बात की जा रही है तो नॉर्मली वो एक करेक्ट स्टेटमेंट ही होगा। तो ये सब कुछ थंब रूल है जिसका इस्तेमाल कर सकते हैं हम आंसर को गेस करने में। देखिए, ये आंसर निकालने का तरीका नहीं है, ये जस्ट एक गेस करने का तरीका है। चलिए आगे क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 55। यहां पर बात हो रही है बायोफिल्टर्स को लेकर के। क्वेश्चन है, with reference to the role of biofilter in recirculating aquaculture system consider the following. अब जैसे हम लोग घरों में एक्वेरियम लगा करके रखे होते हैं या कई जगहों पर फिश की ब्रीडिंग की जाती है आर्टिफिशियल तरीके से, तो जहां जहां पर भी ब्रीडिंग की जाती है यहां पर अगर आर्टिफिशियल सिस्टम है तो हमें कुछ मैकेनिज्म करने होते हैं। जैसे अगर आपने एक्वेरियम देखा होगा, घरों में हो ना हो अलग बात है, लेकिन देखा तो होगा ही। एक बॉक्स टाइप का होता है, इस बॉक्स में ऊपर से दो पाइप लगी होती है। एक पाइप होती है जो ऑक्सीजन की प्रॉपर सप्लाई दे रही होती है और दूसरा होता है जो नाइट्रोजनस कंपाउंड, जो अमोनिया है, इसको बाहर निकालती है। जैसे क्या है, अगर आप कोई भी एनिमल के बारे में बात करेंगे, एनिमल इनफैक्ट अगर आप किसी भी फौना के बारे में बात कर लीजिए इंक्लूडिंग मरीन स्पीसी, हम सभी लोग नाइट्रोजनस कंपाउंड को इजेक्ट करते हैं। इजेक्ट मतलब यूरिनेट करते हैं एक तरीके से कह लीजिए। तो कुछ होते हैं जो यूरिया के फॉर्मेट में होते हैं, जिसे यूरिक एसिड, तो यूरिकोटेलिक बोला जाता है। यहां पर भी नाइट्रोजन ही होती है और कहीं पर होती है जहां पर अमोनिया निकाली जाती है, एन एच थ्री निकाली जाती है। तो इस सभी कंपाउंड को आपको सिस्टम के बाहर निकालना होता है, अदरवाइज डेथ होने का चांस होता है। तो अगर आर्टिफिशियल तरीका है then you have to create some mechanism जिससे आपका ये जो अमोनिया है वो बाहर निकले, और इसीलिए एक पाइप यहां पर लगी होती है जो अमोनिया को बाहर निकालती है और दूसरी पाइप होती है जो बेसिकली ऑक्सीजन की सप्लाई इंश्योर करती है। तो ये एक्वेरियम में अगर कभी जाइएगा कहीं पर भी, जैसे मॉल वगैरह जो होते हैं वहां पर लगे होते हैं, तो वहां पर देखिएगा, आपको देखने को मिलेगा कि दो पाइप हैं लगातार, उसमें बुलबुल बुलबुल बुलबुले निकल रहे होते हैं। अब यहां पर देखिए जो बड़े-बड़े सिस्टम होते हैं जहां ब्रीडिंग की जाती है वहां पर लगाया जाता है बायोफिल्टर। बायोफिल्टर ऑब्वियसली यही जो अमोनिया है या जो ऑक्सीजन है इसी की सप्लाई को इंश्योर करने के लिए ही होता होगा। अब जरा स्टेटमेंट पढ़ते हैं। पहला स्टेटमेंट है कि जो बायोफिल्टर्स हैं ये प्रोवाइड करते हैं waste treatment by removing uneaten fish feed. जो भी गंदगी है, वेस्ट है, उसको बाहर निकालने का काम कर रहे हैं। ठीक है, करेक्ट स्टेटमेंट है। अगला है कि जो बायोफिल्टर है यह अमोनिया को कन्वर्ट करते हैं in fish waste to nitrate. ये भी बात सही है, नाइट्रेट निकाल देंगे क्योंकि अमोनिया को अल्टीमेटली बाहर निकालना, यही तो पूरी की पूरी मैकेनिज्म ही है। तीसरा स्टेटमेंट है कि जो बायोफिल्टर्स हैं ये इंक्रीज करते हैं phosphorus as a nutrient for fish in water. अब जरा ये बताइए, मुझे यहां दो ही काम करने हैं, एक तो अमोनिया को बाहर निकालना है और दूसरा ऑक्सीजन को सप्लाई इंश्योर करना है। तो बायोफिल्टर फिल्टरिंग का काम कर रहा है, तो जब फिल्टर का काम कर रहा है तो कोई भी न्यूट्रिएंट ये कहां से ऐड कर पाएगा? न्यूट्रिएंट ऐड करने के लिए आपको अलग से कुछ ना कुछ न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करना पड़ता है, तब जाकर के ये न्यूट्रिएंट रिच होगा। तो ये स्टेटमेंट एक रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया, यहां पर किसी भी तरीके का न्यूट्रिएंट सप्लाई नहीं की जा रही है, यानी कि यहां पर आंसर हो जाएगा केवल दो। खुद ही सोचिए, बायोफिल्टर और फ्यूचर के लिए भी सोचिए। बायो मतलब कि बायोलॉजिकल है, यानी कुछ बैक्टीरिया वैक्टीरिया वाली चीज यहां पर यूज की जा रही होगी, और ये बैक्टीरिया बेसिकली अमोनिया को नाइट्रेट में बदल दे रहा है, इतना ही काम है इसका। फिल्टर का काम क्या है? फिल्टर का मतलब होता है छानना, किसी भी चीज को छान देना। तो जब छानेगा तो यहां पर कहीं से भी न्यूट्रिएंट थोड़ी मिल रही है कि न्यूट्रिएंट हम इसको प्रोवाइड कर दें। क्वेश्चन नंबर 56, क्वेश्चन नंबर 56 ये कहता है कि ऑब्जेक्ट इन स्पेस और दूसरे तरफ है डिस्क्रिप्शन। ये हमारा सिफाइट्स, नेब्यूला और हमारा है पल्सर्स। सिफाइट्स का मतलब यहां पर यह कहा जा रहा है कि giant cloud of dust and gas in space. Nebula का मतलब कहा जा रहा है star with bright and dim periodically. और तीसरा है पल्सर्स, यानी neutron star that are formed when massive star run out of fuel and collapse. ये geography का बेसिक क्वेश्चन है और ये नॉर्मली आप लोग करंट अफेयर्स में भी पढ़े होंगे। पल्सर की डेफिनेशन तो ठीक है कि न्यूट्रॉन स्टार है और ये मैसिव स्टार के रन आउट फ्यूल के कारण से होता रहता है। नेब्यूला का मतलब होता है जायंट क्लाउड, यह हमारा गैस है, क्लाउड है। और दूसरे तरफ हमारा सिफाइड्स है। सिफाइड का मतलब ये हो गया कि star that bright dimly periodically. तो ये दोनों स्टेटमेंट एक्चुअल में अदला बदली कर दी गई है, यानी ये दोनों रॉन्ग स्टेटमेंट है। और जबकि ये तीसरा वाला स्टेटमेंट एक करेक्ट स्टेटमेंट है, तो यहां पर केवल और केवल ओनली वन करेक्ट आंसर होगा, बाकी सारा रॉन्ग स्टेटमेंट है। अगला क्वेश्चन है, which one of the following country have has its own satellite navigation system. देखिए ये अगेन फैक्चुअल डेटा है, अगर आपको पता है तब ठीक है, नहीं तो ऐसे क्वेश्चन को स्किप ही कर सकते हैं, इसमें कुछ ऑप्शन निकाल नहीं सकते हैं, क्योंकि countries Australia, Canada, Israel, Japan, मतलब देख के लग रहा है सबके पास होना चाहिए। तो यहां पर आंसर है आपका जापान, पता होगा तो ही कर सकते हैं, नहीं तो आप स्किप करिए। Question number 58, consider the following statements. समझते हैं। बैलास्टिक मिसाइल, बैलास्टिक मिसाइल वो होते हैं जो इस तरीके का पैराबोलिक पाथ कवर करते हैं, लॉन्ग डिस्टेंस होते हैं नॉर्मली, मीडियम या लॉन्ग होते हैं। ये जेट प्रोपेल्ड होते हैं at a subsonic speed throughout their flight. Jet propelled हो रहे हैं, यानी अलग-अलग स्टेजेस होंगे, यहां पर डिफरेंट स्टेजेस होंगे। दूसरी तरफ बोल रहा है क्रूज मिसाइल, ये rocket powered only in the initial phase of flight. अब देखिए एक तो यहां पर एक्सट्रीम वर्ड हो गया, पहली चीज। दूसरी बात, यहां पर स्टेज वाइज चीजें होती हैं, जैसे स्टेज 1 रहेगा जहां पर पहले सॉलिड प्रोपेलेंट रहेगा या लिक्विड प्रोपेलेंट रहेगा, फिर स्टेज 2 आएगा, फिर स्टेज 3 आएगा, एटसेट्रा एटसेट्रा एटसेट्रा।
तो ये स्टेटमेंट एक रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। एक तो ओनली आ गया, दूसरा इतना तो बेसिक आप लोगों को पता ही होगा। फिर है हमारे पास अग्नि फाइव। अग्नि फाइव एक medium range supersonic cruise missile है, जबकि जो ब्रह्मोस है एक solid, solid fuelled intercontinental ballistic missile है। यहां पर भी देखिए अदला बदली कर दी गई है ब्रह्मोस की अग्नि फाइव के साथ में। ये भी एक रॉन्ग स्टेटमेंट है। यहां पर दोनों ही स्टेटमेंट रॉन्ग स्टेटमेंट है और यहां पर पूछा भी करेक्ट गया है। देखिए अगले साल नेक्स्ट ईयर यानी 2024 के प्रीलिम्स में एक्सपेक्टेशन यही है कि जितना जितना ये करेक्ट वाली चीज पूछी गई है इस बार इनकरेक्ट पर फोकस कर सकते हैं। तो मेक श्योर कि जब भी आप एग्जाम दीजिए ये जरूर देखिए कि करेक्ट बोला जा रहा है कि इनकरेक्ट बोला जा रहा है। ये देखिए एग्जाम देते वक्त कहीं ना कहीं दिमाग से छूटता है, इसलिए बार बार दिमाग में मतलब बैलेंस बना के चलना है। Question number 55, consider the following statement regarding mercury pollution. चलो ठीक है, मर्क्यूरी पॉल्यूशन, मर्क्यूरी के कारण से कौन सी डिसीज होती है? That is Minamata disease. Minamata convention भी इस चीज को लेकर के हुआ था, 2017 में इंडिया ने इसको रेटिफाई भी किया है। चलिए पहला स्टेटमेंट है कि gold mining activity is a source of mercury pollution in the world. होगा, हमको क्या पता, लेकिन ये लग रहा है कि हाँ ठीक है, स्टेटमेंट करेक्ट है, कोई भी एक्सट्रीम वर्ड नहीं है, नॉर्मल जनरल स्टेटमेंट इंफॉर्मेशन दे रहा है। अगला ये कहा जा रहा है कि जो coal based thermal power plants होते हैं ये कॉज मर्क्यूरी पॉल्यूशन। हाँ ठीक है, mercury actually this is H G और ये एमलगमेशन के दौरान में यूज भी होता है, तो ये भी करेक्ट स्टेटमेंट होगा, कहीं पर कोई एक्सट्रीम वर्ड नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है। तीसरा बोला जा रहा है कि there is no known safe level of exposure to mercury. अब देखिए ये एक एक्सट्रीम स्टेटमेंट है। नॉर्मली अब जैसे एक सेफ लेवल होती है, हर चीज की अपनी एक सेफ लेवल होती है। इनफैक्ट मैगी वाले टाइम में सोडियम मोनोग्लूटामेट करके जो चीज हुआ करती थी उसमें भी एक सेफ लेवल होती थी कि पॉइंट जीरो फाइव ऐसे एम जी तक यूज कर सकते हैं, उसके, उसके बाद जो रहेगा वो नुकसानदेह होगा। इनफैक्ट कैडमियम हो गया, फ्लोराइड हो गया, हर चीज की अपनी एक सेफ लेवल होती है। लेकिन यहां पर बोल रहा है कि कोई भी सेफ लेवल नहीं है मर्क्यूरी का, तो ये एक रॉन्ग स्टेटमेंट है, एक्सट्रीम वर्ड है, एक्सट्रीम स्टेटमेंट है। तो यहां पर गेस करने के लिए ओनली टू करेक्ट यहां पर आप आंसर दे सकते हैं। ठीक, 60, with reference to green hydrogen consider the following statement. Green hydrogen अब फोकस एरिया है, इससे फ्यूल बनाया जा रहा है और रिन्यूएबल एनर्जी का एक बड़ा अच्छा सोर्स हमें मिल गया है। स्टेटमेंट पढ़िए, it can be used, it can be blended, it can be used. हर जगह पर एक पॉसिबिलिटी दिखाई जा रही है पॉजिटिव नोट के साथ में। तो ये तीनों ही स्टेटमेंट करेक्ट स्टेटमेंट, मुझे आगे पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ी। तीनों ही चीजों में ये बोला जा रहा है कि हाँ ठीक है, it can be used, it can be used, it can be used. Correct statement. आगे बढ़ते हैं।
अगला मैपिंग को लेकर के क्वेश्चन है और ये बड़ा ही मतलब ऑब्वियस सी चीज थी। यहां पर बोला जा रहा है कि यूक्रेन के आसपास में कौन सी कंट्रीज हैं, तो यूक्रेन न्यूज में भी था, वॉर चल रही है, पता भी होना चाहिए था, गेस भी कर सकते हैं। देखिए यहां पर बेसिकली हंगरी और जो रोमानिया है ये दो कंट्री हैं जो यूक्रेन के साथ लग रहे हैं, तो यहां पर आंसर हो जाएगा ओनली टू। मैप पता होना चाहिए, देन ओनली यू कैन। अच्छा, मैप वैप के लिए अब ऐसे तो आपको रीड करना चाहिए, लेकिन कई सारे यूट्यूब पर आपको व्लॉग्स वाले चैनल्स भी मिलते हैं, तो व्लॉग्स वाले चैनल भी आप चाहे तो वॉच कर सकते हैं, इससे एंटरटेनमेंट भी हो जाता है और आपका मैपिंग भी थोड़ा सा स्ट्रांग हो जाती है, कैपिटल वगैरह याद हो जाती है। मेन बात ये होती है कैपिटल्स याद हो जाती हैं। चलिए खैर, क्वेश्चन 62 है, with reference to earth atmosphere which one of the following statement is correct. Earth के एटमॉस्फेयर को लेकर के इसमें से कौन सा स्टेटमेंट है जो करेक्ट स्टेटमेंट है? पहला है कि the total amount of insolation received at the equator is रफली about 10 times of that received at the pole. एक तो देखिए यहां पर डेटा का इन्वॉल्वमेंट हो रहा है, पहली चीज तो हो सकता है गलत होगा। अब थोड़ा सा इसको रीड कर लेते हैं। Total amount of insolation received at equator is रफली 10 times that of the received at pole. ये मान लेते हैं कि हमारी अर्थ है, यहां पर मान लेते हैं कि आपका सनलाइट हर जगह पर इंसोलेशन इकट्ठा हो रहा है, तो जो इकट्ठा होगा पोल पे तो मतलब सॉरी इक्वेटर पे तो बहुत ज्यादा होगा, ये बात सही है। 10 टाइम्स होगा कि नहीं होगा ये मुझे नहीं पता, चलिए ठीक है। जो इंफ्रारेड रेज है दिस कॉन्स्टिट्यूट रफली 2/3 ऑफ इंसुलेशन। अब ये भी नहीं समझ में आ रहा है कि 2/3 होगा नहीं होगा, यहां पर भी देखिए डेटा का इन्वॉल्वमेंट है, हो सकता है हो, नहीं हो सकता है नहीं हो, मुझे नहीं पता। C option, infrared waves are largely absorbed by water vapour that is concentrated in the lower atmosphere. अब देखिए शॉर्ट वेव रेडिएशन से जो हमारी इंसुलेशन आती है, स्टेटमेंट बोल रहा है कि लार्जली ये वाटर वेपर के द्वारा एब्जॉर्ब कर ली जाती है। बात सही भी है कि ये तो एब्जॉर्ब की जाती है हीट बजट मेंटेन करने के लिए। इनफैक्ट आप लोगों ने ये चीज पढ़ी भी होगी कि हाँ ठीक है करते भी हैं। तो ये एक ऐसा स्टेटमेंट है जो बड़ा ही जनरल सा है, नॉर्मल सा है। चौथा पढ़ लीजिए कि infrared waves are part of visible spectrum of electromagnetic wave of solar radiation. ये तो साफ साफ गलत है, क्योंकि जो विजिबल होती हैं, विजिबल होती हैं, फिर इसके आगे पीछे इस तरीके से होती हैं, एक्सरे होती है, फिर आपकी, अ, गामा रेज होती हैं, ठीक है, एक्सरे होती हैं, गामा रेज होती हैं, अल्ट्रावायलेट होती हैं, अल्ट्रावायलेट होती है, फिर गामा होती है, फिर इसी तरीके से इंफ्रारेड होती हैं, माइक्रोवेव होती है, रेडियो होती है। तो विजिबल खाली ये होती हैं, इसके आगे भी नहीं होती, इसके पीछे भी नहीं होती हैं। खैर ये चीज हो गई जो आपकी नॉर्मल सेंस में हो गई। इंफ्रारेड शॉर्ट वेव नहीं है, this is long wave, this is long wave radiation. खैर चलिए आइए, तो ये बात क्लियर हो गई, यहां पर आंसर हो जाएगा आपका सी। और बहुत ही जनरल स्टेटमेंट के तौर पर यहां बोल सकते हैं। अगेन यहां पर जो डेटा वाला पार्ट है ये आपका गलत दिया गया है, तो गेस करने के लिए you can take this note, एक थंब रूल के तौर से ले सकते हैं कि मतलब कि डेटा है तो रॉन्ग होगा।
ये एक थंब रूल के तौर पर आप चाहें तो ले सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 63 देखिए, consider the following statement, soil in tropical rain forest is rich in nutrient. देखिए ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट का मतलब हो गया यहां पर हमेशा बारिश होगी, यानी कि यहां पर पाई जाती है लेटेराइट टाइप की सॉइल, और जो लेटेराइट टाइप की सॉइल होती है यहां पर आपका ना तो न्यूट्रिएंट होता है, ना तो ह्यूमस होता है, ना तो कुछ होता है। तो ये एक स्टेटमेंट हो गई रॉन्ग स्टेटमेंट, और जैसे ही ये रॉन्ग स्टेटमेंट हुई अगला पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, आंसर हो गया आपका D. In fact second statement में बोला जा रहा है कि high temperature and moisture of tropical rain forest cause dead organic matter in the soil to decompose quickly. Question number 64 पढ़िए, क्या बोला जा रहा है? The temperature contrast. अच्छा एक चीज बड़ा इंटरेस्टिंग है, पहले असर्शन रीजन से बड़ा डर लगता था, ठीक है, लेकिन अगर आप इसको बड़े लॉजिकल तरीके से अगर आप देखेंगे तो मुझे लगता है कि ये सबसे आसान टाइप का क्वेश्चन बन चुका है। खैर क्वेश्चन नंबर 64 क्या कह रहा है? The temperature contrast between continent and ocean is greater during summer than in winter. अगला है कि जो specific heat of water is more than that of land surface. ये तो करेक्ट स्टेटमेंट है, बिल्कुल ये करेक्ट स्टेटमेंट है। अब देखिए इस स्टेटमेंट के बारे में कुछ हवा पानी नहीं लग रहा है, कारण क्या है समझते हैं। ये मान लेते हैं कि जमीन है, मान लेते हैं कि लैंड है, कॉन्टिनेंट है, और दूसरे तरफ मान लेते हैं कि ये हमारा वाटर है, this is ocean, ये मान लेते हैं वाटर है। किसी मान लेते हैं इसको भी हीट मिली, इसको भी हीट मिली, 100 कैलोरी की मान लेते हैं, 100 जूल की मान लेते हैं कि इसको भी एनर्जी मिल रही है, इसको भी मिल रही है, 100 कैलोरी 100 जूल जो भी बोलना है। यहां पर इसका एम एस डेल्टा टी होगा, यहां पर ओशियन का एम एस डेल्टा टी होगा, और जो एस होता है यानी स्पेसिफिक हीट होती है ओशियन की, वो रिलेटिवली ज्यादा होती है एस ऑफ कॉन्टिनेंट। इससे दो चीजें, एक कि जो लैंड है वो हीटिंग ज्यादा होगी, ठीक है, अगर एस कम है तो डेल्टा टी ऑटोमेटिकली ज्यादा हो जाएगा, यहां पर एस ज्यादा है तो डेल्टा टी ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा। तो यहां पर हीटिंग ज्यादा होगी कॉन्टिनेंट पे, यहां पर लेस हीटिंग होगी, उतनी ज्यादा हीटिंग नहीं होगी। दूसरी चीज, हीटिंग होने के लिए it will take time, time लगता है, यहां पर टाइम नहीं लगेगा, क्यों? क्योंकि फटाफट चीजें हो जा रही हैं, क्योंकि एस कम है, स्पेसिफिक हीट कम है। यानी एक बात समझ में आ गई कि जो लैंड है वो जल्दी गर्म जल्दी ठंडा होगा, ज्यादा गर्म ज्यादा ठंडा होगा, ये भी है। तो फर्स्ट पॉइंट जल्दी होगा और दूसरा पॉइंट ज्यादा भी होगा। और वही चीज यहां ओशन में देखेंगे तो धीरे होगा और कम होगा। अब देखिए, अगर मान लेते हैं समर का सीजन है, समर का सीजन है तो यहां पर हीट आपको मिल रही है, हीट आपको मिल रही है, दोनों ही तरफ हीट मिल रही है, तो हीट मिल रही है। अच्छा, जितना जल्दी हीट मिलेगी या जितना जल्दी हीट ड्रॉ होगी, निकाली जाएगी, दोनों ही होगा। यहां पर भी वही चीज होनी है। तो हीट करने में टाइम लगेगा, हीट करने में टाइम लगेगा, ठीक है। तो टेम्परेचर मान लेते हैं कि लैंड पर 25 डिग्री है, ये बढ़ करके मान लेते हैं 30 डिग्री हो गया। एक सेकंड रुकिए, मान लेते हैं कि 25 डिग्री टेम्परेचर था, बढ़ करके ये 30 डिग्री हो गया। ओशियन में आ जाएंगे तो यहां पर मान लेते हैं कि 25 डिग्री था, बढ़ेगा लेकिन उतना नहीं बढ़ पाएगा because it will take time. मान लेते हैं 27 डिग्री हो पाया, ठीक है। टेम्परेचर कॉन्ट्रास्ट दोनों के बीच में कितने डिग्री का है? यहां पर टेम्परेचर कॉन्ट्रास्ट है 3 डिग्री सेंटीग्रेड का। कब हुआ? गर्मी के मौसम में। अब विंटर में आ जाते हैं। विंटर में यहां पर हीट मिलेगा नहीं, हीट यहां से विथड्रॉ होगी, यानी कि हीट यहां से निकाली जाएगी। अब यहां जो लैंड है वो ठंडा होगा, 25 डिग्री था, मान लेते हैं ठंडा होकर के 20 डिग्री पे चला गया। वहीं दूसरी ओर ओशियन में आ जाए तो यहां पर 25 डिग्री था, यह भी ठंडा होना है इसको, तो ठंडा देखिए हीट होने में ज्यादा टाइम लगता है लेकिन ठंडा होने में रिलेटिवली कम टाइम लगता है। तो यहां पर अगर हुआ तो ये 22 डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर चला जाएगा, सॉरी 22 क्या, यहां पर भी सेम वही 23 या 24 डिग्री के आसपास हुआ। तो यहां पर भी जो टेम्परेचर डिफरेंस आ रही है वो 3 से 4 डिग्री सेंटीग्रेड का टेम्परेचर आ जाता है। अगेन देखिए, ये जो डेटा डेटा हम लोगों ने बात किया है, इस डेटा के बेसिस पर बात किया है, यहां पर ये आपको पता होना चाहिए कि हीटिंग जो है वो ज्यादा होती है कूलिंग से, कूलिंग से रिलेटिवली कूलिंग, हीटिंग ज्यादा होगी, कूलिंग उतनी नहीं होगी, कम होगी। तो टेम्परेचर कॉन्ट्रास्ट हमें रिलेटिवली ज्यादा देखने को मिल जाएगा विंटर में। लेकिन again this was not expected, ये आपसे एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा है, ये प्योर फिजिक्स का हार्डकोर क्वेश्चन है, ये कोई geography नहीं है, this is hardcore physics का क्वेश्चन। तो यहां पर ये जो स्टेटमेंट पहली बोली जा रही है एक रॉन्ग स्टेटमेंट है, जबकि दूसरी वाली एक करेक्ट स्टेटमेंट है, और आपसे बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा है कि आप इस क्वेश्चन को सही करिए, ठीक है। तो और ये भी इनफैक्ट मैं आपको बता दे रहा हूं, जब तक आंसर नहीं आया था सबने इसको ए मार्क किया था, सबने ही लगभग ए मार्क किया था। जब आंसर upsc का आया है तब लोगों का दिमाग चला है, उससे पहले मेंटोस किसी ने नहीं खाया था। खैर, तो ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो upsc बताई है कि ये वाला आंसर नहीं, आंसर डी होगा, और आप लोग अब याद कर लीजिएगा। कई सारे आंसर ऐसे होते हैं जो upsc बताती है और उसके बाद से याद करना पड़ता है ताकि फ्यूचर में जब क्वेश्चन अगर रिपीट होए तो फिर सही आंसर आप मार्क करिए। जैसे नागसेन वाला क्वेश्चन है। खैर 65 नंबर क्वेश्चन पे आइए। In the seismograph P waves are recorded earlier than S wave. ये geography का बेसिक क्वेश्चन है सिस्मिक एक्टिविटी को लेकर के। एक होती है हमारे पास में जिसको बोलते हैं पी वेव, दूसरी होती है जो हमारे पास में एस वेव होती है। जो पी वेव होती है वो लॉन्गिट्यूडिनल होती है, और जो एस वेव होती है ये ट्रा-, मतलब ट्रांसवर्स होती है। ट्रांसवर्स जो होती है वो बेसिकली इस तरीके से मूव करती है, और जो लॉन्गिट्यूडिनल होती है वो बेसिकली इस तरीके से मूव करती है, मतलब हॉरिजॉन्टल होती है प्रोपेगेशन भी।
तो P wave recorder earlier, yes बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है कि ये फास्टर होती है as compare to S wave. Second statement है कि in P wave the individual particles vibrate to and fro in the direction of wave propagation. यहां पर यह बताया जा रहा है लॉन्गिट्यूडिनल जो हमारे पास में वेव होती है उनका nature, whereas S wave particle vibrate up and down at right angle, up and down at right angle. ये हो गया ट्रांसवर्स वेव की आपकी प्रॉपर्टी। तो दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट स्टेटमेंट है यहां पर, both the answers are correct answer, C option हो गया। 66, with reference to coal based thermal power plant in India consider the following statement. अब देखिए फिर से वही चीज आ गई, नन नन नन, कोई भी ऑप्शन यहां पर करेक्ट नहीं है क्योंकि सब एक्सट्रीम स्टेटमेंट है। अब ये थोड़ा सा समझ ही लेते हैं, यहां पर डिस्कशन कर रहे हैं तो अच्छे से समझ लेते हैं। Coal based thermal power plant in India है, इसमें से कोई भी सी वाटर यूज नहीं करते हैं, गलत बात। गुजरात में मुंद्रा जो अडानी साहब के द्वारा थर्मल पावर प्लांट चलाया जाता है वो सी वाटर के द्वारा यूज किया जाता है। इंडिया में कुल मिलाकर के 200 से ज्यादा थर्मल पावर प्लांट हैं जो कोल बेस्ड हैं, इसमें से 130 के आसपास प्राइवेटली ओन्ड है और बचे हुए जो हैं मतलब 80 वसी के आसपास पब्लिक है, मतलब गवर्नमेंट के हैं। ठीक है, इसमें बोला जा रहा है कि none of them is set up in water stress district, गलत है। नरोरा में बात करिए, नरोरा में है, नरोरा में जो है वाटर स्ट्रेस्ड कंडीशन है, बुलंदशहर, ठीक है, तो ये भी स्टेटमेंट रॉन्ग हो गई। और इसमें से कोई भी प्राइवेटली ओन्ड नहीं है, 130 प्राइवेटली ओन्ड है, तो तीनों ही स्टेटमेंट यहां पर रॉन्ग है। पता रहे ना रहे अलग केस है, नन नन नन, तीनों ही एक्सट्रीम स्टेटमेंट, कोई भी आंसर करेक्ट नहीं होगा इसमें। 67, Wolbachia method is sometimes talked about the reference to which one of the following. Pure factual question अगर आपको पता है then it is okay, otherwise याद कर लीजिए कि viral disease spread by mosquito, answer यहां पर ए है। Question number 68, consider the following activities. Spreading finely ground basalt rock on farm land extensively. सवाल क्या है? How many of the above activities are often considered and discussed for carbon capture and sequestration? Carbon capture किया जा रहा है, ठीक है। अगर मान लेते हैं कि फार्म लैंड पर जो हमारा बसाल्ट रॉक है, अगर इसको हम लोग स्प्रेड कर दें तो हमारा कार्बन कैप्चर होगा, सही बात है, ये करेक्ट स्टेटमेंट, जनरल स्टेटमेंट है, कोई यहां पर एक्सट्रीम वर्ड नहीं है। अगला, increasing the alkalinity of ocean by adding lime. अब जरा सोचिए, हमारे पास है ओशियन, चलो ठीक है, एटमॉस्फेयर में है CO2, इसी CO2 को हमें यहां पर ट्रैप करना है, तो ट्रैप कब होगा? CO2 का मतलब है कि यह कार्बोनिक एसिड बनाएगा, कार्बोनिक एसिड होती है एसिडिक, सही बात है, तो यानी जितना ज्यादा ओशियन बेसिक होगा, जितना ज्यादा एल्कलाइन होगा, उतना ज्यादा हम इस एसिडिटी को यहां पर मिला सकेंगे।
तो अब यहां पर इंक्रीजिंग द एल्कलिनिटी, ये तो स्टेटमेंट करेक्ट है। आगे ये भी बोला रहा है कि लाइम को ऐड करेंगे। लाइम का मतलब होता है calcium hydroxide C O H whole twice. यहां पर आपका बेस है ओ एच माइनस, और ये अल्टीमेटली जब ओशियन में मिलेगा तो इसकी बेसिसिटी यानी एल्कलिनिटी बढ़ जाएगी। तो ये लाइम ऐड करना भी करेक्ट है और ओशियन की एल्कलिनिटी भी बढ़ाना सही बात है। तो यानी ये स्टेटमेंट दो अलग-अलग स्टेटमेंट से मिल करके करेक्ट बन रहा है। तीसरा है capturing carbon dioxide release by various industries and pumping into abundant subterranean mine in the form of carbonate water. Yes, बिल्कुल, कार्बन डाइऑक्साइड जो एटमॉस्फेयर में उसी को तो ट्रैप करना है, ओशियन में हम लोगों ने इसी को तो ट्रैप किया है, चाहे वो बसाल्ट रॉक हो, यहां से भी तो हमने इसी को ट्रैप किया है। तो सारा ही स्टेटमेंट यहां पर करेक्ट स्टेटमेंट है। और वैसे भी अगर आप देखेंगे, खैर इसमें कोई ऐसा ट्रिक व्रिक नहीं लग रही है, यहां पर प्योर आपका कंसेप्ट यूज हो रहा है और बहुत ही बेसिक जनरल कंसेप्ट है जो स्कूल वगैरह में पढ़े होंगे। 69 एरियल मेटाजीनोमिक्स, जरा समझिए एरियल का मतलब क्या होता है? एरियल का मतलब होता है हवाई, ठीक है, एरियल सर्वे किया जाता है या एरियल व्यू लिया जाता है, तो कोई चीज है जो हवाई होना चाहिए, यानी एयर से रिलेटेड होना चाहिए। मेटा का मतलब होता है अगर कोई चीज मतलब, अ, सीक्वेंसिंग की जाती है तो मेटा के फॉर्मेट में हो जाती है। और यहां पर है जीनोमिक्स, यानी जीनोम से रिलेटेड, यानी डीएनए से रिलेटेड। अब जरा इन तीन शब्दों को खोजिए अपने किसी एक स्टेटमेंट में। कलेक्टिंग डीएनए मिल गया, सैंपल फ्रॉम एयर मिल गया, हैबिटाट एट वन गो होने दो, यहां पर ये दो चीज हमें मिल गई, कलेक्टिंग भी करना है यानी सीक्वेंसिंग भी करनी है, मेटा भी मिल गया। तो पहला स्टेटमेंट प्राइमा फेसी लग रहा है कि करेक्ट होना चाहिए। दूसरा अंडरस्टैंडिंग जेनेटिक मेकअप, जेनेटिक मिल गया, मेकअप एवियन, एवियन एवियन होता है, एरियल नहीं होता है, तो ये तो वैसे ही गलत हो गया। तीसरा है एयर, यहां पर भी एयर मिल गया, टू कलेक्ट मेटा मिल गया, ब्लड सैंपल मिल रहा है जबकि हमें चाहिए था डीएनए या फिर जीनोम, तो ये नहीं हुआ। सेंडिंग ड्रोन, चलो ठीक है, हो सकता है। Accessible area plant and animal sample from land surface and water body, ये गलत हो गया। तो ये स्टेटमेंट इस तरीके से आप यहां पर चूज कर सकते हैं कि कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट होगा। इसी तरीके से आपको एग्जाम में भी देखिए ब्रेक करना पड़ेगा। सत्तरवां सवाल, 70, माइक्रो सैटेलाइट डीएनए, ठीक है, is used in the case of which one of the following. Micro मतलब बहुत छोटा होना चाहिए, सैटेलाइट मतलब आसमान से ऊपर से कुछ देख रहा होगा, और डीएनए तो डीएनए होता है। चलिए देखते हैं। Studying the evolutionary relationship among various species of fauna होता होगा। Stimulating stem cell to transform into diverse functional tissue, ये तो नहीं होना चाहिए। अगर आप ऊपर से सैटेलाइट देख रहे हैं यानी कुछ ना कुछ केवल और केवल आप सर्वे टाइप की ही चीज कर रहे होंगे। और यहां पर स्टेम सेल के बारे में बात हो रही है, स्टेम सेल तो लैब रिलेटेड चीज है, लैब क्रिएटेड है, लैब में होती है, तो ये तो नहीं होना चाहिए। और वैसे भी यहां पर ट्रांसफॉर्म वगैरह करने के बारे में बात हो रही है।
C statement promoting clonal propagation of horticulture plant. अब देखिए यहां पर भी प्रोपेगेशन के बारे में बात हो रही है, प्रोपेगेट कहां करेंगे, लैब में ही कर पाएंगे, तो यह भी नहीं हो सकता है। Accessing the efficacy of drugs by conducting series of drug trial in population. फिर यहां पर देखिए ड्रग ट्रायल कराया जा रहा है तो कोई ना कोई फील्ड पे कराया जाएगा, लोगों में कराया जाएगा, पॉपुलेशन में कराया जाएगा। जबकि यहां पर क्या है, माइक्रो सैटेलाइट मतलब केवल और केवल सर्वे करना है। तो यहां पर सर्वे क्या करेंगे, सर्वे करेंगे स्टडीइंग द रिलेशनशिप, जो कि आप सर्वे के थ्रू निकाल सकते हैं। तो ये बन गया आपका आंसर, ये बन गया आंसर। ठीक है, इस तरीके के गेस वर्क देखिए आपको करने पड़ेंगे। ठीक है, और मोस्ट एक्यूरेट इसी तरीके से आप निकाल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 71 Economy का क्वेश्चन है। Consider the following statement with reference to India. According to MSME Enterprise Development Act, thumb rule कहता है कि अगर कोई एक्ट के बारे में बात हो रही है तो नॉर्मली वो करेक्ट होगा, लेकिन आगे बोला जा रहा है डेटा भी है कि medium enterprise are those with investment in plants and machinery 15 crore से 25 करोड़। अब देखिए एमएसएमई की डेफिनेशन आप लोगों को पता होना चाहिए। एमएसएमई जो इसमें मीडियम कैटेगरी होती है, इस मीडियम कैटेगरी में जो मशीन वगैरह का जो इन्वेस्टमेंट होता है वो अप टू 50 करोड़ होता है, और जो टर्नओवर होती है, टर्नओवर आपकी होती है 250 करोड़ तक की, तब हम बोलते हैं कि वो मीडियम कैटेगरी है। जबकि यहां पर क्या बोल रहा है, 15 से 25 करोड़ के बीच में होना चाहिए था, जबकि है कितना, 50 करोड़। तो वैसे ही स्टेटमेंट गलत हो गया। प्लस साथ में यहां पर डेटा भी दिया हुआ है, तो डेटा अगर है तो मान सकते हैं गलत है। अगला है कि all bank loan to MSME qualify under priority sector. Priority sector lending होती है, 40% दिया जाता है, यस, तो बिल्कुल सारे बैंक, यहां पर देखिए एक्सट्रीम वर्ड है वैसे ऑल करके, लेकिन ये स्टेटमेंट करेक्ट स्टेटमेंट है, तो यहां पर केवल और केवल 2 करेक्ट हुआ, आंसर बी हो जाएगा इसका। देखिए एक्सट्रीम वर्ड रहेंगे, upsc भी चीजों को रीड करती है कि कहां कौन सी मतलब जुगाड़ पानी निकाला जा रहा है, तो एक्सट्रीम वर्ड है, अगर आपको नॉलेज है, अगर आप पता है कि हाँ प्रायोरिटी सेक्टर है, तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, गो थ्रू विद इट, जाइए आगे। 72वां सवाल, ई रूपी आप लोगों ने सुना होगा, वही है कि central bank digital currency, consider the following statement. अब जरा स्टेटमेंट को बड़े ध्यान से समझना है। It is possible to make payment in a digital currency without using US dollar और SWIFT system. It is possible, हाँ ठीक है, पॉसिबिलिटी तो बताई जा रही है, बिल्कुल पॉसिबल करके रखेंगे, वैसे भी डिजिटल चीज है, डिजिटल चीज में तो कुछ भी पॉसिबल हो सकती है। A digital currency can be distributed with a condition programmed into it such as a time frame for spending it. बिल्कुल ये भी किया जा सकता है, it can be, ये भी एक पॉसिबिलिटी के बारे में बता रहा है कि हाँ बिल्कुल ये किया जा सकता है, यस बिल्कुल किया जा सकता है। तो दोनों ही स्टेटमेंट यहां पर करेक्ट स्टेटमेंट है, क्योंकि एक टाइम तो आप लगा ही सकते हैं, डिजिटल करेंसी में कहीं टाइम लिमिट नहीं लगती है क्या, डेडलाइन नहीं लगती है, लगती है।
73 question, consider the following, मतलब in the context of finance the term beta, beta का मतलब सीधे याद रखिएगा नंबर, फ्यूचर के लिए, आगे के लिए देखिए नंबर लिखा होगा। तो बीटा का मतलब क्या हो गया, द, बस चेक करिए नंबर कहां लिखा है। The process of simultaneous buying and selling of an asset from different platform, number नहीं है इसमें। And investment strategy of a portfolio manager to balance risk versus reward, यहां पर भी कोई नंबर नहीं लिखा है। Type of systematic risk that arise where perfect hedging is not possible, यहां पर भी नंबर नहीं है। अ न्यूमेरिक वैल्यू, नंबर मिल गया, चलो भाई आंसर आ गया। Question number 74, self help group SHG programme was originally initiated by SBI. SHG का नाम सुनकर के आपके दिमाग में क्या आता है? एसएचजी का नाम सुनकर के आपके दिमाग में आना चाहिए नाबार्ड, क्योंकि यही रीफाइनेंसिंग का काम करती है। तो कहीं पर भी माइक्रो क्रेडिट प्रोवाइड करने का काम एसबीआई नहीं कर रही है, ये कौन कर रहा है? ये कर रहा है नाबार्ड, और इस वजह से पहला स्टेटमेंट हो गया रॉन्ग। अगला स्टेटमेंट है कि in an SHG all member, extreme word है वैसे, of a group take responsibility for a loan that an individual member takes. गांव वगैरह में अगर आपने सुना होगा तो पैसा पूल किया जाता है, बेसिकली यही एसएचजी का काम होता है कि 10 लोग हैं, 10 लोग अल्टीमेटली सब लोग अपने अपने पास से मान लीजिए पचास पचास हजार रुपए दिए, पचास पचास हजार रुपए 10 लोगों ने दिए अगर, तो 5 लाख रुपए हो गए। अब किसी मेंबर को अगर जरूरत होगी तो 5 लाख रुपए का कुछ परसेंटेज ये लोन में दे देगा, तो जब लोन देगा तो रिस्पॉन्सिबिलिटी तो सबकी ही है, सारे member take the responsibility for a loan that an individual member take. जो इंडिविजुअल ले रहा है वही तो सारे भी ले रहे हैं, यही तो इनफैक्ट एसएचजी का मेन ऑब्जेक्टिव ही है। तो बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। आगे बोला रहा है आरआरबीज जो होते हैं, जो रीजनल रूरल बैंक होते हैं, नाबार्ड कभी डायरेक्ट फाइनेंस नहीं करती है, ये आरआरबीज के थ्रू ही करती है। तो RRBs and scheduled commercial bank support SHG बिल्कुल करते हैं, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के थ्रू करते हैं। तो यहां पर यह भी स्टेटमेंट हो गई करेक्ट स्टेटमेंट, यहां पर दो स्टेटमेंट आ गई है करेक्ट स्टेटमेंट। क्वेश्चन नंबर 75 क्या है? इंडिया का जो public health sector, pub, India's public health, public sector health care system largely focus on curative care with limited preventive, promotive and rehabilitative care. पढ़ करके लग रहा है कि हाँ ठीक है, जनरल स्टेटमेंट है, करेक्ट ही होना चाहिए, कोई भी इसमें ना तो एक्सट्रीम पार्ट है ना तो कोई इसमें मतलब कुछ भी पढ़ करके निगेटिव नहीं लग रहा है। आगे बोला जा रहा है अंडर इंडियाज डिसेंट्रलाइज्ड अप्रोच, अब हमारे पास तो डिसेंट्रलाइज्ड है, जैसे सबसे छोटे लेवल पर हमारे पास में जैसे पीएच, पीएचसीज होती है, प्राइमरी हेल्थ सेंटर, फिर हमारे पास सीएचसीज होती हैं जो कम्युनिटी हेल्थ सेंटर होती है, फिर डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल होते हैं, फिर इसी तरीके से और ऊपर आते हैं तो हमारे पास में मेडिकल कॉलेजेस होते हैं, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो under India's decentralised approach to health care delivery, states are primarily responsible for organising health services.
हेल्थ किसके अंडर में आती है? हेल्थ आती है आपकी स्टेट लिस्ट के अंडर में। बस यही आपसे सवाल यहां पर पूछा जा रहा है, तो ये भी करेक्ट स्टेटमेंट है। अब दोनों करेक्ट स्टेटमेंट है, सवाल उठता है कि आंसर ए या आंसर बी। तो यहां पर जो UPSC ने आंसर दिया है वो है बी, कि यहां पर दोनों करेक्ट तो हैं लेकिन एक्सप्लेनेशन नहीं है। और एक्सप्लेनेशन क्यों नहीं है, I think ये अधिक से अधिक यही हो सकता है कि यहां पर बेसिकली लिस्ट सिस्टम के बारे में बात हो रही है, जबकि यहां पर इंडिया के फोकस के बारे में बात हो रही है। अब देखिए इस पर कुछ अगेन दवा नहीं है इसका कुछ भी, UPSC ने जो, जो आंसर बोला है वो आपको मानना पड़ेगा और मोस्ट प्रोबेबली आपने ये गलत भी करके आए होंगे, इसमें कुछ if and but नहीं है। सवाल नंबर 76, 76 नंबर का जरा क्वेश्चन है, अगेन यहां पर असर्शन रीजन स्टेटमेंट वाले हैं। स्टेटमेंट नंबर 1 बोलता है according to United Nations World Water Development Report 2022 India extract more than a quarter of world's ground water withdrawal each year. यानी 1/4 भाग जो है पानी इंडिया निकाल रहा है, ये यूएन की रिपोर्ट बोल रही है। चलिए ठीक है, होता होगा, हालांकि यहां पर डेटा लिखा गया है और हम लोगों ने बात किया है कि डेटा वाली जो चीज होती है वो नॉर्मली रॉन्ग होती है, मान के चलते हैं। स्टेटमेंट नंबर 2 ये बोलता है कि India needs to extract more than a quarter of world's ground water each year. जितना यहां पर स्टेटमेंट बोला गया है यूएन रिपोर्ट के हिसाब से, क्या इतनी बातें यहां तक एक तरीके से एज इट इज रिपीट हो रही हैं? तो ये हमारा एक रिपीटेड पार्ट बन गया, और अगर रिपीटेड है तो भले यहां पर डेटा दिया गया है लेकिन this must be correct statement, नहीं तो दूसरा स्टेटमेंट तो रॉन्ग हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? इस स्टेटमेंट को ही बेस बना करके स्टेटमेंट नंबर 2 की आधी बातें बनाई गई हैं। तो पहला वाला स्टेटमेंट चूंकि बेस बना है इसलिए बेस स्टेटमेंट तो करेक्ट होगा ही होगा। अब यहां पर आगे जरूर बोला जा रहा है कि इस 1/4 भाग पानी निकालेंगे अगर हम, तो इससे इंडिया का जो ड्रिंकिंग वाटर और सैनिटेशन वाली चीज है ये फुलफिल हो जाएगी। तो पहली बात बोल रहा है कि यहां पर ड्रिंकिंग वाटर और सैनिटेशन ये हम लोग दूर कर सकेंगे, और ये 18% ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन को हम लोग टेरिटरी में दे रहे हैं। दूसरा बात बोला गया 18%, और नियर अबाउट ये होता भी है, 18% के आसपास हमारी पॉपुलेशन भी है। लेकिन दिक्कत ये है कि क्या सारा का सारा पानी केवल पानी पीने, ड्रिंकिंग वाटर और सैनिटेशन में ही जाएगा क्या? हमारे पास इंडस्ट्रीज हैं, हमारे पास पावर प्लांट्स हैं, हमारे पास 10 और भी चीजें हैं जहां पर पानी की जरूरत पड़ती है। सो केवल और केवल ड्रिंकिंग वाटर और सैनिटेशन में अगर पानी चला जाएगा तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट बन जाएगी। तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो गई, यानी कि यहां पर जो आंसर है वो सी स्टेटमेंट हो जाएगा, पहला वाला करेक्ट, दूसरा वाला इनकरेक्ट।
देखिए फिर वही चीज है, यहां पर आपको थोड़ा सा गेस वर्क करना है, जिसको हम लोग इंटेलिजेंट गेसिंग बोलते हैं, कि पहला स्टेटमेंट को ही बेस बनाया गया है और इसी बेस के बेसिस पर स्टेटमेंट नंबर 2 में चीजें और ऐड की गई हैं, जैसे यही ड्रिंकिंग वाटर एंड सैनिटेशन। तो जो ड्रिंकिंग वाटर सैनिटेशन है ये वाला पार्ट रॉन्ग हो गया, लेकिन 18% वाली जो चीज है ये करेक्ट है और अल्टीमेटली स्टेटमेंट तो रॉन्ग हो ही गया। Question number 77, according to constitution of India, चलो central government has a duty to protect a state from internal disturbances. Article number 355 में क्या यही बातें बोली गई हैं? तो यस, पहला स्टेटमेंट करेक्ट होगा। दूसरा स्टेटमेंट है कि constitution of India exempt the state from providing legal counsel to a person being held for preventive detention. यहां पर है आर्टिकल नंबर 22। आर्टिकल नंबर 22 सब क्लॉज 4 में अगर आप पढ़ेंगे तो यहां पर बोला गया है चाहे प्रिवेंटिव डिटेंशन हो या प्यूनिटिव डिटेंशन हो, 24 घंटे के भीतर भीतर में पहली बात आपको मजिस्ट्रेट के पास ले जाना पड़ेगा। दूसरी बात कि सभी को एक लीगल काउंसिल प्रोवाइड करना है। तो ये एग्जेम्प्ट वाली जो चीज है, this is wrong statement. State has to provide, state को प्रोवाइड करना पड़ेगा। तीसरा स्टेटमेंट है कि according to prevention of terrorism act यानी पोटा, यहां पर बोला जा रहा है कि confession of the accused before the police can not be used as evidence. अब पोटा को देखिए हटाया जा चुका है, लेकिन इसमें मेन बात यही थी कि अगर एसपी लेवल का बंदा है, सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस लेवल का बंदा है, तो उसके द्वारा लिए गए जो भी एविडेंसेस हुआ करते थे, इसको it can be used as evidence in the court, इसको कोर्ट में एविडेंस के तौर पर यूज किया जा सकता था। तो ये भी एक रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाएगी। तो इसका आंसर क्या होगा? तो कायदे से अगर आप देखिए तो एक ही स्टेटमेंट यहां पर करेक्ट बन रही है, लेकिन यूपीएससी ने इसका आंसर दिया है 2। अब 2 है, इसका मतलब है कि ये जो सेकंड वाली स्टेटमेंट है ये करेक्ट स्टेटमेंट है। अब जरा इस सेकंड वाले स्टेटमेंट को आंसर आने के बाद से जरा पढ़ने की कोशिश करते हैं। ये तो वो हम लोगों ने डिस्कशन किया जो बिफोर आंसर की है, आफ्टर आंसर की जरा देखिए। Constitution of India exempt the state. अब यहां पर स्टेट का मतलब राज्य से रिलेटेड है, क्योंकि यहां पर हिंदी वर्जन जरा पढ़िएगा, राज्यों को। अब यहां पर जो इसका मेन फोकस एरिया है वो है कि राज्य को नहीं पार्लियामेंट को दिया गया है। This is actually parliament. लेकिन अगेन फिर बता रहा हूं मैं आपको, दिमाग नहीं लगेगा एग्जाम में।
ये तो केवल और केवल एग्जाम अगर मान लेते हैं सेम क्वेश्चन अगर रिपीट होता है, जो कि हो जाता है कई बार, तो आप आंसर लगाएंगे, उसके लिए यहां पर बात की जा रही है। लेकिन अगर आप एग्जाम हॉल में हैं तो इसमें कोई डाउट नहीं है कि एक ही मार्क करके आप आएंगे, क्योंकि यहां पर दिमाग चल रहा है स्टेट मतलब एग्जीक्यूटिव से रिलेटेड, और इतना कोई मतलब ये एक कॉन्फिडेंट मतलब बात है कि स्टेट का मतलब एग्जीक्यूटिव है, और इसके लिए आप हिंदी वर्जन में नहीं जाएंगे कि यहां पर हिंदी में पढ़ लेते हैं कि राज्य लिखा है या फिर, अ, यूनियन लिखा हुआ है। तो फ्यूचर के लिए याद रखना है कि यहां पर जो क्वेश्चन अगर रिपीट होता है तो उसके लिए आंसर हो जाएगा आपका 2। अगला question, question number 78, which one of the following country have been suffering from decade of civil strife and food shortage and was in news in the recent past for its very severe famine. अब देखिए ये आंसर है सोमालिया। आईआर की जो PT 365 थी उसमें भी ये हमारा मतलब कवर किया गया था, तो आप PT 365 को जरूर से कवर करिएगा। अगला सवाल है, in India biodiversity management committee are key to realisation of objectives of Nagoya protocol. ये एक्चुअल में बात की जा रही है कन्वेंशन टू बायोडाइवर्सिटी सीबीडी के बारे में, और नगोया प्रोटोकॉल वाली जो चीज है बिल्कुल सही बात है कि जो बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट कमेटी है ये ऑब्जेक्टिव्स ऑफ नगोया प्रोटोकॉल को रियलाइज करा ही रही है, तो करेक्ट स्टेटमेंट है। अगला स्टेटमेंट है कि biodiversity management committee have important functions in determining access and benefit sharing. This is the keyword, access and benefit sharing, including the power to levy collection fees on the access to biological resource within its jurisdiction. हर तरीके से इस स्टेटमेंट को करेक्ट बनाने की कोशिश की गई है। अगर यहां पर फी कलेक्शन के बारे में बात की जा रही है तो आगे इसी के बताया जा रहा है कि आखिर में पावर कितनी है, ज्यूरिसडिक्शन पावर, तो ये भी करेक्ट स्टेटमेंट है, ये भी करेक्ट स्टेटमेंट है। Both the statements are correct statement here and answer would be C. Next part of the question is question number 80. Consider the following statement in respect to election to the President of India. President of India के इलेक्शन के बारे में यहां पर बात की जा रही है। ये ध्यान रखना है, वही एक फॉर्मूला होता है, उस फॉर्मूला की ही जरूरत यहां पर पड़ेगी, और ये फॉर्मूला आई थिंक 2022 वाले पेपर में भी आपसे पूछा गया था। सवाल क्या है? Statement number 1, the member nominated to either house of parliament और legislative assembly of state are eligible. गलत हो गया, दे आर नॉट एलिजिबल। ये लोग केवल और केवल जब रिमूवल होता है, इंपीचमेंट होती है, तभी यूज होते हैं। स्टेटमेंट नंबर 2, स्टेटमेंट नंबर 2 कहता है कि higher the number of elective assembly seat, higher is the value of vote of each MLA of that state. ये स्टेटमेंट भी एक रॉन्ग स्टेटमेंट है।
दोनों वैल्यूज बराबर होंगी। स्टेटमेंट नंबर 3 स्टेटमेंट नंबर 2 का ही एग्जाम्पल है। The value of vote of each MLA of Madhya Pradesh, जो कि एक ज्यादा नंबर ऑफ सीट है, is greater than that of Kerala. तो अगर दो गलत है तो तीन भी गलत हो गया। चौथा जरा देखिए, value of vote of each MLA of Puducherry is higher than that of, अच्छा यहां पर हर एक एमएलए के बारे में यहां पर बात हो रही है, value of vote of each MLA of Puducherry is higher than that of Arunachal Pradesh. अब ये जो रीजनिंग दी जा रही है इसके आगे है कि because the ratio of total population to total number of elective seat in Puducherry is greater as compare to Arunachal Pradesh. यहां पर जो आंसर दिया जा रहा है उसकी रीजनिंग इंटायरली डिफरेंट दी जा रही है as compare to 2 and 3, and this one is correct statement. यहां पर चौथा वाला जो स्टेटमेंट है वही सिर्फ और सिर्फ करेक्ट है, यानी आंसर हो जाएगा सिर्फ और सिर्फ 1 ओनली। फॉर्मूला बेस्ड है और ये लक्ष्मीकांत की बेसिक, अ, मतलब अंडरस्टैंडिंग पर बेस्ड है ना। तो क्वेश्चन नंबर 81, अब यहां पर है सवाल इतिहास का, जो आपको पता रहेगा, फैक्चुअल बेस्ड है, अगर आपको पता है तब ठीक है, नहीं पता है तो फिर कुछ नहीं कर सकते हैं। With reference to Indian history, Alexander Rea, Longhurst, Robert Sewell and James Burgess and Walter Elliot किससे एसोसिएटेड हैं? अब देखिए इसमें मुझे तो खाली यही पता था, वॉल्टर एलियट के बारे में पता था, इन्होंने हालांकि मतलब न्यूज़पेपर वगैरह लिखा हुआ है, तो यहां से आप अगर बी मार्क करते तो गलत हो जाता, क्योंकि आंसर इसका है आर्कियोलॉजिकल एक्सकवेशंस। और ये बिल्कुल आप ना तो गेस कर सकते हैं ना तो कुछ कर सकते हैं, प्योर फैक्ट बेस है। अगर आपको पता है तभी केवल मार्क कर सकते हैं, नहीं तो इस तरीके के क्वेश्चन को स्किप करना ही बेहतर ऑप्शन होती है। आगे है, consider the following statement of the pair. Besnagar, Besnagar ये गुप्ता टाइम पीरियड की बात है, चंद्रगुप्त के टाइम की है, चंद्रगुप्त वन। बेसनगर में, सॉरी गुप्त पीरियड की नहीं, ये बेसिकली शुंग डायनेस्टी की है, पुष्यमित्र शुंग के टाइम पीरियड का है। और यहां पर यह दिखाया गया था कि जो बेसनगर है यहां पर है गरुड़ स्तंभ, दिस इज गरुड़ स्तंभ, और इस गरुड़ स्तंभ से हमें विष्णु के बारे में पता चलता है कि ये वैष्णवाइट्स थे बजाय कि शैवाइट केव श्राइन। ये हो गया रॉन्ग। बेसनगर ये मध्य प्रदेश में है, एमपी में है, विदिशा के पास में पड़ता है, और यहां पर गरुड़ स्तंभ दिया गया था। ये बेसिकली जब शुंग वंश और शक थे, इन दोनों के बीच में जब फाइट चल रही थी तो उस समय की कहानी है। हिस्ट्री के अगेन एंशिएंट हिस्ट्री की जो हम लोगों ने सीरीज डिस्कस की हुई है, ये सब चीजें बहुत ही डिटेल में डिस्कस की गई हैं और बहुत आराम से आपको समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट है भज। ये भज जो है ये पुणे के पास में महाराष्ट्र में, अ, केव्स हैं जो कि बुद्धिस्ट केव हैं, और ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट हो गया। सित्तानवसल ये जैन केव है, ये भी बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। सित्तानवसल जो है वो आपकी जैन केव है। तो यहां पर दो स्टेटमेंट करेक्ट हैं, तो टू करेक्ट स्टेटमेंट्स हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 83 देखिए, 83 नंबर सवाल है कि 7 अगस्त को नेशनल हैंडलूम डे मनाया जाता है। अगर आपको पता है तो ठीक है, नहीं पता है तो नहीं कुछ कर सकते।
It is in 1905 that Swadeshi movement was launched on the same day. अब देखिए स्वदेशी मूवमेंट में अपना कपड़ा बनाया गया था और इसीलिए नाम रख दिया गया था नेशनल हैंडलूम डे उसी दिन को। तो ये दोनों ही करेक्ट स्टेटमेंट है और दोनों एक दूसरे के एक्सप्लेनेशन भी हैं। So this is explanation also. लेकिन फिर वही बात है कि ये पहला वाला पता रहेगा 7 अगस्त वाली कहानी, तब आप कर सकते हैं, नहीं तो फिर जो है स्किप करना चाहिए। 84 number question, consider the following statement in respect of the national flag of India according to flag code of India. अब देखिए स्टेटमेंट नंबर 2 पढ़िए, ratio of length to the height width of the flag is three is to two. ये तो करेक्ट है, ये आपने पढ़ भी रखा होगा, ये करेक्ट है। लेकिन अगर करेक्ट है तो ये सी वाला ऑप्शन तो, अ, हटा दीजिए, ठीक है। अब यहां पर 600 गुणे 400 नैनो मिलीमीटर वाला है कि नहीं है, ये अगेन आपको पता होगा नहीं होगा वाला केस है। इस तरीके के क्वेश्चन को या तो आप स्किप करिए फिर, क्योंकि देखिए ये वाला स्टेटमेंट दिया गया है रॉन्ग। या दूसरा एक बात है कि डेटा लिखा गया है तो डेटा वाले क्वेश्चन नॉर्मली रॉन्ग होते हैं, ये हम लोगों ने अपना थंब रूल भी बना करके रखा है। अगर आप अटेम्प्ट लेना चाहते हैं तो ठीक है, यहां पर आंसर हो जाएगा आपका डी, और अगर नहीं लेना चाहते हैं तो बस फ्यूचर के लिए ध्यान रखना है कि हम अगर आता है क्वेश्चन तो ये कर सकते हैं। लेकिन फिर वही बात है, डेटा वाले अगर क्वेश्चन है तो फिर वो रॉन्ग होगा, ध्यान रखना है डेटा रॉन्ग होती है। क्वेश्चन नंबर 85 देखिए, consider the following statement in respect of the constitution day. Constitution day वही आपका जो 26 नवंबर का होता है, संविधान दिवस जिसको बोला जाता है, संविधान उस दिन इनैक्ट, मतलब कि इनैक्ट किया गया था, प्रियम्बल में लिखा हुआ है। The constitution day is celebrated on 26 November every year to promote constitutional values among citizens. बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है। 26 नवंबर 1949 को the constituent assembly of India set up a drafting committee under the chairmanship of doctor Bhimrao Ambedkar to prepare a draft constitution of India. ये गलत स्टेटमेंट है, बल्कि इस दिन तो तैयार हो गया था। तो ये हमारा पहला स्टेटमेंट करेक्ट है, दूसरा स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो आंसर हो जाएगा आपका यहां पर सी स्टेटमेंट। 86 नंबर का सवाल देखिए, Switzerland is one of the leading exporter of gold in terms of value. One of the leading, यानी कि यहां पर ना तो बोला जा रहा है कि ये लार्जेस्ट है, ना तो ये बोला जा रहा है कि ये टॉप है, कुछ भी नहीं, ये बस बोला है कि वन ऑफ द लीडिंग है। चलो ठीक है, जनरल स्टेटमेंट है। दूसरा है कि Switzerland has the second largest gold reserve in the world. Second largest बोल रहा है, एकदम एग्जैक्ट ले रहा है। और आपने गोल्ड के बारे में पढ़ रखा होगा, लेकिन स्विट्जरलैंड का नाम कहीं से नहीं आया होगा। या तो आपने अफ्रीका का नाम पढ़ रखा होगा या आपने यूएसए पढ़ रखा होगा, अब लेकिन स्विट्जरलैंड नहीं पढ़ा होगा। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग स्टेटमेंट है एक्चुअल में। तो यहां पर पहला हो जाएगा जो करेक्ट स्टेटमेंट है, दूसरा वाला स्टेटमेंट अपने आप में एक रॉन्ग स्टेटमेंट है, तो ये आपका सी हो जाएगा इसका answer. Now coming to question number 87, recently USA and EU have launched the trade and technology council. होगा भाई, होगा, हो सकता है होगा।
USA and EU claim that though this they are trying to bring technological progress and physical productivity under their control. अब जरा देखिएगा, पहला जितना पार्ट बोला है क्या वही सारा पार्ट इतने पार्ट में यहां पर कॉपी हुआ है कि USA and EU claim that through this, मतलब फिर से ऊपर वाले स्टेटमेंट को बेस बनाया गया है, दूसरे वाले स्टेटमेंट को यहां पर किया जा रहा है। तो पहला वाला स्टेटमेंट करेक्ट ही होना चाहिए क्योंकि ये तो बेस बन रहा है। अब सेकंड स्टेटमेंट पे बोला आ रहा है कि through this they are trying to bring technological progress and physical productivity under their control. अपने कंट्रोल में लेकर के आएंगे। अब ये बताइए, टेक्निकल प्रोग्रेस चल रही है हर कंट्री की, तो ईयू और यूएस वाले अपने कंट्रोल में लेकर के आएंगे, और अगर अपने कंट्रोल में लेकर के आएंगे तो डब्ल्यूटीओ चुपचाप बैठ करके यहां पर देखता रहेगा। This is very like dominating condition दिख रही है। और ईयू वाले अगर इस टेक्नोलॉजिकल प्रोग्रेस को अपने कंट्रोल में लेके देखेंगे तो चाइना क्या मूक दर्शक बना रहेगा? ये स्टेटमेंट यहां पर रॉन्ग हो गई। तो ये स्टेटमेंट यहां पर जो आगे बोला रहा है their control, ये गलत है, ये गलत है। यहां से आपने गलत एक्चुअली पिक किया कि ये गलत स्टेटमेंट हो गई, तो ये आंसर हो जाएगा आपका C statement. This is the correct answer C. 88 number का सवाल, India account for 3.2% of export of good. Data दिया गया है, थंब रूल बोलता है कि डेटा गलत होता है, और ये बात सही भी है। 1.8% के आसपास ग्लोबल ट्रेड इंडिया मतलब, अ, एक्सपोर्ट करता है गुड्स का, और नियरली 4% के आसपास सर्विसेज में करता है। ठीक है, इकोनॉमिक सर्वे की फाइंडिंग थी। अब पहला स्टेटमेंट हो गया रॉन्ग, दूसरा ऑटोमेटिकली करेक्ट हो गया, तो यहां पर आप बोल सकते हैं कि आंसर यहां पर डी हो गया। ठीक है, आगे इनफैक्ट देख लीजिए, many local companies and some foreign companies operating in India have taken advantage of India's production linked incentive scheme. ठीक है, नॉर्मल सी बात है। Question number 89, stability and growth pact of European Union is a treaty. कुछ होगा, मुझे नहीं पता है कि ये स्टेबिलिटी एंड ग्रोथ पैक्ट क्या है, लेकिन एक बात समझ में आ रही है स्टेबिलिटी से कि अगर यूरोपियन यूनियन जो कि 27 कंट्रीज का एक ग्रुप है, ये सब आपस में, चूंकि इन लोगों ने क्या किया, अपनी Economy को आपस में मिक्स करके रखा हुआ है। Economy के इनफैक्ट Economy ईयू का मतलब क्या होता है कि economic policies would be same for all the nations. और अगर किसी की स्टेबिलिटी नहीं आ रही है, यानी अगर किसी का फिस्कल डेफिसिट बहुत ज्यादा हो रहा है या फिर किसी की कोई बजटरी प्रॉब्लम आ रही है, तो उसमें स्टेबिलिटी बनाने के लिए कुछ ना कुछ ये लोग कानून बना करके लेकर के आएंगे। ये केवल और केवल यही जो 27 कंट्रीज है। तो अब यहां पर जरा देखिएगा, it limits the level of budgetary deficit of the countries of European Union. क्या यही बातें हैं कि ग्रोथ और स्टेबिलिटी के लिए यूरोपियन यूनियन एक तरीके की पॉलिसी लेकर के आएगा? तो पहला स्टेटमेंट हो गया करेक्ट स्टेटमेंट। दूसरा है कि it makes the countries of the European Union to share their infrastructure facility. अब ये बताइए इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी को शेयर कैसे करेगा?
ठीक है, कैसे करेगा, ये एक रॉन्ग स्टेटमेंट है। और तीसरा है कि it enables the countries of European Union to share their technology, ये बहुत ही जनरल सी बात है। हालांकि ये भी गलत है कि यहां पर स्टेबिलिटी और ग्रोथ पैक्ट के अंतर्गत ये नहीं किया गया है। तो ये देखिए, पहला वाला चीज तो चलिए ठीक है, गेस करना चाहे गेस कर सकते हैं, लेकिन बाकी के जो दो स्टेटमेंट है ये गेस आप नहीं कर सकते हैं। तो या तो आपको ये नॉलेज बेस्ड, मतलब या तो आपको ये पता होना चाहिए था और नहीं पता होना चाहिए था तो आप स्किप कर सकते हैं, या फिर अपना जो थंब रूल है कि आप ओनली टू मार्क कर सकते हैं। हालांकि यहां पर ओनली टू वाली केस गलत हो जाएगी क्योंकि यहां पर सिर्फ और सिर्फ करेक्ट स्टेटमेंट ओनली वन है। बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके के क्वेश्चन जहां पर आपको लग रहा है कि नहीं कुछ बैठ नहीं रहा है तो आप स्किप भी कर सकते हैं। देखिए, एक किसी ने पूछा था कि 100 क्वेश्चन में सेफ अटेम्प्ट कितना होता है। 100 में अगर आप 92, 94 तक कर रहे हैं, ये सेफ अटेम्प्ट माना जाता है। सेफ अटेम्प्ट का मतलब है, देखिए इसमें गलतियां भी होंगी और इसमें सही भी होगा, लेकिन जो आपके पास में 6 से 8 क्वेश्चन होते हैं इनको आपको स्किप ही करना होता है क्योंकि इसमें इतिहास के फैक्चुअल क्वेश्चन होते हैं और इस तरीके के सवाल होते हैं जो अटेम्प्ट करने लायक नहीं होते हैं। अगर इस बानवे चौरानवे क्वेश्चन में से अगर आपने 30 क्वेश्चन गलत किया तो बचे हुए आपके 64 सही हुए, यहां से आपका 10 निगेटिव गया और आपके 54 करेक्ट हो गए, 108 नंबर आपके बन गए। और कट ऑफ तो खैर काफी कम है, कट ऑफ के बारे में छोड़ दीजिए। इनफैक्ट अगर आप यहां पर 39-40 क्वेश्चन भी गलत करके आते हैं तो आपकी यहां पर गई 13 नंबर, 13 क्वेश्चन और गया, आप आ जाएंगे 50 पे, यानी फिर भी आपका सेफ स्कोर है। तो आप अगर ज्यादा अटेम्प्ट करेंगे तो आपके पास ऑप्शन है ज्यादा रॉन्ग करने का, 40 सवाल के आसपास आप गलत कर सकते हैं, ठीक है। और ये सब कैसे आप कैलकुलेट करेंगे, ये सब आप कैलकुलेट करेंगे जब आप अपना मॉक टेस्ट दे रहे होंगे। तो मॉक टेस्ट के दौरान में आप अपना कैलकुलेशन देखिए कि आपके कितने गलत हो रहे हैं। जैसे नॉर्मली 25-26 क्वेश्चन गलत होते ही होते हैं, एक्यूरेसी इतनी बढ़िया नहीं होती है कि आप 25-26 क्वेश्चन से कम गलत करें, लेकिन फिर वही है कि upsc में थोड़ा सा सवाल अलग टाइप के होते हैं तो गलत होने के चांसेस ज्यादा होते हैं, तो आप अपना अटेम्प्ट बढ़ा सकते हैं। लेकिन इट ऑल डिपेंड्स, आप मॉक टेस्ट करिए, आपको पता लगेगा कि आपकी क्या मतलब खासियत है, कि आप सही ज्यादा करते हैं या आप गलत ज्यादा करते हैं, तो किस तरीके से क्या करते हैं वो आपके हाथ में होता है। सवाल नंबर 90, रिसेंटली ऑल द कंट्री, फिर वही एक्सट्रीम स्टेटमेंट, दिमाग की बत्ती जलाने वाली पड़ेगी। सारी कंट्री यूएन की have adopted the first ever compact of international migration, the global compact for safe and orderly and regular migration. अब जरा ये बताइए कि बहुत सारी कंट्रीज ऐसी हैं जो माइग्रेशन अगर नहीं करेंगे तो उनकी Economy ही नहीं चलने वाली है।
जैसे इनफैक्ट साउथ अमेरिका की कंट्रीज को देखिए या सेंट्रल अमेरिका की कंट्री को देखिए, अगर ये लोग माइग्रेट ना करें, इनफैक्ट बाकी छोड़िए नेपाल को देखिए, अगर ये लोग माइग्रेट ना करें तो इनकी Economy ही खत्म हो जाएगी। तो क्या ऐसी पॉसिबिलिटीज हैं कि यूएन की सारी कंट्री मिलकर के आए और ये कहें कि हाँ ठीक है, हमारे पास में global compact for safe orderly and regular migration होना चाहिए? ऑब्वियसली नहीं। पहली बात तो सारी कंट्री इस चीज को लेकर के कभी हामी भरेंगी ही नहीं, और अगर हामी भरी होती तो न्यूज में ये बहुत तगड़े लेवल पे दिखाया जा रहा होता। तो ये स्टेटमेंट हो गया रॉन्ग स्टेटमेंट। दूसरा, अच्छा एक दूसरी चीज, अगर माइग्रेशन को लेकर के सभी कंट्री होती तो जो रिसीवर कंट्री है, जो रिसीव कर रही है, वो लोग मतलब सवाल उठाते, जैसे जर्मनी हो गया, यूरोपियन कंट्रीज जितनी हो गई, यूएसए हो गया, तो ये लोग जरूर सवाल उठाएंगे कि यार सारे लोग अगर मेरे यहां पर आ जाओगे तो रिसोर्स का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे हम करेंगे। तो ये एक यहां पर पॉइंट हो जाएगा। तो इस वजह से ये गलत स्टेटमेंट है, बहुत ही मतलब, अ, आसानी से आप इस चीज को समझ सकते हैं। Second, the objectives and commitment stated in the GCM are binding. फिर देखिए, बाइंडिंग होनी बहुत बड़ी बात होती है, इतना आसानी से चीजें बाइंडिंग नहीं हो जाती हैं। ये भी एक रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। जो जीसीएम है, इट एड्रेसेस इंटरनल माइग्रेशन और इंटरनली डिस्प्लेस्ड पीपल। अब इंटरनल माइग्रेशन कई तरीके के कारण होता है। Environmental होता है तो चलो ठीक है, ये बात समझ में आ रही है, इसके लिए आप काम करेंगे, लेकिन जो सोशल होता है उसके लिए आप क्या करेंगे? लोग पढ़ाई करने के लिए जा रहे हैं, लोगों की शादियां हो जा रही हैं, इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है। तो ये एड्रेस इंटरनल को नहीं करेगा, एक्सटर्नल को कर सकता जरूर है। तो ये भी एक स्टेटमेंट रॉन्ग स्टेटमेंट होनी चाहिए, यहां पर सारा ही गलत स्टेटमेंट है। और अगेन मुझे नहीं पता था ये स्टेटमेंट मतलब ये कौन सी मीटिंग में ये क्या हुई है, लेकिन विद द लॉजिक केवल और केवल आप यहां पर आंसर निकाल रहे हैं। अगला सवाल है 91, होमगार्ड को लेकर के। होमगार्ड जो होती है वो स्टेट लिस्ट के अंतर्गत आती है, ये आपको पता होना चाहिए। Home guards are raised under the home guard act and rule of central government. Act वाली चीज हमेशा सही होती है, हमारा थंब रूल है, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में नहीं होता है, ये स्टेट गवर्नमेंट के अंडर में होता है, इसीलिए रॉन्ग स्टेटमेंट है। दूसरी स्टेटमेंट है कि the role of home guard in is to serve as auxiliary force to the police in maintenance of internal security. सही बात है। To prevent infiltration on the international border coastal areas, the border wing home guard battalion have been raised in some state. General statement है, बिल्कुल सही है। तो यहां पर दो स्टेटमेंट यहां पर करेक्ट होंगी, बाकी पहली वाली तो रॉन्ग है। 92 नंबर का सवाल देखिए, consider the following pair. Unauthorised wearing of police और मिलिट्री यूनिफॉर्म। अगर यूनिफॉर्म को आपने गलत तरीके से पहना है तो वो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के अंतर्गत आएगा।
Knowingly misleading or otherwise interfering with a police officer or military officer when engaged in their duty. आप किसी भी पुलिस वाले के साथ में अगर मतलब लफड़ा कर रहे हो तो वो किसके अंतर्गत आएगा? क्या वो एविडेंस एक्ट के अंतर्गत आएगा? नहीं। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के अंतर्गत ये वाला आएगा क्या? नहीं। ऑफिशियल सीक्रेट मतलब कुछ सीक्रेट्स हैं। अब वर्दी आपने पहनी है, गलत तरीके से पहनी है, सीक्रेट थोड़ी ना है। सीक्रेट होता है रॉ एजेंट कहां गया है हमारा, क्या हुआ है, किसकी मर्डर प्लान की गई है, किसका मतलब असासिनेशन करना है। Celebrating gun fire which can endanger the person safely. अब ये देखिए गन पावर है, आर्म्स एक्ट है, ये सही होना चाहिए। तो ये आंसर केवल और केवल यहां पर वन करेक्ट आया। समझ में आया क्या चीज है? तो थोड़ा सा पढ़ करके दिमाग चलाना है। हिंदी वाले वर्जन को ही पढ़ सकते हैं। अनधिकृत रूप से पुलिस की वर्दी को पहनना, किसी पुलिस अधिकारी के ड्यूटी के तैनात होने के दौरान जानबूझ से उसे गुमराह करना। ठीक है, बात समझ में आ रही होगी। थोड़ा सा ये लॉजिक ही है देखिए, और ये आपको सीखना पड़ेगा। सवाल नंबर 93, नॉर्थ किवू एंड इतूरी, ये जो जगह है ये कहां पर है, मतलब किस रीजन से न्यूज में उसके बारे में बोला गया है। नगरनो कराबाख रीजन हो गया और खेरसन और जपोरिजा हो गया। अब जरा देखिए, मुझे नहीं पता पहला वाला क्या है, पहली बार नाम सुना था मैंने भी, लेकिन नगरनो कराबाख ये मुझे पता है कि ये अर्मीनिया और अजरबैजान के बीच का डिस्प्यूटेड एरिया है। तो ये वाला स्टेटमेंट जाना चाहिए ऊपर, यानी कि पहला वाला भी गलत हो गया, दूसरा वाला भी गलत हो गया। ठीक है, तीसरा है खेरसोन एंड ज़ैपोरिजा। जब यूक्रेन वॉर हुई थी तो इस दौरान में रशिया ने ज़ैपोरिजा का जो न्यूक्लियर पावर प्लांट था उसको तबाह कर दिया था। यानी कि ये जो ज़ैपोरिजा होना चाहिए वो यूक्रेन में होना चाहिए, जबकि यहां पर लिखा हुआ है इजराइल और लेबनान के बीच का एरिया, ये भी हो गया रॉन्ग स्टेटमेंट, ये हो गया यहां पर कुछ भी करेक्ट नहीं है। तो जब भी न्यूज देखिए, न्यूज को फॉलो करिए, then you should keep in mind कि आखिर में चीज है क्या, या मतलब जो बातें चल रही हैं वो कहाँ की बातें चल रही हैं। तो ये आप लोग जरूर देखिए। मतलब न्यूज को पढ़ते समय दिमाग में देखिए, एक होता है न्यूज को रट्टा मारना, हमें रट्टा नहीं मारना होता है, हमें न्यूज को दिमाग में रखना होता है कि क्या चीज है। और कहीं ना कहीं एग्जाम में भी जो हमारी UPSC एग्जामिनेशन है, ये भी आपसे कभी ये नहीं एक्सपेक्ट कर रही है कि आप चीजों को रट्टा मार करके रखिए। अब देखिए नगरनो कराबाख तो समझ में आ गया, अजरबैजान और आर्मीनिया है, ज़ैपोरिजा वाला भी चीज समझ में आ गया, खेरसोन भी याद कर लीजिएगा। और जो कीवू और जो इतूरी है ये बेसिकली डीआरसी में है, डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो। तो फ्यूचर के लिए रट्टा मार लीजिए, क्योंकि कई बार क्वेश्चन जो होता है इधर उधर करके रिपीट हो जाता है। सवाल number 94, Israel has established diplomatic relation with some Arab states. Israel ने देखिए रिसेंट में क्या है कि यूएई के साथ में कॉम्पैक्ट मतलब कि अपना एग्रीमेंट वगैरह किया था। देखिए एक दो चीजें हैं जो आपको थोड़े से कॉमन सेंस में यूज करनी है। जैसे यूएसए और रशिया ये दोनों राइवलरी रखते हैं, सऊदी अरेबिया और ईरान राइवलरी रखते हैं, सऊदी अरेबिया और इजराइल राइवलरी रखते हैं। समझ में आया? तो ये सब कभी भी एक साथ नहीं आने वाले हैं।
अब यहां देखिए अरब पीस इनिशिएटिव है, चलो mediated by South Saudi Arabia, was signed by Israel. क्या लगता है आपको इजराइल कभी सऊदी अरेबिया के साथ में कभी कोई पैक्ट साइन करेगा? और आगे अरब लीग है, अरब लीग के साथ कर सकता है लेकिन इसराइल के साथ नहीं कर पाएगा। तो ये एक कॉमन सेंस वाली बात है और ये एक स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट है। और जबकि ऊपर यूएई के साथ इन्होंने किया है तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। सऊदी अरेबिया के साथ में स्पेशली इनकी बगावत है, तो ये ध्यान रखने वाली बात है। तो यहां पर क्या हो जाएगा, पहला स्टेटमेंट करेक्ट है, दूसरा वाला इनकरेक्ट है, तो ये आंसर हो जाएगा इसका सी। क्वेश्चन नंबर 95, 95 नंबर का सवाल आप कुछ नहीं कर सकते हैं इसमें जब तक आपको पता ना हो, तो आप इस चीज को रीड करिए। जैसे Major Dhyanchand Khel Ratna award for the most spectacular and outstanding performance by a sportsman over period of last 4 year, ये करेक्ट स्टेटमेंट है। कैसे पता? पढ़ा है मैंने तब बता रहा हूं, इंटरनेट पर सर्च करके बता रहा हूं। Arjun award for the life time achievement by sports person, ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। द्रोणाचार्य अवार्ड द्रोणाचार्य कोचेस को दिया जाता है, तो ये करेक्ट स्टेटमेंट है। राष्ट्रीय खेल प्रोत्साहन पुरस्कार to recognise contribution made by sportsman even after their retirement, ये गलत स्टेटमेंट है। तो यहां पर दो स्टेटमेंट करेक्ट है और ये रट्टा मतलब कि ये पढ़ने वाली चीज है, नॉलेज बेस्ड है। अगर आपको पता है तो ठीक है, नहीं पता है तो फिर छोड़िए ना, छह क्वेश्चन हम लोगों को छोड़ने भी तो हैं। सवाल नंबर 96, अगेन कुछ नहीं कर सकते हैं, प्योर फैक्ट है, पता रहेगा तो ठीक है, नहीं पता रहा तो आप नहीं कर सकते हैं इसमें। इसका आंसर भी कोई मतलब नहीं है डिस्कस करने का। You can देखिए, एक तो पहली बात ये कभी रिपीट होने वाला नहीं है सवाल, तो इस क्वेश्चन को डिस्कस करने का कोई खास मतलब नहीं है क्योंकि 2022 का सवाल है। एक आध क्वेश्चन इस तरीके से पूछा गया। UPSC बेसिकली अब ये कहना चाह रही है कि मैं अब खेलकूद पर भी सवाल पूछूंगा, पढ़ लेना, अगली बार से पढ़ के आना, बस यही बताया जा रहा है। सवाल नंबर 97, और हम लोग क्या करेंगे, एक दो सवाल के लिए दिमाग नहीं खर्च करेंगे, हम लोग कहेंगे जाने दो, एक दो सवाल आएंगे मैं छोड़ दूंगा। चलो, area of conflict mentioned in the news, और यहां पर है कि किस कंट्री में लोकेटेड है, डॉनबास का रीजन, कचिन का रीजन और टिग्रे का रीजन। टिग्रे पता है कि हाँ ये इथियोपिया में है, चलो ठीक है, इथियोपिया में है तो ये हो गया, तो कचिन अपने आप गलत हो गया, नहीं होना चाहिए। दूसरी चीज, नॉर्थ यमन नाम की कोई कंट्री ही नहीं है, कंट्री का नाम है यमन, नॉर्थ यमन लिखा हुआ है, गलत हो गया। अब यहां पर है डॉनबास, डॉनबास रीजन, कराजास रीजन, ये आप लोगों को पता होगा, this is in Ukraine I think, ये यूक्रेन में है, एक बार देखिएगा आप लोग, मेरे ख्याल से जहां तक मुझे ध्यान है कि ये यूक्रेन में है। तो ये चीज हो जाएगी यहां पर रॉन्ग स्टेटमेंट, तो यहां पर सारे ही गलत स्टेटमेंट हो गए, all the statements are wrong here, सब रॉन्ग है, ठीक है। तो ये अब देखिए डॉनबास में आयरन रिच एरिया है, ये आयरन रिच एरिया है तो इस वजह से ये ध्यान में था। कचिन मुझे नहीं पता है, टिग्रे के बारे में मुझे पता था कि ये इथियोपिया में है, तो यहां से ये वाला स्टेटमेंट भी गलत हो गया।
सवाल नंबर 98, और देखिए ये मुझे कहाँ से पता चला, देखिए थोड़े मोड़े जो यूट्यूब पर हैं वो व्लॉग्स वही आते हैं तो वहाँ से भी पता लग जाता है कि कौन सी कंट्री कहाँ पर कौन सा एरिया है। In the recent year Chad, Guinea, Mali and Sudan ये सब इंटरनेशनल न्यूज़ बने थे। अब इंटरनेशनल अटेंशन क्यों बनेगा? एक तो या तो यहाँ पर वॉर हो रही हो, सिविल वॉर चल रही हो, या यहाँ पर किसी तरीके की डिजास्टर आ गई हो, या मतलब कोई ऐसी चीज़ हुई होगी जो मिलिट्री कूप टाइप की चीज़ हो गई हो, ये सब चीज़ें हुई रहती है तो इंटरनेशनल अटेंशन बनता है, वो भी खड़े खड़े इतनी सारी कंट्रीज हैं, ठीक है। अब जैसे ये कंट्रीज देखेंगे चाड, गिनी, माली, सूडान, ये सब अगल बगल वाली हैं। तो यहाँ पर rich deposit of rare earth mineral कुछ नहीं, establishment of Chinese military bases नहीं, southward expansion of Sahara desert हाँ बिल्कुल हो सकता है क्योंकि एक तरीके की ये डिजास्टर है, और सक्सेसफुल कूप, तो आंसर यहां पर है सक्सेसफुल कूप को लेकर के, दिस इज आंसर, ठीक है। Again PT 365 IR। अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 99, सवाल है इसमें से heavy industry, consider the following heavy industries. Green hydrogen is expected to play significant role in decarbonising how many of the above country. Green hydrogen हम कहां कहां यूज कर सकते हैं? हर उस जगह जहां फ्यूल की रिक्वायरमेंट होगी, चाहे वो फर्टिलाइजर हो, चाहे ऑयल रिफाइनरी हो, चाहे स्टील प्लांट हो, तो हम हर जगह पर यूज कर सकते हैं। और वैसे भी साइंस एंड टेक के आंसर्स क्या होते हैं? All of the above correct. सवाल नंबर 100, जी ट्वेंटी को लेकर के यहां पर सवाल है। G twenty originally established as a platform for the finance ministry and central bank governors to discuss international economic and financial issues. सही बात है, बेसिक्स है और बहुत ही इंफॉर्मेटिव स्टेटमेंट भी है। Digital public infrastructure is one of India G twenty priority. G twenty priority India की बहुत सारी है, उसमें से एक है डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर, ये भी सही स्टेटमेंट है। तो यहां पर both the answers are correct, C हो जाएगा आपका आंसर।